Hello everyone, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही खुश और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। मैं पूनम प्रजापत रसायन विज्ञान की कक्षा ग्यारहवीं में आप सब मेरे छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों का स्वागत करती हूँ। बच्चों, आप सब बहुत खुश हैं ना? अगर हैं और मन लगाकर पढ़ाई कर रहे हैं तो फटाफट जल्दी से जुड़ते हुए कमेंट करते रहिए कि आप सब बहुत अच्छे हैं, राइट? मैं भी बहुत अच्छी हूँ क्योंकि मेरे साथ आप इतने सारे बच्चे एक साथ लाइव जो जुड़ रहे हैं, राइट मेरे बच्चों? तो फटाफट जल्दी से जुड़ो, जल्दी जल्दी जल्दी, और चैनल को सब्सक्राइब कर दो, साथ में कमेंट कर दो और लाइक बटन पर भी क्लिक कर दो। चले जी, चलते हैं आगे। बच्चों, हम सबने इलेवेंथ क्लास में अपना पहला चैप्टर कंप्लीट कर लिया है। आप सबने सारे टॉपिक्स जो हैं वो अच्छे से पढ़ लिए होंगे, ये मुझे विश्वास है, राइट? तो अब हम क्या करेंगे, हम अपना अगला चैप्टर शुरू करेंगे जिसका नाम क्या है, परमाणु संरचना, राइट? इस चैप्टर में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं आज वो देखेंगे। साथ ही हम लोग आज उन टॉपिक को थोड़ा सा डिटेल में भी डिस्कस करेंगे ताकि आपको ये चैप्टर समझ में आ जाए। सेकंड इंपॉर्टेंट बात नोट कर लेना, ये जो चैप्टर है बेटा आपको इलेवेंथ में भी बहुत काम आने वाला है। इवन Chemistry के साथ साथ ये टॉपिक आपको फिजिक्स में भी बहुत हेल्प करता है, इसलिए थोड़ा सा अच्छे से इसको पढ़ेंगे ताकि आपको ट्वेल्थ में ज्यादा दिक्कत ना आए। ओके, तो फटाफट चलते हैं आगे। अपन देखते हैं कि आज अपन कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने वाले हैं। अपन आज पढ़ेंगे क्या, इलेक्ट्रॉन की खोज, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की, किस तरीके से की, कैसा मॉडल दिया, राइट। उसके बाद हम देखेंगे इसी के साथ इलेक्ट्रॉन के बाद प्रोटॉन की खोज, इसके बारे में किसने बताया, न्यूट्रॉन की खोज, और साथ ही हम एक टॉपिक और डिस्कस करेंगे इसी बीच परमाणु मॉडल्स जो इन्हीं के बीच में आएगा, वो भी हम आज ही डिस्कस करेंगे। अगर आपको ये सब समझना है तो लास्ट तक मेरे साथ जुड़े रहना है। लास्ट में मैं बताऊंगी कि कैसे क्वेश्चन पूछे जाता है। आज मैं जो टॉपिक पढ़ाने वाली हूँ उसमें से, तो लास्ट तक मेरे साथ जुड़े रहिए। जितनी अच्छी सेटिंग होगी बच्चों उतना ज्यादा समझ में आएगा। ये मेरा आपको क्या है, पूरा पूरा मैं आपको ये विश्वास दिला रही हूँ, राइट। तो चलते हैं, हम शुरू करते हैं अपना टॉपिक, ज्यादा समय को ना गवाते हुए। अपना आज का टॉपिक क्या है, सबसे पहले अपन देखेंगे कि डाल्टन के अनुसार हम लोग जो कुछ भी पढ़ रहे हैं वो डाल्टन ने सबसे पहले डिस्क्राइब किया था, राइट, कि एटम जो है, परमाणु संरचना जो है वो क्या है और वो परमाणु संरचना में परमाणु क्या है। ये थ्योरी वैसे तो हम लोग क्या है फर्स्ट चैप्टर में डिस्कस करके आए, राइट। वहां पर हमने देखा था कि डाल्टन ने कहा था ना कि परमाणु एक क्या होता है, अविभाज्य कण होता है, राइट। तो डाल्टन ने ही सबसे पहले ये बताया था। तो डाल्टन ने क्या कहा था, एटम को लिया था, ओके। एटम में आ, उसने कहा कि परमाणु को हम क्या कहते हैं, एटम कहते हैं, जिसमें दो शब्द होते हैं, ए और टम। ए का मतलब होता है नॉट और टम का मतलब होता है कट, यानी कि अगर दोनों को जोड़ दूं तो not cut, जिसे काटना संभव नहीं है, राइट। तो ये डाल्टन ने बता दिया था। अब डाल्टन को, जब डाल्टन ने इस चीज को बताया, उन्होंने समझाया, तो उसके बाद में इस पर रिसर्च होना शुरू हुआ। रिसर्च हुआ तो बताया गया कि परमाणु विभाजित नहीं है, लेकिन उसमें कण तो मौजूद है। उन कणों को क्या कहा गया, उन कणों के रिसर्च कैसे हुई, तो वो आगे जाके अलग-अलग साइंटिस्ट ने बताया। तो फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे, आगे अपन आगे की बातों को डिस्कस करेंगे। डन, चलते हैं आगे। क्या कहा जी डाल्टन ने, जो हमने समझा क्या वही कहा? बिल्कुल वही कहा है। पदार्थ का सूक्ष्मतम कण परमाणु होता है जिसे खंडित नहीं किया जा सकता है। प्रयोगों द्वारा प्रमाणित हो चुका है कि परमाणु कई प्रकार के अति सूक्ष्म कणों से भी मिलकर बना होता है, जिनके इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन प्रमुख भाग हैं। इन तीनों कणों को परमाणु के मौलिक कण भी कहते हैं। मौलिक कण या अवपरमाणविक कण भी कहा जाता है, राइट। बात क्लियर हो गई तो फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी से। बच्चों मैं पूरा प्रॉपरली नोट्स बनवा रही हूँ। ये अब आप लोगों में कितना उत्साह है, कितना जोश है, वो तो आप मुझे कमेंट में ही बता सकते हैं कि आप लोग नोट्स बना रहे हैं या नहीं, राइट। ले लिया, चलते हैं आगे। अब हम देखते हैं इलेक्ट्रॉन की खोज, राइट। पहला अपना अवपरमाणविक कण या यूं कहा जाए मौलिक जो कण है उसमें आता है इलेक्ट्रॉन। अब इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की, जरा ध्यान से गौर से सुनो। जनरली ये कहा जाता है कि इलेक्ट्रॉन की खोज जो है थॉमसन ने की, कभी कह देते हैं कि डाल्टन ने की, ऐसा नहीं है।
अलग अलग साइंटिस्ट आए, उन्होंने कहा, ठीक बात है, चलता गया। लेकिन सबसे पहले जो इलेक्ट्रॉन के बारे में रिसर्च हुआ, वो सबसे पहले एक कांच की नली में हुआ। कांच की एक निर्वातित नली ली गई, उसके अंदर इलेक्ट्रॉन के कणों की खोज की और वो किसने की? माइकल फेराडे ने की। सबसे पहले किसने की बेटा? माइकल फेराडे ने की थी। Okay done. उसके बाद में इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान पर जब रिसर्च हुआ तो थॉम्सन आया था। तब उसे थॉम्सन ने इसके बारे में रिसर्च करके उसके द्रव्यमान को बताया, तो वो थॉम्सन सेकंड पार्ट था, राइट। फर्स्ट कौन था? माइकल फेराडे। तो उसने क्या किया, किस तरह से रिसर्च की, तो आपके सामने एक तस्वीर नजर आ रही है, राइट। इसे निर्वातित कांच की नली कहते हैं। इसे क्या कहते हैं प्यारे बच्चों? ये एक निर्वातित कांच की नली है, निर्वातित कांच की नली है, ठीक है जी, ठीक है, निर्वातित कांच की नली है जिसके अंदर एनोड और कैथोड लगे हुए हैं, यानी कि ये कैथोड का हिस्सा हो गया और ये एनोड का, जिसे कहाँ पे जोड़ दिया गया है, एक उच्च वोल्टता वाली बैटरी से जोड़ दिया गया है, जोड़ दिया। और यहाँ पर जब क्या किया गया, माइनस से निकला, प्लस की ओर इलेक्ट्रॉन गया और इलेक्ट्रॉन की दिशा के विपरीत क्या होती है, धारा। तो माइकल फेराडे ने क्या किया कि एक निर्वातित कांच की नली ली, उसे क्या किया, आवेशित करवा दिया, यानी कि बैटरी से दो तार लगा दिए। और जब विद्युत धारा प्रवाहित की तो उन्होंने देखा कि जब धारा प्रवाहित हो रही है तो कुछ कण नजर आ रहे हैं जाते हुए। कैसे पता चला? ऐसे तो कण दिखाई नहीं दे सकते, केवल कांच में कुछ नहीं है। तो उन्होंने क्या किया, निर्वातित पंप जो था उसमें क्या किया, गैसें भर दी, कोई गैस भर दी। और गैस कैसी? अक्रिय गैस। कौन सी गैस बेटे? अक्रिय गैस। अक्रिय गैस क्यों? क्योंकि ये गैसें जो हैं वो किससे रिएक्शन नहीं करती, कोई भी कण से रिएक्शन नहीं करती हैं। तो उन्होंने अक्रिय गैस भर दी निम्न दाब पर, भर के देखा जब धारा का प्रवाह हो रहा था तो कुण कुछ कण जो हैं वो जाते हुए नजर आए। ठीक है, यहाँ तक तो उन्होंने कह दिया कि ये जो कण है वो कहाँ से निकल रहे हैं, कैथोड से। कहाँ से निकल रहे हैं? कैथोड से निकल रहे हैं। तो इन पर कौन सा चार्ज बताया? ऋणावेश बता दिया, क्योंकि माइनस से निकल रहा है तो कण तो माइनस चार्ज वाला ही होगा। और इन्होंने कहा कि ये कैथोड से जो कण लग रहे हैं उन पर चार्ज क्या है, नेगेटिव। ये बात क्लियर हो गई। यहाँ तक फेराडे ने बताकर छोड़ दिया। और उन्होंने कहा जो ये कण निकल रहे हैं इन कणों को उन्होंने क्या कहा, कैथोड से निकल रही थी तो इन्हें कह दिया क्या, कैथोड किरणें, राइट। ये कण जो है एक ही स्थिति में नजर आए तो उन्हें किरणों के रूप में बताया और कहा ये कैथोड किरणें हैं। अब उन्होंने इसकी विशेषताएं बताना शुरू की, कैथोड किरणें क्या होती है, किस दिशा में जाती है, तो उन पर डिस्कस कर लें। बात समझ में आ गई। इलेक्ट्रॉन की खोज कहाँ शुरू हुई? एक कांच की नली से, जिसमें निर्वातित क्या कर दिया, निर्वातित कर दिया और उसके अंदर एक क्या कर दी, निम्न दाब पर गैस भर दी, भर दी नहीं गैस, और वो गैस अक्रिय कर दी। ओके, उसके बाद उन्होंने देखा कि जब धारा का प्रवाह हो रहा था तो वहां पर कुछ कण, कण जो है वो गति करते हुए एक रेखा या किरण के रूप में नजर आए, तो उन्हें उन्होंने नाम क्या दे दिया, कैथोड किरणें। रात समझ में आ गई। अब चलते हैं कि कैथोड किरणें क्या होती हैं और ये इलेक्ट्रॉन शब्द कहाँ से आया, राइट। तो आइए शुरू करते हैं अपना टॉपिक। अब ये कह रहे हैं कैथोड किरणें तथा इलेक्ट्रॉन। तो क्या है कैथोड किरणें और इलेक्ट्रॉन, जरा ध्यान देंगे। कांच की क्या है भाई, एक नली जिसमें किसी गैस को लेकर अत्यंत कम दाब पर तथा उच्च विभवांतर पर क्या किया, विद्युत धारा को प्रवाहित करने पर विसर्ग नली में कैथोड से एक प्रकार की किरणें निकलती हैं जो सीधी रेखा में गमन करती है। पॉइंट टू नोटेड, सीधी रेखा में कैसे गमन करती है, इस बात को भी सिद्ध किया उन्होंने। अभी देखेंगे अपन एक डायग्राम से कि सीधी रेखा में कैसे, और सामने की दीवार पर कोई क्या करती है, सामने की दीवार पड़ती है, इन किरणों को कैथोड किरणें कहा। क्लियर, ये मैंने समझा दिया। स्क्रीनशॉट लेंगे फटाफट, देखिए जल्दी से टाइम को कंज्यूम ना करते हुए चलते हैं आगे। कैथोड किरणों के गुण, अब वो गुण क्या थे, है ना। तो पहले तो ये सीधी रेखा में गमन करती है। सेकंड, अपारदर्शी वस्तु के सामने पर वस्तु की छाया कैथोड के दूसरी तरफ होती है, प्रमाणित होता है कि ये किरणें सीधी रेखाओं में चलती है। कैसे देखेंगे जरा। कैथोड से निकली क्या है, कैथोड, ठीक है बच्चों, कैथोड से किरणें निकली। अब क्या किया, कोई क्या कर दिया, एक धातु की वस्तु पारदर्शी लगा दी, लगा दी। जैसे ही पारदर्शी लगाई तो वो आगे नहीं जा रही है, अब उसकी छाया बन रही है पीछे की ओर। ये देखा गया, दिख रही है छाया, वस्तु की छाया बन रही है। यहाँ पर जो एनोड पीछे लगा था ना, उसको नीचे की साइड में कर देगा, क्योंकि ये तो अपने को दिखाई नहीं देगा। पहला क्वेश्चन, सीधी रेखा में कैसे? अपन जानते हैं कि प्रकाश की जो किरणें होती है वो सीधी रेखा में ही गमन करती हैं, करती हैं। साथ में ही अपन ने ये भी देखा है कि ध्वनि जो है उसकी जो किरणें होती हैं वो भी सीधी रेखा में गमन करती हैं, लेकिन उसके साथ साथ वो टेढ़ी भी हो जाती हैं।
क्योंकि तभी तो हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पर बोल रहे हैं रूम में तो पास वाले रूम में सुनता है ना, इसका मतलब डायरेक्शन बदल जाती है। लेकिन प्रकाश में क्या है, रूम में अपन बैठे हैं तो अपने रूम में ही अपन देख सकते हैं, क्या पास वाले रूम में देख सकते हैं? नहीं, पॉसिबल नहीं है। ये प्रकाश केवल सदैव क्या होता है, सीधी रेखा में ही गमन करता है। यदि आपने पर्दा लगा दिया तो अब वो वहीं पर रुक जाएगा, उससे आगे नहीं जा पाएगा। क्लियर? पॉइंट क्लियर हो गया होगा, है ना। तो ये ये कहना चाहता है। तो सीधी रेखा में यहाँ पर आपने वस्तु रख दी तो अब वहीं पर रुक गया और इसकी छाया पीछे की ओर बनती हुई नजर आई। क्लियर हो गया? यानी कि कैथोड किरणें क्या होती हैं, जो कैथोड से निकलती हैं, ये सीधी रेखा में गमन करती हैं और क्या होता है, इन पर कौन सा आवेश होता है, ये ऋण आवेशित होती है। क्लियर? और ये जो कण होते हैं इन्हें ही क्या कहा, इलेक्ट्रॉन नाम दिया गया। मेरे बच्चों को बात समझ में आएगी तो फटाफट लाइक कर दें और कमेंट कर दें, शायद बात क्लियर हो गई है। डन, चलते हैं आगे। अगला पॉइंट कहता है कि इन किरणों के मार्ग में हल्का क्या रख देने पर, इन किरणों के मार्ग में हल्का सा कोई भी पैडल रख देने पर यह अपनी धुरी पर ही नाचने लगती है, वहीं घूमती रहेगी, फिर आगे जाएगी ही नहीं। अब कमरे में लाइट है तो केवल कमरे में ही रोशनी होगी ना, बाहर तो रोशनी नहीं होगी ना भाई। तो वहां पर आपने दीवारें लगा दी है तो कमरे में ही नाच रही है ना लाइट तो। तो वही ये कह रहा है कि ये जहां पर आपने पर्दा लगा दिया तो उसी जगह पर क्या करती है, घूमती रहती है। देखो ये आपके सामने तस्वीर में नजर आ रहा है, यहाँ पर लगा दिया तो यहाँ पर ये यहीं पर घूम रही है, राइट। देखो जी देखो, समझ आ गया होगा, ये तो क्लियर हो गई सारी कैथोड किरणों के सारी बातें जो हैं वो डायग्राम से बिल्कुल क्लियर है। ये आपका बिल्कुल सिलेबस एनसीईआरटी को कवर करते हुए मैं बता रही हूँ। ये सारे टॉपिक्स आपको एनसीईआरटी में एकदम क्लियरली मैं समझा रही हूँ, आपको बुक पढ़ने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी अगर आपने मेरे नोट्स अच्छे से पढ़ लिए हैं तो फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे। डन, ओके जी, चलते हैं आगे। अगला पॉइंट कहता है कि विद्युत या चुंबकीय क्षेत्र के प्रभाव से ये किरणें विचलित होती हैं, इनके विचलन की दिशा से ज्ञात होता है कि ये क्या है, ऋण आवेशित कण है। यानी कि माइकल फेराडे ने सीधी रेखा में गमन को डिस्क्राइब किया, साथ ही इन पर ऋणावेश ही होता है इसको भी डिस्क्राइब किया, और ये किरणें जो हैं विद्युत चुंबकीय किरणें होती हैं, इसीलिए इन्हें जब विद्युत और या चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो ये विचलित हो जाती हैं, जो आपको इस डायग्राम में दिखाई दे रहा है। देखो बच्चों, अपन ने यहाँ पर क्या किया, अपन ने यहाँ पर देखा कि अपने पास क्या है, अपने पास बैटरी लगी हुई है और यहाँ पर अपन ने क्या कर दिया, एक चुंबकीय क्षेत्र आरोपित कर दिया।
कर दिया चुंबकीय क्षेत्र आरोपित। जैसे ही चुंबकीय क्षेत्र आरोपित किया तो माइनस से चलने वाली जो किरणें थी वो क्या हो रही हैं, प्लस प्लेट की ओर क्या हो रही हैं, गमन कर रही हैं, जा रही है ना, तिरछी हो गई ना। तो इसलिए जो भी कोई भी आवेशित कण यदि प्लस की ओर जाता है तो इसका मतलब उस पर माइनस चार्ज, और माइनस की ओर जाता है इसका मतलब प्लस चार्ज। क्लियर? तो इस प्रकार इन कैथोड किरणों के बारे में पूरा टॉपिक क्लियर हुआ, इलेक्ट्रॉन की खोज पर डिस्कशन पूरा हो गया था, राइट। उसके बाद आया था कौन, थॉमसन, जिन्होंने क्या कहा कि जब आवेश पता चल गया तो आवेश का मान कितना और ये जो कण है इनका इलेक्ट्रॉनों का द्रव्यमान कितना होता है, ये भी इन्होंने बताया। तो ये बात क्लियर हो गई। फटाफट देखो जल्दी से क्या करेंगे अपन, स्क्रीनशॉट लेंगे। डन, ओके जी, चलते हैं आगे। अब ये कह रहा है कि विसर्जन नली में भिन्न भिन्न गैस, भिन्न भिन्न धातुओं के कैथोड का प्रयोग करते हुए हर हालत में एक ही प्रकार के कण निकालती है। अतः है ऋण आवेशित कणों में प्रत्येक तत्व के प्रत्येक परमाणु में मौलिक अवयवी कण होते हैं। डाल्टन ने कहा था ना कि परमाणु सूक्ष्म कण है, लेकिन उस पर रिसर्च हुआ तो कहा ना कि मौलिक कण है। तो मौलिक कण जो होता है हर परमाणु में होगा, हर कण में होगा। हर कण में यदि पर, क्या है, परमाणु में यदि कण मौजूद है तो वो कण जो है उन पर आवेश, उन पर जो चार्ज होगा वो हमेशा क्या रहेगा, समान रहेगा, राइट। इसलिए इन कणों की व्याख्या की गई। चलते हैं आगे। ये कह रहे हैं कि अब बता दिया, अब कौन आया फैराडे के बाद, थॉमसन। थॉमसन क्या कह रहा है कि इन कणों पर आवेश और द्रव्यमान का अनुपात प्रयोग द्वारा ज्ञात हुआ। इन्होंने विभिन्न विसर्जन नलियों का उपयोग किया और इलेक्ट्रोड के काम में लाया था। विसर्जन नली में विभिन्न गैसों का भी प्रयोग किया। यानी कहने का मतलब क्या है, इन्होंने क्या किया, जब वो नली ली थी और उनके ऊपर क्या लगाया था, जब वो चार्ज लगा था तो उन्होंने देखा कि इस पर अलग-अलग गैसें भरो, अलग-अलग गैसें भरो, ठीक है, लेकिन वो सब गैसें क्या होनी चाहिए, अक्रिय ही होनी चाहिए, क्रियाशील नहीं होनी चाहिए। अलग-अलग गैसें भरो और अपन क्या करें, धारा का प्रवाह करो। तो जैसे जैसे धारा का प्रवाह होता जाएगा वहां से कण निकलते जाएंगे और वो कण जो हैं उनकी छाया बनती रहेगी। यदि आपने पर्दा लगा दिया है तो, अगर पर्दा नहीं लगाया है तो वो सीधी रेखा में गमन करती रहेगी। तो इस प्रकार उन्होंने देखा कि ये जो कण है इनके ऊपर आवेश कितना होता है, तो सभी कणों पर समान आवेश प्राप्त किया गया और कण पर आवेश और उस कण के द्रव्यमान का जब अनुपात निकाला तो इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान भी सामने आ गया, जो प्रत्येक कण पर क्या था, समान था।
राइट। तो चलते हैं आगे, फटाफट इसका भी आप स्क्रीनशॉट लेंगे। डन, चलते हैं आगे। अब ये कह रहे हैं कि आपके सामने ये जो लिखा गया है वो ये कह रहे हैं कि हर हालत में ई एम का मान जो है वो क्या होगा, ई अपॉन एम क्या होता है बेटा, उस कण का द्रव्यमान हमेशा कितना आया, 1.76 into ten to the power eight, underline करेंगे, अंडरलाइन करेंगे, और ग्राम में ही पाया गया। इससे सिद्ध होता है कि सभी परमाणुओं के मौलिक अवयवी कणों का मान इलेक्ट्रॉन रखा गया और उनका मान क्या होता है, समान होता है। ठीक है, जल्दी से स्क्रीनशॉट लेंगे फटाफट, जरा झट जल्दी से। चलो चलो, अब आता है कि इलेक्ट्रॉन की खोज हो गई। पहले परमाणु डाल्टन ने बताया, उसके बाद में फेराडे ने क्या कहा, इलेक्ट्रॉन के कण के बारे में रिसर्च किया, इलेक्ट्रॉन के बारे में पता चल गया। अब इलेक्ट्रॉन की अपन क्या करेंगे, विशेषताओं के बारे में चर्चा करेंगे। फटाफट देखो क्या कहता है कि आवेश क्या होता है। इलेक्ट्रॉन पर ऋणावेश से युक्त कण है जो प्रत्येक तत्व के परमाणु में उपस्थित होना अनिवार्य है। इलेक्ट्रॉन के आवेश का मान कितना होता है बच्चों, 1.60 into ten to the power minus nineteen coulomb होता है। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी। फटाफट फटाफट सेकंड, इसका द्रव्यमान कितना होता है। द्रव्यमान E बटा एम और E के मान, यानी कि आपको यदि किसका मान चाहिए, आपको यदि इलेक्ट्रॉन का मान चाहिए तो इलेक्ट्रॉन का मान निकालने के लिए हम क्या करते हैं, कण का आवेश बट्टा उस कण का द्रव्यमानों का अनुपात अगर हम निकाल दें तो हमें किसका पता चल जाएगा, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान ज्ञात हो जाता है, जो कि आपके पास इस प्रकार प्राप्त होगा। थॉमसन ने प्रयोग से ई बटा एम यानी कण का द्रव्यमान निकाला 1.76, जबकि मिलिकन ने एक किसका, एक कण पर आवेश निकाला। मिलिकन तेल बूंद प्रयोग, आपके एनसीईआरटी में साइड में एक टॉपिक दिया हुआ है जिसमें एक जार बनाया हुआ है, उसमें दो धातु की प्लेटें और बीच में एक छिद्र डाल दिया और उस पर तेल की एक ड्रॉप डाली, ऑयल की डाल दी और उसके ऊपर क्या किया, स्प्रे किया, राइट। उस पे जब धातु के प्लेट में से जब वो तेल की बूंद गिरी तो उसमें देखा गया कि वो जो बूंद है उसको माइक्रोस्कोप से देखा गया तो उसके ऊपर जो आवेश था वो आवेश और उस पे आवेश का मान कितना आया, 1.6 into ten to the power minus nineteen. और ये मिलिकन ने बताया था, इसे इसीलिए बताया गया मिलिकन तेल बूंद प्रयोग कहा गया। ये साइड में लिखा गया था तो मैंने थोड़ा सा इसके बारे में बता दिया आप लोगों को। तो ये बात क्लियर हो गई बच्चों। ओके, फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी से ताकि हम अब इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान निकाल सकें जो कि किस प्रकार है, सामने स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है। ये क्या है आपके पास, यहाँ पर इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान निकालना है। किसका? इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान चाहिए आपको। क्या चाहिए बच्चों? इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान। ठीक है जी। अब ये द्रव्यमान निकालना है तो ई कण का क्या है? आवेश, ई बटा एम क्या है? इलेक्ट्रॉन के द्रव्यमान। ठीक है, कण का द्रव्यमान, सॉरी ये है कण का द्रव्यमान और ये है कण का आवेश। ठीक है, तो आप अब इसका मान ये होगा कण पर आवेश, कण का द्रव्यमान, दोनों की वैल्यू कितनी आई ग्राम में? नौ पॉइंट एक एक into ten to the power minus twenty eight, इसे आप नोट करेंगे और यदि केजी में लिखें तो माइनस इकतीस हो गया ना। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी। ये याद रखना है, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान होता है नौ पॉइंट एक into ten to the power minus twenty one, जबकि एक कण पर आवेश होता है, आवेश नहीं, एक कण का द्रव्यमान होता है one point seven six into ten to the power eight. Done, clear हो गया होगा। जल्दी से फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे, ये बातें बहुत जरूरी है। चैप्टर में आप जब पढ़ते हैं तो क्लियर नहीं होती है, इसीलिए इसको इतना डिटेल में मैं बता रही हूँ। ओके, चलते हैं आगे। अब चलते हैं तो एनोड किरणें और क्या है आपके सामने? प्रोटॉन। एनोड किरण और प्रोटॉन किसे कहते हैं? अब एनोड, एनोड की जब बात आती है बच्चों, तो एनोड किरणें और प्रोटॉन क्या होता है, जरा ध्यान देंगे, है ना। अपन देखते हैं कि अपने पास जो एनोड है, अपने पास जो एनोड है तो वो अपन ने कहाँ देखा था? अपन ने देखा था अभी एक विसर्जन नली ली थी, किसने? माइकल फेराडे ने ली थी ना। उन्होंने दो चीजें लिखी थी, इधर कैथोड लगाया, इधर एनोड लगाया। वैसे ही प्रोटॉन के बारे में भी डिस्कस हुआ कि जब एनोड से कण निकल, कैथोड से कण निकल सकते हैं तो क्या एनोड से नहीं निकलेंगे? निकलेंगे ना। तो फिर वहां पर भी तो हो सकता है कोई ना कोई कण निकले होंगे। तो सिमिलरली जैसे इलेक्ट्रॉन पर रिसर्च हुआ, वैसे ही किस पर रिसर्च हुआ था? प्रोटॉन पर रिसर्च हुआ, राइट। और प्रोटॉन पर जब रिसर्च हुआ तो प्रोटॉन के बारे में सबसे पहले कहा गया कि यदि विसर्जन नली में कैथोड के बारे छिद्र दिया जाए तो निम्न दाब पर अधिक विभवांतर पर विद्युत धारा प्रवाहित करने पर हमें क्या होती है, किरणें धनावेश युक्त होती हैं, अतः इन्हें धन किरणें या फिर केनाल नाम ध्यान देना, केनाल किरणें या केनाल रे भी कहते हैं। कई बार एक नंबर का क्वेश्चन आता है बच्चों, नोट करना, केनाल रे क्या होती है। केनाल रे कैथोड से नहीं निकलती है, कैथोड से निकलती है वो कौन सी किरणें होती है, जरा ध्यान देना, वो कैथोड किरणें होती है, राइट। केनाल किरणें होती हैं जो एनोड से निकलती हैं। कहाँ से निकलती हैं? एनोड से निकलती हैं, राइट मेरे बच्चों। फटाफट फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि हम आगे बढ़ सकें। अब देखो, सिमिलर जो बात हमने वहां की थी वही यहाँ कर रहे हैं प्रोटॉन के बारे में। तो यहाँ पर बात हो रही है क्या, प्रोटॉन की खोज करने के लिए वही एनोड को इस तरफ रख दिया इस बार और कैथोड को यहाँ। ये रहा आपका कैथोड, दिखाई दे रहा है। अब आपने कैथोड पर छिद्र कर दिए, क्यों? क्योंकि वही बात, जैसे कैथोड से किरणें निकल रही थी तो आगे नहीं जा रही थी ना, सीधा गमन कर रही थी, तो ये भी क्या करती है, सेक ही सीधी दिशा में ही गमन करती है। तो सीधी दिशा में जब गमन कर रही हैं तो यहाँ पर गमन कैसे दिखे, तो कहा कि यहाँ पर क्या कर दिया, छिद्र कर दिया और पीछे की साइड में एक प्रतिदीप्ति पदार्थ लगा दिया, जो कोई भी लाइट या कण गिरेगा तो चमकेगा और नहीं गिरेगा तो नहीं चमकेगा। तो ऐसे चीजों को प्रतिदीप्ति पदार्थ कहते हैं। तो जैसे ही हमने क्या देखा, धारा का प्रवाह हुआ, इधर से क्या हो रहा है, इधर से हो रहा है आपका क्या, इधर से तो हो रहा है, यहाँ से यहाँ तो आ रहे हैं इलेक्ट्रॉन, यहाँ से यहाँ आ रही है आपकी धारा। तो जब धारा का प्रवाह हो रहा था तो देखा गया कि एनोड से कुछ कण इस तरफ जाते हुए नजर आ रहे हैं और वो कण आगे की तरफ निकल जाते हैं क्योंकि ये छिद्रित है। तो यहाँ पर क्या हो जाता है, परत पर कुछ चमकता हुआ पदार्थ दिखाई देता है। पदार्थ चमकता हुआ क्यों दिखाई दे रहा है? क्योंकि कुछ किरणें वहां पर जाकर टकरा रही है। क्लियर? तो यहाँ पर जो कण टकराए उन पर धनावेश बताया गया और जिन कणों को क्या कहा गया, प्रोटॉन कहा गया, राइट। और ये सबसे पहले पता है किसने बताया था? प्रोटॉन की खोज सबसे पहले रदरफोर्ड ने की थी, राइट। चलते हैं आगे। आगे क्या है, अब हम बात करेंगे प्रोटॉन या एनोड या फिर धन किरणों के गुण। वही सिमिलर गुण जैसे अपन ने इलेक्ट्रॉन के पढ़े थे, सीधी रेखाओं में गमन करती है। क्या होता है, जब पर्दा लगा दिया जाता है तो वहां पर आगे छाया प्रदर्शित होती है, उन पर क्या होता है, नेगेटिव चार्ज होता है, एज सिमिलर एज this. देखो क्या कह रही है पहला पॉइंट कि एनोड जो किरणें हैं वो सीधी रेखाओं में परंतु कैथोड किरणों की विपरीत दिशा में गमन करती हैं। इसके मार्ग में अपारदर्शक वस्तु के रखने पर वस्तु की छाया बन जाती है। सही है, अभी अपन ने डायग्राम में देखा था तो क्लियर हो गई। उसके बाद वो कहता है कि इसके आगे भी कोई पर्दा रख दिया जाए तो ये अपनी धुरी पर ही नाचने लगती है। तो धुरी पर अपने को पता है वहीं पर ही घूमेगी, क्योंकि ये सीधी रेखा में गमन करती है, हम पहले ही बात कर चुके हैं। इन किरणों की प्रकृति विसर्ग नली में प्रयुक्त गैस की प्रकृति पर निर्भर करती है और ये एक प्रकार के धनात्मक कणों की बनी होती है जिसे प्रोटॉन कहा गया। क्या कहा गया? प्रोटॉन कहा गया, या फिर इन किरणों को क्या कहते हैं? केनाल रे कहा जाता है। पॉइंट टू नोटेड, प्लीज बच्चों नोट करते जाओ, जो जो मैं साथ बता रही हूँ। एक नंबर क्वेश्चन पक्का आएगा आपको, ये मैं कह रही हूँ कंफर्म। आप देख लेना अपने क्वेश्चन, अपने अर्धवार्षिक जो होनी है, हाफ ईयरली जो होती है, उसी में ही देख लेना ये क्वेश्चन आता है। केनाल रे क्या होता है, प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन न्यूट्रॉन की खोज किसने की है। मैं साथ साथ बता रही हूँ, आगे और बताती रहूंगी लास्ट में, और अच्छे से क्वेश्चन बता कर जाऊंगी ताकि आपको ये चीजें क्लियर हो जाए। तो लास्ट तक बने रहो, फटाफट कमेंट लाइक जल्दी जल्दी करते रहो और इसका स्क्रीनशॉट ले लो। चलें जी आगे, प्रोटॉन के गुण। पहला गुण क्या है कि इस पर आवेश क्या होगा भाई, जितना आवेश इलेक्ट्रॉन पर उतना ही होगा, लेकिन अब चार्ज वहां नेगेटिव था, यहाँ क्या होगा, पॉजिटिव। क्या होगा मेरे प्यारे बच्चों, पॉजिटिव होगा। पॉजिटिव हो गया। अब पॉजिटिव होकर के plus one point six into ten to the power minus nineteen coulomb. Okay, अब ये आता है द्रव्यमान। द्रव्यमान किसके बराबर, हाइड्रोजन परमाणु के द्रव्यमान के लगभग बराबर होता है और इसका द्रव्यमान one point six seven into ten to the power minus twenty four, जबकि वहां पर इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान था क्या, nine point one into ten to the power minus twenty eight. Clear, बात समझ में आ गई होगी। याद रखो, याद रखो, याद रखो, जो पीछे पढ़ाया हुआ है साथ साथ लेकर चलो, राइट। तो स्क्रीनशॉट लेंगे फटाफट, देखें जल्दी से बच्चों। चलते हैं आगे। अब कौन आ गया, थॉमसन का परमाणु मॉडल। अब हम बात करेंगे मॉडल की। अब आप सोच रहे होंगे मैम न्यूट्रॉन कहाँ गया? वेट वेट वेट, न्यूट्रॉन की खोज भी थोड़ा बाद में हुई। प्रोटॉन बताया, इलेक्ट्रॉन बताया थॉमसन ने और रदरफोर्ड ने, तो फिर उन्होंने अपना परमाणु मॉडल दिया कि कोई भी परमाणु होता है उसका नाभिक होता है और नाभिक के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन होते हैं, किस प्रकार अरेंज होते हैं थॉमसन ने बताया, रदरफोर्ड ने बताया। फिर उन्होंने कहा कि इनका द्रव्यमान कुछ बदल जाता है, एक का कम है एक का ज्यादा है, तो इसमें एक पार्टिकल और है।
वहां से ये क्वेश्चन उठा कि वो पार्टिकल कौन सा होगा, तब जाके थर्ड नंबर पर न्यूट्रॉन की खोज बताई गई। तो वो वहीं पर डिस्कस करेंगे थोड़ा सा आगे, उससे पहले परमाणु मॉडल को डिस्कस कर लेते हैं। राइट मेरे बच्चों, तो चलते हैं फटाफट शुरू करते हैं। थॉम्सन का परमाणु मॉडल क्या था? थॉम्सन ने क्या कहा था? परमाणु क्या है? थॉम्सन ने कहा कि परमाणु क्या है, एक गोला है, धनावेशित गोला है जिसमें इलेक्ट्रॉन जो हैं वो बिखरे हुए होते हैं। और उन्होंने कहा कि इस मॉडल को उन्होंने तरबूज से, जो हम खा रहे हैं ना अभी गर्मियों में, तरबूज से कोरिलेट किया और कहा कि तरबूज जो है वो पूरा तरबूज जो है वो एक धनावेशित गोला है जिसके अंदर जो है उसके बीच जो है वो इलेक्ट्रॉन है, उसकी तरह ही वो बिखरे हुए रहते हैं। या फिर और यदि एग्जाम्पल लूं, जैसे कि दाल का जो हलवा होता है उसमें जो ड्राई फ्रूट्स होते हैं वो किस तरह से बिखरे हुए रहते हैं, वैसे ही इलेक्ट्रॉन जो होता है एक परमाणु के अंदर बिखरा हुआ रहता है। बात समझ में आई? तो इसको उन्होंने एक मॉडल से प्रस्तुत किया जो आपके सामने कुछ इस प्रकार रखा गया है। ये एक धनावेशित गोला है बच्चों। क्या है ये? एक धनावेशित, ये एक धनावेशित गोला है जिसमें क्या होता है, केंद्र में क्या होता है, पॉजिटिव चार्ज है और इलेक्ट्रॉन जो होते हैं वो क्या होते हैं, चारों तरफ बिखरे हुए रहते हैं। ये किसने बोला था? ये थॉम्सन ने बोला था। ओके, बात सुनिए, यानी उन्होंने कहा कि इलेक्ट्रॉन पूरी तरह से बिखरे हुए, व्यवस्थित रूप से, समान रूप से बिखरे हुए होते हैं। अब ये थ्योरी आगे जाकर क्या रूप लेती है वो हम आगे ही डिस्कस करेंगे, तो फटाफट इसको आप स्क्रीनशॉट लेंगे जल्दी से। चलें, अब जे थॉम्सन ने क्या कहा? उन्होंने कहा कि परमाणु एक धनावेशित गोला है जिसमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन धसे हुए रहते हैं। क्लियर? रह गए धसे हुए, हमें पता चल गया। फिर उन्होंने क्या कहा कि ऋणात्मक और धनात्मक आवेश परिणाम के समान होते हैं, इसलिए परमाणु विद्युतीय रूप से क्या होता है, उदासीन होता है। परमाणु क्या होता है, विद्युतीय रूप से उदासीन, क्योंकि प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन पूरी तरह से क्या होते हैं, एक दूसरे में फैले हुए रहते हैं। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लेंगे, चलते हैं आगे। अब आया रदरफोर्ड। कौन आया? थॉम्सन का मॉडल तो क्लियर हो गया, लेकिन उसके ऊपर फिर से रिसर्च किया। पता है हम लोग तो आजकल क्या करते हैं कि थोड़ा सा किसी पर बात होती है, हम लोग उसकी जागरूकता नहीं है कि इस पर और क्या हो सकता है। साइंटिस्ट क्या करता है कि रिसर्च पर रिसर्च करते हैं। तो उन्होंने कहा नहीं, अभी ये बात क्लियर नहीं है कि परमाणु धनावेशित पूरा गोला है या इसके केंद्र में ही वो स्थित है या फिर पूरे में इलेक्ट्रॉन समान रूप से वितरित है या नहीं। तो फिर थॉम्सन के बाद रदरफोर्ड ने फिर से रिसर्च किया, परमाणु मॉडल दिया और उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि रदरफोर्ड ने इलेक्ट्रॉन परमाणु के भीतर किस प्रकार से व्यवस्थित है जानने के लिए फिर से उन्होंने क्या किया, 1911 में एक सोने की पन्नी पर अल्फा कणों की बौछार की। अल्फा कण क्या है? अल्फा कण जो होते हैं वो क्या होते हैं, छोटे कण होते हैं। उन कणों की क्या की, बौछार की, उनकी कणों की बौछार करके देखा कि क्या रिजल्ट आता है। तो उन्होंने कहा कि जब अल्फा कणों की बौछार की जाती है तो कोई भी सारे कण जो होते हैं वो या तो सीधे निकले जा रहे हैं, कुछ टेढ़े होते जा रहे हैं और कुछ वापस भी आ रहे हैं। तो ये क्या हो रहा है आपको इस डायग्राम से पता चलेगा। तो सबसे पहले अल्फा कणों का स्रोत ले लिया, ले लिया ना, अल्फा कणों का स्रोत ले लिया और वहां से क्या किया कि अल्फा कणों के बीच में एक क्या लगा दी, एक पट्टी सी, एक पर्दा जिसमें बीच में एक छिद्र कर दिया। उस छिद्र में से वो कण क्या कर रहे हैं, जा रहे हैं, जा रहे हैं ना, सीधे के सीधे क्या कर रहे हैं, जा रहे हैं। कुछ कण अपनी दिशा से विचलित हो गए, कुछ कण क्या हुए, सीधा ही निकल गए। सीधा निकले तो वहां पर सेंटर में जाकर वो इस सोने की पन्नी से टकराए। जब टकराए तो फिर विचलित हो गए, राइट। हमने मान लो एक स्रोत लिया जिसमें अल्फा कण है, अल्फा कण है यानी कि छोटा हीलियम के कण है। वो हीलियम के जो कण हैं वो क्या कर रहे हैं, बौछार की, बौछार की तो कण क्या हुए, कुछ इधर उधर बिखर गए और कुछ कण, कण जो है वो सीधे निकले। जैसे ही निकले तो सोने की पन्नी पर टकराए, वहां पर उनका और विस्तार हो गया, यानी कि वहां पर वो पूरी तरह से बिखर गए। जैसे ही बिखरे तो कणों में क्या स्थिति उत्पन्न हुई उसको अपन एक डायग्राम से समझेंगे और वो डायग्राम जो है अपना क्या होगा उसे हम वहां पर देखेंगे कि अपन अपने डायग्राम में किस तरह से उसे व्यक्त कर सकते हैं। तो सबसे पहले इन्होंने कहा कि जो उन्होंने प्रयोग किया था, जब सोने की पन्नी पर प्रहार किया था अल्फा कणों का, तो उन्होंने निष्कर्ष क्या निकाला, तो उन्होंने देखा कि अधिकांश अल्फा कण अपने मार्ग में बिना विचलित हुए क्या किया, स्वर्ण पत्र पर जाकर के टकरा गए और कुछ अल्फा कण अपने मार्ग में थोड़ा सा विचलित हो गए। देखा ना अभी आपने क्या था, यहाँ पर देखा था ना कि कुछ कण क्या हो गए, सीधे निकल गए, ये सीधे निकल गए, कुछ कण अपने पथ से विचलित हो गए और कुछ कण वापस लौट कर भी आ जाते हैं। कौन से कण आए, कितने आए, वो सब अपन हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो यहाँ पर अल्फा कण बहुत कम, अल्फा कण लगभग कितना, जितने कण आपने दिए उसमें से बीस हजार, बीस हजार अल्फा कण टकराकर अपने मार्ग पर क्या आ गए, पुनः वापस। बीस हजार में से केवल एक कण ऐसा था जो लौट कर आ रहा है, बाकी क्या हो रहे हैं, सीधे जा रहे हैं या विचलित हो रहे हैं। तो ये रदरफोर्ड ने कहा। इन शॉर्ट बोलूं तो रदरफोर्ड ने सोने की पन्नी पर प्रहार किया। प्रहार करते ही बहुत सारे कण अल्फा कण डाले, तो डाले जब क्या हुआ कि उनमें से कुछ कण तो क्या सीधे निकल रहे थे, कुछ टेढ़े हो गए, बस एक कण बीस हजार कणों में एक कण वापस लौट कर आ रहा था। ये निष्कर्ष किसने दिया? रदरफोर्ड ने। ये जो आपके पास सामने स्क्रीन पर डायग्राम दिखाई दे रहा है वो इस बात को पूरी तरह से क्लियर कर रहा है। अल्फा कण की बौछार दिखाई दे रही है, है ना। अब इस कण में क्या है, सेंटर में धनावेशित गोला है, पॉजिटिव चार्ज है। तो जब अल्फा कण जब इससे टकरा कर वापस जा रहा है तो इसका मतलब धनावेश भी पूरी तरह से क्या नहीं है, बिखरा हुआ नहीं है। थोड़ी सी जगह में ही क्या है, नाभिक है, नाभिक में धनावेश है और इलेक्ट्रॉन भी क्या है, असमान रूप से वितरित है, तभी तो किरणें टकरा रही है और विचलित हो रही है। बात समझ में आ गई होगी। अल्फा कणों का पूरा सीन क्लियर हो गया है। रदरफोर्ड का मॉडल एकदम क्लियर हो चुका है। आप इसका स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि आपको बात समझ में आ जाए। क्लियर? इसीलिए कहा गया, पता है क्या, कि इसका जो परमाणु जो होता है, परमाणु का जो त्रिज्या होती है, परमाणु की त्रिज्या कितनी होती है बच्चों? परमाणु की त्रिज्या होती है दस की घात माइनस दस मीटर। वहीं नाभिक की त्रिज्या होती है मेरे प्यारे बच्चों कितनी? नाभिक की त्रिज्या होती है बहुत कम, दस की घात माइनस पंद्रह मीटर। क्लियर? ये बात आपको पता होनी चाहिए, ये भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है जी बिल्कुल। फटाफट स्क्रीनशॉट मारेंगे, जल्दी से चलते हैं आगे। इस प्रयोग से रदरफोर्ड ने निम्नलिखित निष्कर्ष निकाले, जो पीछे आपने किए उससे क्या था, परमाणु से अधिकतर स्थान रिक्त है, देखा ना वहां पर रिक्त ही तो था। अधिकतर अल्फा कण उनमें से सीधे ही निकल जाते हैं। धनावेशित अल्फा कणों का सभी दिशाओं में विचलित होना यह दर्शाता है कि परमाणु का मध्य स्थान पर कोई समान आवेश उपस्थित है। बाहर निकल गए ना टकरा टकरा कर, तो कोई ना कोई आवेश तो है, लेकिन एक ही आवेश है, तभी तो पर, क्या हो रहा है, प्रतिकर्षण हो रहा है। अगर अलग अलग आवेश होता है तो वहीं पर आकर्षण भी होता, प्रतिकर्षण, लेकिन समान आवेश उपस्थित है, जो भी है बिखरा हुआ जो भी है, पर आवेश समान है, राइट। उसके बाद उन्होंने कहा कि चूंकि स्वर्ण पत्थर से टकराकर वापस लौटने वाले अल्फा कणों की संख्या बहुत कम होती है, अतः परमाणुओं के अंदर उपस्थित धनावेश वस्तु का आयतन अत्यंत कम होता है। देखा ना, नाभिक की त्रिज्या कितनी होती है? दस की घात माइनस पंद्रह मीटर। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। चलते हैं आगे। अब ये क्या कह रहा है अगला टॉपिक, रदरफोर्ड ने परमाणु का नाभिकीय मॉडल के अनुसार परमाणु का संपूर्ण द्रव्यमान उसके नाभिक में होता है। सही है, कोई भी डाउट नहीं है। उसका द्रव्यमान कहाँ निहित है? सेंटर में निहित है, तभी तो वहां से कण वापस आ रहा है, इतना भारी है, राइट। सेकंड क्या बोला कि परमाणु के अंदर अधिकांश स्थान रिक्त होता है, केवल एक ही जगह पर संपूर्ण है, बाकी भाग उसका क्या है? रिक्त है। परमाणु में ऋणावेशित इलेक्ट्रॉन और धनावेशित प्रोटॉन की संख्याएं समान होने के कारण परमाणु विद्युत उदासीन होता है। क्या होता है? तभी तो उसमें धनावेश भी है, ऋणावेश भी है, तो वो क्या है भाई? उदासीन है, क्योंकि उसमें इलेक्ट्रॉन भी है और प्रोटॉन भी है। बात समझ में आ गई होगी, राइट। फटाफट स्क्रीनशॉट लेंगे, चलते हैं आगे। अगला टॉपिक आपके पास देखो, नाभिक का आयतन परमाणु के आयतन की तुलना में काफी कम होता है। इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर वृत्तीय पथ में चक्कर लगाता है। देखो जी स्क्रीन पर क्या कह रहा है, इलेक्ट्रॉन और नाभिक, नाभिक सेंटर में हो गया, और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जैसे ही नाभिक को देखा गया तो उसके चारों तरफ गोल वर्ताकार पथ है। इसको आगे मॉडिफाइड किया गया है, लेकिन अभी जो है रदरफोर्ड कह रहे हैं कि इलेक्ट्रॉन जो है वो नाभिक के चारों ओर एक वर्ताकार पथ में चक्कर लगाता है। क्लियर, बात समझ में आ गई होगी। अब आया रदरफोर्ड मॉडल के दोष, जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है। रदरफोर्ड मॉडल तो क्लियर हो गया। क्या है रदरफोर्ड मॉडल? कुछ नहीं। रदरफोर्ड आया, उसने कहा एक सोने की पन्नी ली, अल्फा कण लिए, बौछार की, किरणों को निकाला, कुछ कण आ गए, कुछ कण चले गए। उन्होंने कहा कि सेंटर में द्रव्यमान निहित है, पर उसका द्रव्यमान बहुत कम है नाभिक में, और नाभिक के चारों तरफ भी कण मौजूद हैं, वो कण भी समान है, जो भी कण है। फिर उन्होंने कहा वो धनावेशित कण है जो सेंटर में है, और जो ऋणावेशित कण है वो चारों तरफ समान रूप से फैले हुए हैं, ठीक है। और वहीं पर उन्होंने ये भी कहा कि परमाणु जो होता है उसमें नाभिक केंद्र में होता है और उसके चारों तरफ वर्ताकार पथ में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। ये था रदरफोर्ड मॉडल इन शॉर्ट। अब चलते हैं हम आगे और देखते हैं क्या अपना टॉपिक जो है रदरफोर्ड ने कहा इसके दोष क्या हैं। पता है बच्चों, रदरफोर्ड ने कहा कि लगातार वर्ताकार पथ में चक्कर लगाते रहते हैं कौन? इलेक्ट्रॉन। तो उन्होंने कहा कि लगातार इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा के ऊर्जा का उत्सर्जन करते हैं।
तो वो जब उत्सर्जन कर रहे हैं तो फिर क्या होगा? उत्सर्जन करेंगे तो वो एक समय के बाद में क्या हो जाएगा? नाभिक में गिर जाएगा। तो इसका मतलब परमाणु तो अस्थायी हो गया, जबकि परमाणु तो क्या है भाई? स्थायी है। तो उन्होंने पहला दोष क्या दिया कि रदरफोर्ड के अनुसार इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों चक्कर लगाया करते हैं और ये सही नहीं कहा, क्योंकि इस प्रकार परमाणु कभी स्थायी हो ही नहीं सकता है, क्योंकि लगातार चक्कर लगाएंगे तो एक समय के बाद में ऊर्जा क्या होगी? उत्सर्जित करके लास्ट में क्या हो जाएंगे? नाभिक में गिर जाएंगे। तो परमाणु अस्थायी, क्योंकि परमाणु तो क्या है? स्थायी है। हम सब परमाणु देख रहे हैं, पदार्थ जो होता है वो कणों से ही तो मिलकर बना है, तो परमाणु तो स्थायी है ना भाई। सेकंड कहा कि कक्षाओं में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी उन्होंने निश्चित नहीं की कि एक कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। तो रदरफोर्ड की ये दो कमियां हैं, ये कमियां एग्जाम में पूछी जाती है, दो नंबर का क्वेश्चन आता है, तो आप फटाफट इसका स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि आपको बात समझ में आ जाए। हो गया डन, चलते हैं आगे। अब आ गया रदरफोर्ड के बाद न्यूट्रॉन, सही है, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन तो सब क्लियर हो गया, मॉडल के अंदर समझ में आ गया। अब आता है न्यूट्रॉन, क्योंकि भाई दो कण हैं तो फिर भी द्रव्यमान अलग-अलग कैसे आ रहा है, तो इसलिए कहा कि एक कण मौजूद और है और इसकी रिसर्च जो है सबसे पहले किसने की थी? जेम्स चैडविक ने। किसने की थी? जेम्स चैडविक ने। इलेक्ट्रॉन की खोज माइकल फेराडे और बाद में थॉम्सन, फिर उसके बाद में प्रोटॉन रदरफोर्ड आया और उसके बाद में न्यूट्रॉन जेम्स चैडविक। इसकी ट्रिक बताऊंगी लास्ट में, लास्ट तक जुड़े रहो, ठीक है। चलते हैं आगे। ये क्या कह रहा है जी? रदरफोर्ड ने ये देखा कि हाइड्रोजन को छोड़कर अन्य सभी तत्वों के परमाणुओं का द्रव्यमान परमाणु में उपस्थित प्रोटॉन के कुल द्रव्यमान से कम से कम दो गुना होता है। तो कम से कम दो गुना तो कोई भी द्रव्यमान है दुगुना तो है ना भाई, अपन ने देखा है ना परमाणु क्रमांक को मैंने फर्स्ट चैप्टर में पढ़ाया था, तो उसका द्रव्यमान जो है दुगुना ही तो था, छह का बारह था, आठ का सोलह था, था ना, तो वो दुगुना ही होता है। तो उसके बाद आगे चलते हैं, निष्कर्ष निकाला कि परमाणु में अवश्य ही कोई उदासीन कण विद्यमान होना चाहिए जिसका मान द्रव्यमानों के प्रोटॉनों के लगभग बराबर हो, आवेशहीन हो, आवेशहीन हो, लेकिन उसका क्या हो, परमाणु में अवश्य ही कोई उदासीन कण विद्यमान होना चाहिए, क्योंकि इसीलिए द्रव्यमान पर फर्क तो पड़ रहा है। राइट, पकड़ तो लिया वैज्ञानिकों ने, आपकी तरह होशियार थे ना, इसीलिए। चलते हैं आगे। तो खोज सबसे पहले जेम्स चैडविक ने की और उन्होंने उदासीन कणों का पता लगाया और कहा कि कणों की विद्युत उदासीनता के कारण इनका नाम न्यूट्रॉन रखा गया और इनका द्रव्यमान प्रोटॉन के द्रव्यमान के लगभग बराबर रखा गया, पर आवेश इन पर सदैव क्या होता है मेरे प्यारे बच्चों, शून्य होता है। क्या होता है? शून्य होता है। राइट, चलते हैं आगे।
अब आता है कि न्यूट्रॉन के बारे में बताया कि न्यूट्रॉन के गुण क्या है। न्यूट्रॉन का पहला गुण, कोई आवेश नहीं होता, ये उदासीन कण है। हम जानते हैं कि न्यूट्रॉन पर कोई आवेश नहीं होता है, ये सदैव उदासीन होता है, पर हमेशा कहाँ मौजूद होता है? नाभिक के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन मौजूद होते हैं और इलेक्ट्रॉन परमाणु में क्या होते हैं? नाभिक के चारों तरफ चक्कर लगाते रहते हैं। सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है कि द्रव्यमान प्रोटॉन के द्रव्यमान के लगभग बराबर होता है। न्यूट्रॉनों के परमाणु प्रोटॉन के साथ परमाणु के केंद्र स्थान नाभिक में उपस्थित रहता है। न्यूट्रॉन का द्रव्यमान 1.6 point six into ten to the power minus twenty four होती है, जो कि किसका द्रव्यमान है? प्रोटॉन का द्रव्यमान है। वही क्या होता है? न्यूट्रॉन का होता है। लगभग क्या एक A M U atomic mass of unit होता है। राइट, बात समझ में आ गई तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लेंगे ताकि आगे बढ़ सकें। तो बच्चों अब अपना टॉपिक जो अपन ने आज जितने भी टॉपिक्स पढ़े हैं वो सब आपको समझ में आए हैं या नहीं? नहीं वाला ऑप्शन नहीं है क्योंकि आपको आ रहे हैं, इसीलिए आप इतने सारे बच्चे एंड तक मेरे साथ जुड़े हुए हैं, राइट। तो फटाफट कमेंट कर दीजिए, जल्दी से लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। साथ ही आपको जो जो मैंने क्वेश्चंस वीडियो में बताए हैं अभी, वो सब आपको लिखने हैं और होमवर्क जो है वो डिस्क्रिप्शन में जाकर लेना है और मुझे कमेंट में बताना है कि आपने होमवर्क लिया है या नहीं, ठीक है ना। तो अच्छे से पूरे नोट्स के साथ आप तैयार करेंगे टॉपिक्स को। आज जो ये पढ़ा है वो नेक्स्ट क्लास में मैं आपसे पूछूंगी, तो फटाफट जाकर के अच्छे से इसको रिवाइज करना, नोट्स बनाना। बच्चों आप सब खुश हैं, इसमें कोई डाउट नहीं, क्योंकि आप सब मेरे साथ Doubtnut में पढ़ रहे हैं, राइट। तो जल्दी से जुड़िए, फटाफट शेयर कीजिए, जितना हो सकता है बच्चों को शेयर करो ताकि बच्चे अच्छे से सब एक साथ पढ़ सकें। तो चलते हैं हम अपनी आज की पाठशाला को शुरू करते हैं। उससे पहले पीछे जो पढ़ा है उसका एक क्विक रिवीजन लेते हैं ताकि हम उसको कनेक्ट करते हुए आगे बढ़ सकें। सही है कि गलत? जल्दी इस कमेंट में लिखेंगे बच्चों। बच्चों हमने पीछे जो अपना नया चैप्टर, सेकंड चैप्टर परमाणु संरचना शुरू किया था, किया था ना, उसमें अपन ने क्या-क्या पढ़ लिया है? अपन ने पढ़ लिया है परमाणु वह सूक्ष्मतम कण है जिसे विभाजित नहीं किया जा सकता, जिसे डाल्टन ने बताया, पर उसके बाद उस पर रिसर्च हुआ और रिसर्च होने के बाद उसमें हमने देखा कि अपरमाणविक कण भी हैं, इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, जिनकी खोज की गई और उनके ऊपर अलग-अलग तथ्य दिए गए जो सही भी थे। और उसके बाद परमाणु मॉडल्स भी पढ़े हमने, जैस-, जैसे कौन सा मॉडल? थॉमसन का मॉडल और रदरफोर्ड का मॉडल।
यहाँ तक आप सबको मैंने अच्छे से क्लियर कर दिया है, इवन ये भी बता दिया है कि कहाँ से क्वेश्चन आता है। साथ साथ मैं बता रही हूँ तो बच्चों मैं आपसे ये उम्मीद करती हूँ कि आप नोट्स बना रहे होंगे। देखो जितना ज़्यादा डेडिकेशन आपका होगा उससे भी ज़्यादा डेडिकेशन मेरा होगा, लेकिन आपको उस चीज़ में मेरा साथ देना होगा। पढ़ना तो आपको है ना, हमें पढ़ाना है, आपको पढ़ना है, लेकिन कहते हैं ना साथ मिलकर ये काम होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा नोट्स बनाइए और अच्छे से क्लास में एंड तक जुड़े रहिए ताकि आपको जो टॉपिक पढ़ाया जा रहा है वो आपको समझ में आ जाए। क्लियर? चलते हैं जी, हम आज क्या पढ़ने वाले हैं उस पर थोड़ा डिस्कस करते हैं और अपने टॉपिक पर आ जाते हैं। बच्चों आज अपन पढ़ने वाले हैं, जैसे ही रदरफोर्ड को अपन ने उसकी कमियों को पढ़कर छोड़ दिया था, वहां पर वहां से आगे बढ़ेंगे, कुछ मेन टॉपिक्स जो हैं वो देखेंगे, जैसे परमाणु द्रव्यमान, परमाणु संख्या या यूं कहूं द्रव्यमान संख्या के बारे में थोड़ा डिस्कस करेंगे, समस्थानिक, समभारिक, समन्यूट्रॉनिक, सम इलेक्ट्रॉनिक, इन पर चर्चा करेंगे। और उसके बाद हम आएंगे बोर मॉडल पर, जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। बारहवीं में बहुत ज्यादा फिजिक्स के अंदर ये टॉपिक पूरा का पूरा ऐसा का ऐसा दिया गया है, तो कोशिश करो कि आज ही इसको सीख जाओ, ठीक है। तो इसको अपन देखेंगे, इसका जो गणितीय रूप है जो बोहर ने बताए हैं वो सब जितनी भी अवधारणाएं हैं वो सब यहीं पर डिस्कस करेंगे। तो ठीक है, चले रेडी, लेट्स गो। नाउ हम शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक क्या है, परमाणु संख्या। बच्चों परमाणु संख्या क्या होती है? परमाणु संख्या होती है आपकी, परमाणु संख्या क्या होती है? परमाणु संख्या के बारे में बात करें तो थोड़ा सा अपन बढ़ते हैं। हम सब ये जानते हैं कि कोई भी परमाणु में नाभिक और उसके कक्ष होते हैं और कक्ष में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं। सही है बच्चों? जल्दी से कमेंट में लिखते जाना, जल्दी जल्दी मेरे साथ, ओके, फटाफट, ज्यादा समय कंज्यूम नहीं करना है। तो जब अपन जानते हैं कि नाभिक के चारों तरफ परमाणु के अंदर कक्ष में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं, तो इस नाभिक में धनावेश कहां से आता है? तो कहा हमेशा किसी भी परमाणु के नाभिक में क्या रहता है? हमेशा प्रोटॉन रहता है। और प्रोटॉन हम पढ़कर आए हैं, प्रोटॉन पर चार्ज क्या होता है बच्चों?
धनावेश होता है, जिसकी वजह से नाभिक पॉजिटिव चार्ज प्रदर्शित करता है। क्लियर? तो कहा गया कि परमाणु संख्या क्या होती है, इसकी परिभाषा दी गई और परिभाषा में कहा गया कि किसी भी परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या ही उसकी क्या कहलाती है बच्चों, उसकी परमाणु संख्या कहलाती है। तो आपकी स्क्रीन पर परिभाषा कुछ इस प्रकार है, जरा देखेंगे परिभाषा क्या कह रही है। परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की कुल संख्या को परमाणु संख्या कहते हैं। परमाणु संख्या को जेड द्वारा प्रदर्शित करते हैं। राइट, बात समझ में आ गई होगी। सेकंड आते हैं हम द्रव्यमान संख्या, या फिर यूं कहें एटॉमिक मास, परमाणु द्रव्यमान भी कह सकते हैं। इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं बच्चों, परमाणु द्रव्यमान। क्लियर जी? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। इससे परमाणु द्रव्यमान क्या होता है, जैसे नाभिक में प्रोटॉन होता है वैसे नाभिक में न्यूट्रॉन भी होता है। प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन की संख्याओं को यदि जोड़ दिया जाए तो वही संख्या जो जुड़ने के बाद प्राप्त होती है उसे हम कहते हैं क्या बच्चों, उसे हम कहते हैं द्रव्यमान संख्या, या यूं कहूं परमाणु द्रव्यमान। परिभाषा आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या और न्यूट्रॉनों की संख्या के योग को परमाणु की द्रव्यमान संख्या कहते हैं। बच्चों आप सब जानते हैं कि किसी भी परमाणु में पॉजिटिव नाभिक में, परमाणु के नाभिक में पॉजिटिव चार्ज नजर आता है, वो उसके प्रोटॉनों की वजह से होता है, पर न्यूट्रॉन भी तो होता है। और आप सब जानते हैं कि प्रोटॉन जो होता है उस पर प्लस चार्ज होता है, पर जो न्यूट्रॉन होता है वो न्यूट्रल होता है, उस पर कोई चार्ज नहीं आता, इसीलिए नाभिक पॉजिटिव होता है। राइट, अगर बात समझ में आ गई है तो फटाफट लाइक करेंगे जल्दी से जल्दी और कमेंट में लिखेंगे यस मैम। Then आगे बढ़ते हैं, अपन देखते हैं कि कोई भी द्रव्यमान संख्या है तो प्रोटॉन की संख्या और न्यूट्रॉन की संख्या से मिलकर बना है, जिसे अपन कहते हैं परमाणु संख्या एवं क्या न्यूट्रॉनों की संख्या भी कहते हैं। बात समझ में आ गई। इसे हम लोग किस प्रकार रिप्रेजेंट कर सकते हैं, जरा ध्यान देंगे। द्रव्यमान संख्या जो होती है बच्चों उसे हम क्या कहते हैं बेटा, atomic mass, right. Atomic mass भी कहते हैं, तो इसे अपन ए से रिप्रेजेंट करते हैं। प्रोटॉन की संख्या मेरे बच्चों आपको पता है कि हम इसको जेड से रिप्रेजेंट करते हैं और न्यूट्रॉन की संख्या को बच्चों स्मॉल एन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो A is equal to Z plus N. Clear, बात समझ में आ गई। सेकंड आता है एन बराबर, हमें कई बार बच्चों पूछा जाता है कि किसी भी तत्व के नाम के बारे में पूछ लिया जाता है, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन की संख्या देख करके तत्व के ऊपर आवेश पूछ लिया जाता है, तो उसमें न्यूट्रॉन की संख्या भी पूछी जाती है। तो वो न्यूट्रॉन की संख्या आप कैसे निकालेंगे, न्यूट्रॉन की संख्या बराबर क्या लिखेंगे आप, A minus Z. Right, clear है जी, बात समझ में आ गई तो जल्दी से यस मैम लिख दे। अब चलते हैं हम आगे।
न्यूट्रॉन की संख्या बराबर द्रव्यमान संख्या, या यूं कहूं परमाणु द्रव्यमान, राइट, परमाणु द्रव्यमान माइनस परमाणु संख्या, जिसे हम जेड से रिप्रेजेंट करते हैं। अब देखते हैं आगे, परमाणु की द्रव्यमान संख्या और परमाणु संख्या को निम्न तरीके से भी व्यक्त किया जा सकता है। जैसे आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है क्या बच्चों, आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है क्या, एलिमेंट्स दिखाई दे रहे हैं, जिसमें आप देख रहे होंगे कि आपके पास द्रव्यमान संख्या है, परमाणु संख्या है, द्रव्यमान संख्या, परमाणु संख्या। क्या है ये? कोई भी तत्व है उसके नीचे हमेशा जो संख्या होती है उसे परमाणु संख्या कहते हैं। क्या कहते हैं बच्चों? परमाणु संख्या, जो प्रोटॉन की संख्या को रिप्रेजेंट करती है। वहीं दूसरी ओर देखें तो द्रव्यमान संख्या जो ऊपर लिखी जाती है वो कहा जाता है कि लगभग परमाणु संख्या की दुगुनी होती है, या फिर हम यूं कहें कि द्रव्यमान संख्या जो है वो परमाणु द्रव्यमान के बराबर होता है। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। तो ये क्लियर हुआ, लिखना समझ में आया कि नहीं आया बेटा, कि अपने तत्व के किस तरफ आप देखेंगे कि दाईं तरफ जो होता है अपन देखते हैं कि क्या लिखा जाता है, बाईं तरफ सॉरी क्या लिखा जाता है, एटॉमिक नंबर और एटॉमिक मास। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। तो चलते हैं आगे फटाफट। अब एक क्वेश्चन की तरफ देखते हैं, थोड़ा सा आपको समझ में आ जाए। बच्चों अपने पास क्या है, अपने पास अगर कोई क्वेश्चन दिया गया है तो ये कहा गया कि आपके पास प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन की संख्या कुछ इस प्रकार है। प्रोटॉन की संख्या 16, इलेक्ट्रॉन की संख्या 18 और न्यूट्रॉन की संख्या 16 है। तो बताइए ये तत्व कौन सा है, तत्व का नाम बताइए और उस पर आवेश भी बताइए। क्वेश्चन समझ में आ गया होगा तो फटाफट कमेंट में बताइए कि यहाँ पर तत्व का नाम क्या होगा। मैंने आपको अभी एक फॉर्मूला दिखाया था बच्चों, सही है, बताया था ना, जिसमें अपन ने लिखा था क्या, A बराबर Z plus N। A क्या है, एटॉमिक मास या द्रव्यमान संख्या। Z क्या है बच्चों, परमाणु क्रमांक या यूं कहूं परमाणुओं की संख्या। N क्या है बेटा, न्यूट्रॉनों की संख्या। राइट, कोई इसमें दिक्कत नहीं है बच्चों। अपने पास क्या है, अपने पास Z जो है वो प्रोटॉन की संख्या है 16, प्लस अपने पास न्यूट्रॉन की संख्या बेटा कितनी है, 16। तो क्या आ गया बेटा, एटॉमिक मास कितना आया राजा, 32। बच्चों बताओ जल्दी, आवर्त सारणी में ऐसा कौन सा तत्व है जिसका एटॉमिक मास 32 है? जल्दी से कमेंट में लिखेंगे फटाफट फटाफट फटाफट। देखो बच्चों, इधर उधर की बातें नहीं करनी है बेटा, अपने को केवल पढ़ाई की ही बातें करनी है। यहाँ पर जो पूछे जा रहे हैं क्वेश्चंस, उनके आंसर फटाफट दीजिए, मैं साथ साथ पूछ रही हूँ। तो बताओ जल्दी 32 किसका आंसर है? वेरी गुड, पर कुछ ही बच्चे आंसर करें, सब बच्चे देंगे आंसर तभी अच्छा लगता है, राइट? जब जितने बच्चे लाइव जुड़े हुए हो उतने ज्यादा सजग होके पढ़ो भाई, जितने ज्यादा एक्टिव रहोगे उतना जल्दी समझ में आएगा। तो एटॉमिक मास किसका होता है? सल्फर का। अब पूछ रहा है आवेश, कैसे पता चलेगा? बच्चों एक बात हमेशा ध्यान रखनी है कि किसी भी, कोई भी अपने पास तत्व है उसमें प्रोटॉन की संख्या और इलेक्ट्रॉन की संख्या हमेशा बराबर होती है। अगर इनकी संख्याएं बराबर नहीं होती तो ये कभी भी परमाणु जो है वो उदासीन नहीं होता, राइट? पर अगर बराबर नहीं है तो जो संख्या या जिस भी प्रोटॉन की संख्या या इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्यादा है वही उस पर, उस तत्व पर आवेश है, राइट? यानी यूं कह दूं आपको, यदि समझ में नहीं आ रहा है तो मैं ध्यान से आप देखो कि क्या है, अगर किसी भी तत्व में प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन में जिसकी भी संख्या ज्यादा है, मान लो अगर प्रोटॉन की संख्या ज्यादा है, संख्या अधिक है, तो आपको उस तत्व पर क्या चार्ज लगाना है? पॉजिटिव चार्ज, राइट? और यदि इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्यादा है तो आपको उस पर, उस तत्व पर कौन सा चार्ज लगाना है? माइनस, राइट? आ जाइए, प्रोटॉन की संख्या कितनी बेटा? 16। इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी बेटा? 18। कितनी ज्यादा है? दो ज्यादा है। दो ज्यादा है किसकी? इलेक्ट्रॉन की। तो इलेक्ट्रॉन की संख्या ज्यादा तो कौन सा चार्ज? माइनस। माइनस में कितना लगेगा इसके ऊपर? Minus two. Done, very good, समझ में आ गया? फटाफट यस मैम लिखेंगे और जल्दी से इसको उतारेंगे। अब चलते हैं हम आगे। जैसे मैंने कहा था कि जैसे ही अपन परमाणु क्रमांक पढ़े, परमाणु द्रव्यमान पढ़ा, तो उसके बाद अब इनको सिमिलरिटीज कैसे होती है, जिनका क्रमांक समान हुआ तो उस तत्व को क्या कहोगे, जिनके द्रव्यमान समान हुआ उस तत्व को क्या कहेंगे। तो हम थोड़ा आगे बढ़े और इसमें अपन पढ़ेंगे सबसे पहले क्या, समस्थानिक, जिसे अपन क्या कहते हैं, आइसोटॉप्स कहते हैं, राइट। बच्चों समस्थानिक, समस्थानिक का मतलब होगा एक ही स्थान पर जिन तत्वों को रखा गया है। तो आप में से कई बच्चे ये सोच रहे होंगे कि मैम समस्थानिक एक स्थान पर एक ही तत्व होता है, बहुत सारे तत्व तो नहीं होते, राइट? आप सही सोच रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा हम लोगों को और समझना है। अगर एक स्थान पर एक ही तत्व है तो उसका क्रमांक वही रहा ना, वो तत्व भी वही रहा। लेकिन अगर उस तत्व के भार अलग अलग हो गए तो तो क्रमांक तो वही रहा, स्थान तो फिक्स है, भार अलग अलग हो गए तो कोई बात नहीं, आप उसे अलग से रिप्रेजेंट कर सकते हैं, क्योंकि वो तो अपन अलग से लिख ही सकते हैं, लेकिन आवर्त सारणी में तो कार्बन ही लिखा जाएगा ना, राइट, क्लोरीन है तो क्लोरीन ही लिखा जाएगा ना, पर भार बदले हैं। तो बात समझ में आ गई। तो एक ही स्थान पर रखे जाने वाले तत्वों को क्या कहेंगे हम? समस्थानिक। क्लियर आइसोटॉप्स। इसकी परिभाषा आपकी स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रही है। कह रहे हैं कि जिन तत्वों के परमाणु क्रमांक समान हो लेकिन परमाणु द्रव्यमान भिन्न भिन्न हो तो वह तत्व परस्पर क्या कहलाते हैं? समस्थानिक कहलाते हैं। जैसे आपको एक स्क्रीन पर तस्वीर नजर आ रही है, आ रही है ना, वो तस्वीर क्या कह रही है जरा ध्यान देंगे। वो तस्वीर कह रही है कि आपके पास क्लोरीन है और क्लोरीन सत्रह है, क्लोरीन सत्रह है तो आवर्त सारणी में इसका स्थान तो नहीं बदला, लेकिन इनके गुणों में कुछ परिवर्तन आया तो भार बदल गए, और भार बदले तो वो परस्पर क्या कहलाए? समस्थानिक कहलाए। क्लियर? यहाँ पर क्लोरीन पैंतीस और क्लोरीन सैंतीस परस्पर क्या है बेटे? समस्थानिक है। और ये क्या है? क्लोरीन के समस्थानिक। क्लियर? जल्दी से उतारेंगे मेरे बच्चे फटाफट। डन। चलते हैं आगे। आगे अगला टॉपिक आता है बेटा क्या? समस्थानिकों के कुछ उपयोग। पता है समस्थानिक जो होते हैं वहां से भी क्वेश्चन आता है, साथ ही दो नंबर का क्वेश्चन आता है कि इसके उपयोग क्या है, राइट। तो ये भी इम्पोर्टेंट पार्ट है एकेडमिक बच्चों के लिए भी, इवन NEET के बच्चों के लिए भी। तो अच्छे से पढ़ेंगे ध्यान से। ओके डन। चलते हैं सबसे पहला उपयोग। उपयोग मतलब क्या होता है कि कहाँ पर ये यूज होते हैं, यानी तत्व तो वही है लेकिन इसके यदि भार बदल रहे हैं तो वो कहाँ कहाँ पर यूज किए जा सकते हैं। पहला है यूरेनियम 235, जिसको परमाणु भट्टी में ईंधन के रूप में उपयोग में लाया जाता है, राइट। यूरेनियम 235, यूरेनियम 235 बहुत ज्यादा क्या है, एक ब्लास्टिंग वाला तत्व है, यानी कि ये विखंडित होता है, इसलिए इससे ज्यादा उष्मा या हीट रिलीज होती है, इसलिए इनको परमाणु भट्टियां जो होती हैं उनमें ईंधन के रूप में यूज में लिया जाता है। सेकंड पार्ट यहाँ पर दूसरा आता है, वो कह रहा है कि कैंसर के इलाज में कार्बन जो होता है, कोबाल्ट सॉरी कोबाल्ट जो होता है 60, उसका यूज किया जाता है। बात क्लियर हो गई। वहीं पर थर्ड आता है आपका उपयोग आयोडीन, जो जिसकी कमी से घेंघा रोग हो जाता है, तो उसके उपचार में भी आयोडीन के समस्थानिकों का उपयोग किया जाता है। तो बात समझ में आई, उपयोग समझ में आई। कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको कैंसर के उपचार की औषधि भी बताई गई है बच्चों, फटाफट मुझे कमेंट में बताओ कि वो औषधि कौन सी है, जल्दी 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 बताएंगे, राइट। फटाफट देखेंगे, जल्दी से देखें, क्लियर हो जाए। ये हो गया टॉपिक आपका उपयोग का जो इम्पोर्टेंट है, स्टार लगाएंगे, इसको नोट करेंगे। अब बढ़ते हैं आगे, अगला टॉपिक है समभारिक, क्लियर, जिसे हम आइसोबार भी कहते हैं। समभारिक मतलब क्या मैम? अभी तो आपने कहा कि एक तत्व एक जगह पर ही रहता है, सही बात है। अब भार भी समान हो गया तो फिर इनमें क्या चेंज आया? बिल्कुल बेटा, किसी तत्व का भार दूसरे तत्व के भार के इक्वल कभी नहीं हो सकता है, सही है ना, हम ऐसा ही पढ़ते हैं, लेकिन ऐसा इसलिए नहीं है क्योंकि एक तत्व का उस तत्व में दूसरे तत्व के साथ भार को समान बताया गया है, क्योंकि एक तत्व का तो एक तत्व अपनी जगह पर ही है। जैसे अगर अपन बात करें कि कार्बन है तो कार्बन का जो भार है तो तेरह, तो दूसरा कार्बन का भी तेरह, तो इसको अलग अलग लिखने की जरूरत क्या है भाई, ये तो एक ही जगह लिखे जाएंगे ना, फिर अलग अलग क्यों लिख रहे हो? भार समान है तो परमाणु क्रमांक तो समान होना ही है एक तत्व का। लेकिन अगर भिन्न भिन्न तत्व लें तो उनके परमाणु क्रमांक बदल जाएंगे। भिन्न भिन्न जैसे कार्बन और नाइट्रोजन ले लो तो इनका परमाणु क्रमांक क्या हो गया, बदल गया, लेकिन भार क्या हो सकता है, समान हो सकता है, तो उन्हें हम कहते हैं समभारिक। बात समझ में आई? ऐसे तत्व जिनके भार समान हो लेकिन क्रमांक भिन्न भिन्न हो तो उन्हें अपन क्या कहते हैं बच्चों, समभारिक कहते हैं। तो इसकी परिभाषा आपकी स्क्रीन पर लिखी गई है, वे तत्व जिनके परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न हो लेकिन द्रव्यमान संख्या या परमाणु भार समान हो वे समभारिक कहलाते हैं। जैसे आपको एक तस्वीर नजर आ रही है, वो कह रही है कि ऑर्गन, पोटेशियम और कैल्शियम इन सब के परमाणु क्रमांक भिन्न भिन्न हैं, अलग अलग आवर्त सारणी में जगह है इनकी, लेकिन फिर भी इनके जो द्रव्यमान संख्या है या परमाणु द्रव्यमान है वो क्या है बच्चों, समान है, चालीस चालीस चालीस। क्लियर? बात समझ में आ गई हो तो यस मैम लिख देंगे, फटाफट जल्दी से इसको उतारेंगे। क्लियर? ओके जी, चलते हैं आगे। अगला टॉपिक बहुत ही इंपॉर्टेंट है, जहां से क्वेश्चन आता है डायरेक्ट एक नंबर का, सम न्यूट्रॉनिक क्या होते हैं? सम मतलब समान, न्यूट्रॉनिक मतलब न्यूट्रॉन की संख्या। अगर किसी भी तत्व में न्यूट्रॉन की संख्या समान है तो वो क्या है, सम न्यूट्रॉनिक है। परिभाषा आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही है जो अपन ने अभी अभी समझी है।
विभिन्न तत्वों के वे परमाणु जिनमें न्यूट्रॉन की संख्या समान किंतु द्रव्यमान संख्या, परमाणु संख्या दोनों भिन्न भिन्न होते हैं, समन्यूट्रॉनिक कहलाते हैं। न्यूट्रॉन की संख्या समान, परमाणु संख्या द्रव्यमान संख्या भिन्न भिन्न हो सकती है बच्चों, लेकिन न्यूट्रॉनों की संख्या समान हो तो वह सम न्यूट्रॉनिक कहलाते हैं। भिन्न भिन्न तत्व जैसे अपने सामने स्क्रीन पर क्या दिखाई दे रहा है, कार्बन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन दिखाई दे रहा है। तो अपन यहाँ लिख देते हैं कार्बन, नाइट्रोजन और ऑक्सीजन। क्लियर? इन सब में किन की संख्या देखनी है? प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन। बच्चों कार्बन का परमाणु क्रमांक कितना होता है? छह, सात और आठ। इनका भार यहाँ पर चौदह, पंद्रह और सोलह। कार्बन बारह भी होता है, कार्बन तेरह भी होता है और कार्बन चौदह भी होता है। ये आपस में परस्पर क्या है? समस्थानिक है। कार्बन का समस्थानिक है। कार्बन तेरह, चौदह, बारह, तेरह और चौदह। तो उनमें से एक समस्थानिक को उठा लिया है हमने, कार्बन चौदह, राइट। बच्चों प्रोटॉन की संख्या परमाणु क्रमांक छह, सात, आठ। बेटा इलेक्ट्रॉन की संख्या एज सिमिलर एज इलेक्ट्रॉन की संख्या सिक्स, सेवन, एट। लेकिन न्यूट्रॉन की संख्या कैसे निकालते हैं? न्यूट्रॉन की संख्या निकालते हैं ए माइनस जेड। बच्चों बताओ, सिक्स परमाणु क्रमांक है और फोर्टीन क्या है? फोर्टीन क्या है? Atomic mass. Fourteen minus six, fifteen minus seven, sixteen minus eight. बताओ सब में कितनी संख्या है न्यूट्रॉन की? जल्दी। वेरी गुड, आ गया जी समझ में सबको? क्लियर? यस मैम, जल्दी से कमेंट में लिखेंगे। और इस तरह अगर आपको यही चीज निकालनी है तो बहुत आसानी से आप इसे निकाल सकते हैं। क्लियर हो गया बेटा, बात समझ में आ गई? डन। चलते हैं आगे, थोड़ा बढ़ते हैं। सम इलेक्ट्रॉनिक। सम इलेक्ट्रॉनिक मतलब बच्चों किसी भी परमाणु के अंदर प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, न्यूट्रॉन तो होते हैं, लेकिन उनमें इलेक्ट्रॉन की संख्या यदि इक्वल हो जाए, प्रोटॉन की संख्या तो इलेक्ट्रॉन के इक्वल होती है, लेकिन भिन्न भिन्न भी तो हो सकती है। एक तत्व में तो समान है, लेकिन भिन्न भिन्न तत्वों में तो भिन्न भिन्न होती है। लेकिन ये कह रहा है कि भिन्न भिन्न तत्वों में भी क्या हो, समान हो, तो वे तत्व परस्पर क्या कहलाते हैं? सम इलेक्ट्रॉनिक कहलाते हैं। जैसे आपके सामने सोडियम, मैग्नीशियम और फ्लोरीन दिया है बच्चों, तो हम यहाँ लिख देते हैं sodium plus magnesium plus two और फ्लोरीन माइनस। बच्चों ध्यान देंगे कि जब भी किसी तत्व के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है तो इसका मतलब उतना इलेक्ट्रॉन कम है और पॉजिटिव चार्ज ज्यादा है। समझ आ रही है? जैसे अपन कहें कि चार प्रोटॉन तो चार ही इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, लेकिन मैं यहाँ समझा देती हूँ। जैसे किसी तत्व के ऊपर अपन ने कहा कोई तत्व है एक्स, उस तत्व में चार प्रोटॉन है और चार ही इलेक्ट्रॉन है, सही है? तो यदि इसके ऊपर मैं प्लस चार्ज लगा दूं तो प्रोटॉन की संख्या एक बढ़ गई, वहीं इसकी संख्या एक घट गई। हाँ या ना? बात समझ में आई? तो कहा कि यदि प्रोटॉन की संख्या चार है तो वहां पर इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होगी बेटा? एक कम होगी ना, तो कितना बचेगा? तीन। यस और नो। जितने पॉजिटिव चार्ज हैं उतने ही इलेक्ट्रॉन घटते चले जाएंगे। बात समझ में आ गई? यस। तो फटाफट लिखेंगे। जैसे प्रोटॉन यहाँ पर ग्यारह है, यहाँ पर बारह है और यहाँ पर नौ है बच्चों, सही है या नहीं? बात यहाँ तक क्लियर हुई। अब प्रोटॉन ग्यारह है लेकिन इलेक्ट्रॉन एक कम हो गया ना, पॉजिटिव चार्ज बढ़ रहा है, तो ग्यारह माइनस एक तो इलेक्ट्रॉन हो गए दस। बारह कितने, दो पॉजिटिव चार्ज दो है तो माइनस दो, यहाँ कितने बचे दस। यहाँ पर नौ ऊपर माइनस एक लिखा है तो यहाँ पर नौ प्लस एक यहाँ हो गया दस। जरा ध्यान देंगे, अगर किसी तत्व के ऊपर पॉजिटिव चार्ज बढ़ रहा है यानी इलेक्ट्रॉन उतने ही कम हो जाएंगे। अगर प्लस में एक है तो इलेक्ट्रॉन एक कम हो जाएगा, अलग दो है प्लस में तो दो इलेक्ट्रॉन कम हो जाएंगे, क्योंकि जनरली एक तत्व में प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन इक्वल चलते हैं, राइट? इक्वल है ना, proton ग्यारह इलेक्ट्रॉन ग्यारह, proton electron proton electron, लेकिन पॉजिटिव था तो एक घटा दिया, पॉजिटिव था तो दो घटा दिए, नेगेटिव है तो एक जोड़ दिया, तो प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन की संख्या में सम इलेक्ट्रॉनिकता प्रदर्शित होने लग गई, यानी भिन्न भिन्न तत्वों में इलेक्ट्रॉन की संख्या भी समान हो सकती है, जिन्हें हम कहते हैं सम इलेक्ट्रॉनिक। ये क्वेश्चन भी कई बार पूछा गया है बच्चों, तो फटाफट अपन कई बार पता है पढ़ते पढ़ते जो है अदर बातें करने लग जाते हैं। बेटा टॉपिक को समझो, इंपॉर्टेंट है, ध्यान दो सब बच्चे। बाद में क्लास ऑफ होने के बाद में आप बातें करना, ठीक है, आराम से, कोई नहीं रोकेगा, लेकिन अभी पढ़ाई करें। ओके जी, चलते हैं आगे। अब चलते हैं अपना टॉपिक आगे बढ़ाते हैं। सम इलेक्ट्रॉनिक हो गया, सम न्यूट्रॉनिक हो गया, और अब इसके बाद अब पढ़ेंगे अपन क्या, अब देखेंगे अपन ये कि कोई भी तत्व की संयोजकता की जब बात की जाती है तो वो कैसे प्रदर्शित है होती है।
अगर आप संयोजकता को देख रहे हो, संयोजकता मतलब क्या? किसी भी तत्व के बाह्यतम कक्ष में कहते हैं जितने इलेक्ट्रॉन है वो संयोजकता है, ये हमने पीछे पढ़ा हुआ है। सेकंड ये भी पढ़ा हुआ है छोटी क्लासों में कि कोई भी तत्व जितने बंध बनाता है वही उसकी संयोजकता है। ये अपने जगह सही है, लेकिन कहते हैं सिचुएशन जो होती है वो परिभाषाओं को बदल देती है, राइट। पर यहाँ पर पर्टिकुलरली अपने को जो मोस्ट ऑफ या यूं कहूँ जो सबसे ज्यादा स्थायी परिभाषा है वो क्या होती है कि कोई भी परमाणु है, कोई भी परमाणु है, मैं यहाँ पर बना रही हूँ एक डायग्राम, इस परमाणु के बाह्यतम कक्ष में बेटा चार इलेक्ट्रॉन या उससे भी क्या हो सकते हैं अधिक, ठीक है। यदि चार है और चार से अधिक है तो क्या होगा, चार से अधिक है तो यहां पर यह संयोजकता को समझाने के लिए अष्टक नियम दिया गया। क्या दिया गया? अष्टक नियम दिया गया। अष्टक नियम कहा कि बाह्यतम कक्ष में आठ ही इलेक्ट्रॉन होने चाहिए। अगर चार है तो संयोजकता एक दो तीन चार तक तो ठीक है। किस तत्व के बाह्यतम कक्ष में एक इलेक्ट्रॉन एक संयोजकता, दो इलेक्ट्रॉन दो संयोजकता, तीन इलेक्ट्रॉन तीन संयोजकता और चार इलेक्ट्रॉन चार संयोजकता, खत्म। संयोजकता पर बेटा कभी भी प्लस माइनस नहीं लगता, ये ध्यान रखना। ऑक्सीकरण अपचयन जो होता है, जहां पर ऑक्सीकरण अंक की बात होती है वहां पर प्लस माइनस लगता है। बीच बीच में जो बातें मैं बता रही हूँ वो ध्यान से लिख लेना। तो संयोजकता में केवल अंक प्रदर्शित होते हैं, तो positive charge negative charge no, show ही नहीं करना है। संयोजकता क्या होती है? बाह्यतम कक्ष में इलेक्ट्रॉन चार तक है तो कोई दिक्कत नहीं, उसके बाद यदि पांच हुए तो आपको क्या करना है, आठ में से पांच को घटाना है, आठ में से छह, आठ में से सात और आठ में से आठ, इस तरह से घटते चले जाते हैं और वही उसकी संयोजकता हो जाती है। क्लियर? तो क्या ये यही कह रहा है? जरा देख लेते हैं। जितने इलेक्ट्रॉनों का त्याग और ग्रहण करता है उतने ही तत्व, उस तत्व की संयोजकता होती है। बाहरी कक्ष में एक से चार तक है तो ठीक है, बाहरी कक्ष के बराबर ही उसकी संयोजकता होगी, लेकिन पांच छह सात हुए तो वहां पर अपन लिखेंगे आठ और बाहरी कक्ष के इलेक्ट्रॉनों की संख्या। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं बात करूं कि अपने पास क्या है बेटा, अपने पास फ्लोरीन है। फ्लोरीन का परमाणु क्रमांक कितना बच्चों? नो। यस और नो, जल्दी से कमेंट में बताएंगे। और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास यदि आप देखते हैं तो अपने पास होता है दो और आठ, सॉरी सात।
दो और सात होता है। क्लियर जी, बात समझ में आ गई होगी। दो और सात, क्लियर। बाह्यतम कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन? सात। बाह्यतम कक्ष में कितने इलेक्ट्रॉन? सात। हम क्या करेंगे, आठ, अब फ्लोरीन की संयोजकता देखनी है, आठ माइनस सात तो कितना आ गया भाई? एक। यानी कि फ्लोरीन की संयोजकता कितनी होगी? कितनी हुई बच्चों, जल्दी बताओ। एक, ना प्लस ना माइनस, कुछ भी शो नहीं करना क्योंकि वो ऑक्सीकरण अंक में होता है, संयोजकताओं में नहीं। शायद बात समझ में आ गई तो फटाफट उतारेंगे, जल्दी से चलते हैं अपने अगले टॉपिक की ओर। अब अपन आते हैं अपने टॉपिक पर। ये तो थे कुछ रदरफोर्ड ने जब बताया तो उसके बाद में इन संख्याओं को उन्हें उन्होंने जिक्र नहीं किया, तो कुछ तथ्यों को अलग से पढ़ाया गया है, ठीक है। उनके मॉडल में वो नाम थे, परमाणु क्रमांक, परमाणु द्रव्यमान, लेकिन वो उनको डिफाइन नहीं कर पाए, तो उनको डिफाइन करना जरूरी था। वो चीजें हमने डिफाइन कर दी है क्योंकि आपको वो पता होना चाहिए। अब चलते हैं अपन आगे। जब रदरफोर्ड ने अपना मॉडल, परमाणु मॉडल देकर के जब उनकी कमियों को रिसर्च किया बच्चों, तो अपन ने देखा था कि वहां पर उन्होंने देख बताया था कि कोई भी इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है तो क्या होता है, क्या करते हैं। तो ये सब जो कमियां थी उन कमियों को किसने दूर किया? बोहर ने। तो बोहर नामक वैज्ञानिक आया और उसने रदरफोर्ड की कमियों को दूर करते हुए एक नया मॉडल प्रस्तुत किया और नाम दिया परमाणु मॉडल, ठीक है। कमियों को दूर करने के लिए उसने कुछ अभिग्रहित बनाए, यानी कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स उन्होंने डिस्कस किए जो उनकी कमियों को दूर कर रहे थे। वो क्या है, जरा बात कर लेते हैं। तो पहली कमी क्या थी, ताकि हम लोग उसको कमी को दूर करते हुए वो चीज समझ में आए, है ना। बोहर ने कमी, पहली रदरफोर्ड ने जो कमी दी वो क्या थी, उन्होंने कहा कोई भी परमाणु या नाभिक होता है, कोई भी नाभिक होता है किसी भी परमाणु में, तो उसके चारों तरफ इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं, ठीक बात है। तो बोहर ने रिसर्च किया कि भाई, पूछा उनसे पहले तो वैज्ञानिकों ने कि जब चक्कर लगा रहा है तो कौन से कक्ष में चक्कर लगाएगा, कक्ष की कोई ऊर्जा होनी चाहिए क्या या नहीं। तो इस कमी को दूर किया, इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा या यूं कहूं कक्ष की ऊर्जा कितनी, तो बोहर ने इसको सही किया और कहा कि जब कोई इलेक्ट्रॉन किसी भी ना, नाभिक के चारों तरफ चक्कर लगाता है तो उस कक्ष की ऊर्जा या यूं कहूं कि कोणीय संवेग जो होता है वो लगभग कितना होना चाहिए, N H upon two pi के बराबर होना चाहिए। ये क्या है, इसका कोणीय संवेग। शायद बात समझ में आ गई है। कमी समझ में आई, ये रदरफोर्ड की कमी थी और ये बोर ने इसको सही किया। क्लियर कि कक्ष में चक्कर रदरफोर्ड ने नहीं बताया, ऊर्जा कितनी होनी चाहिए, बोहर ने कहा इतनी होनी चाहिए। पहली कमी दूर, फर्स्ट हो गई। सेकंड उसने कहा कि जब भी चक्कर लगाता है, कौन, इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों तरफ चक्कर लगा रहा है, चक्कर लगाता लगाता एक बार क्या हो जाता है, नाभिक के अंदर गिर जाता है। क्यों? क्योंकि वो चक्कर लगाते वक्त ही ऊर्जा का उत्सर्जन करता है। तो बोहर ने कहा ऐसा कैसा हो सकता है सर, अगर ऐसा हुआ तो परमाणु तो फिर अस्थायी हो गया, कैसी बातें कर रहे हैं आप। तो उन्होंने इस बात पर रिसर्च किया और कहा कि नहीं, जब परमाणु के नाभिक के चारों ओर इलेक्ट्रॉन जब चक्कर लगा रहा है तो इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते वक्त ऊर्जा का उत्सर्जन नहीं करता है। वो कब करता है? जब वो एक कक्ष से दूसरे में आता है। जैसे आपके पास N1, N2 और N3 कक्ष हैं, N1, N2, तो यहाँ पर उपस्थित इलेक्ट्रॉन जो है, यहाँ पर उपस्थित जो इलेक्ट्रॉन है वो क्या होगा, यहाँ से ऊपर जाएगा। तो एक कक्ष से दूसरे में आया तब इलेक्ट्रॉन ऊर्जा का उत्सर्जन करता है, या फिर यूं कह दूं कि यहाँ पर उपस्थित इलेक्ट्रॉन यदि नीचे आ रहा है तो वो ऊर्जा का क्या करता है, ऊपर से नीचे जाता है, सॉरी, तो अपन लिख देते हैं यहाँ पर, अगर वो ऊपर से नीचे आ रहा है, उच्च से निम्न की ओर आ रहा है, तो ऊर्जा का क्या करता है, उत्सर्जन करता है। और जब वो नीचे से ऊपर जाता है तो अवशोषण करता है। शायद बात समझ में आ गई होगी। तो ये कमी भी दूर कर दी किसने, बोहर ने। दोनों बात समझ में आ गई, पहली क्लियर, दूसरी भी क्लियर। उसने कहा ना ना, चक्कर लगाते वक्त अगर दोनों स्थायी है ही नहीं, लेकिन परमाणु तो स्थायी है। तो उन्होंने इस बात को समझाया, बात क्लियर हो गई। तो फटाफट फटाफट उतारेंगे, चलते हैं आगे बच्चों। अब अगली कमी क्या थी? उसने कहा कि जब कोई, रदरफोर्ड ने कहा चक्कर लगा रहा है, तो उसने कहा चक्कर ठीक है पर वो स्थायी कैसे है, ऐसे ऐसे अपने आप ही चक्कर थोड़ी लगा रहा है, कोई इस पर कुछ कोई फोर्स काम कर रहा है या कुछ भी, कोई तो होगा। तो वहीं रदरफोर्ड बेचारा चुप हो गया, क्योंकि उतना रिसर्च हुआ नहीं था उस समय, उनकी गलती नहीं है वो, क्योंकि हम जब तक रिसर्च पे रिसर्च नहीं करेंगे तब तक तो कोई चीज अपन को समझ में ही नहीं आएगी। तो बोहर ने कहा देखो, जब कोई इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाता है किसमें, इस पर किसी कक्ष में, तो जब चक्कर लगा रहा होता है तो उसके ऊपर एक बल कार्य करता है, नाभिक की तरफ और एक ऊपर की ओर। जब नाभिक की तरफ बल कार्य करता है तो नाभिकीय आकर्षण और जब ऊपर की ओर लगता है तो अपकेंद्रण बल। ठीक है, दो बल। अगर ये दोनों बल संतुलित हैं तब तो वो चक्कर लगा रहा है, अगर संतुलित नहीं है तो वो चक्कर नहीं लगाएगा एक निश्चित ऊर्जा वाली कक्ष में, राइट। तो उन्होंने कहा दो बल कार्य करेंगे, एक तो अभिकेंद्रीय बल और या यूं कहूं नाभिकीय बल और एक अपकेंद्रण बल। बात समझ में आ गई, क्लियर हो गया। नाभिकीय और अपकेंद्रीय बल कौन कौन से होते हैं उन्होंने ये भी बताया बच्चों। नाभिकीय बल और अपकेंद्रण बल में उन्होंने कहा कि नाभिकीय बल जो होता है वो होता है Z E square upon R और अपकेंद्रण बल होता है एम वी स्क्वायर अपॉन यहाँ आर स्क्वायर. क्लियर, बात समझ में आ गई हो तो फटाफट इसको उतारेंगे जल्दी से ताकि आपको बात क्लियर हो जाए कि ये क्या कहना चाहता है। ओके डन। तो नाभिकीय बल और आपके पास क्या हो गया, अपकेंद्रण बल। क्लियर। ये बातें उन्होंने समझाई और समझाने के बाद में क्लियर हो गया कि ये टॉपिक जो है इनमें कुछ कमियां थी, वो बोहर ने क्लियर कर दी। और क्लियर करते ही उसके बाद उन्होंने बताया कि अब जब कोई चक्कर लगा रहा है तो चक्कर लगाते वक्त हम क्या करते हैं कि ये जो इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है तो चक्कर लगाते वक्त नाभिक से कुछ डिस्टेंस पर है, तो वो त्रिज्या कौन सी है, तो त्रिज्या कौन सी है उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो उन्होंने कहा कि कक्ष में जब चक्कर लगाता है तो उस कक्ष की त्रिज्या क्या होनी चाहिए। तो अब फटाफट इसको उतारिए ताकि हम आगे बढ़ सके किस ओर, त्रिज्या की ओर। तो बच्चों अब शुरू करेंगे अपन अपना अगला टॉपिक, वो क्या है अपना अगली नाभिक की त्रिज्या जो अपन ने देखी कि अपन जब कोई त्रिज्या, कोई भी इलेक्ट्रॉन जो है वो नाभिक के चारों तरफ चक्कर लगा रहा होता है तो वहां पर कोई ना कोई क्या होता है, त्रिज्या तो होगी उसकी, तो वहां पर वो त्रिज्या कैसे निकाली जाती है उसको अपन यहाँ पर डिस्कस करेंगे। चलते हैं तो अब देखते हैं अपन इस कक्ष की त्रिज्या ज्ञात। ये बोहर ने ही सूत्र प्रदर्शित किया था, सोचो उसने कितना रिसर्च किया है ना। तो यहाँ पर उसने क्या बताया, यहाँ पर उसने कहा कि, कि कोई भी अपन सब जानते हैं, जरा ध्यान से देखना कि कोई भी परमाणु है उसके नाभिक में इलेक्ट्रॉन, ठीक बात है, तो इलेक्ट्रॉन जब चक्कर लगा रहा है तो नाभिक से डिस्टेंस बताओ, इसे अभिकेंद्रीय बल भी कहते हैं, है ना, अभिकेंद्रीय बल और या नाभिकीय बल और अपकेंद्रण बल, तीन है ना, जिनमें दो नाम सिमिलर, अभिकेंद्रीय बल भी कहते हैं और नाभिकीय बल भी, जिसका फॉर्मूला अपने को पता है। तो रहेगा जब चक्कर लगा रहा है तो जिस कक्ष से इसकी दूरी को अपन त्रिज्या में मापेंगे, तो उन्होंने कहा कि जब ये दोनों बल समान हो, कौन सा, अभिकेंद्रीय लिखूं, अभिकेंद्रीय या नाभिकीय बल बराबर किसके, अपकेंद्रण बल के, ठीक है, ठीक है। तो अभिकेंद्रीय बल क्या हुआ बच्चों, जरा बताओ जरा फटाफट जल्दी से, क्या होता है? तो हमने अभी फॉर्मूला लिखा था ना बच्चों, क्या था, Z E square upon R square बराबर M V square upon R, ठीक है बेटा। यहाँ सिमिलरली है तो आर से आर कट हो गया और यहाँ आ गया Z E square upon R बराबर एम we square. ये हो गई समीकरण एक, यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, सबको पता है ये बात, ठीक है। अब आप सब जानते हैं कि बोहर ने कहा था, जब रदरफोर्ड ने क्या बोला था कि चक्कर लगा रहा है तो किस कक्ष में चक्कर लगाएगा भाई, उसकी कोई ऊर्जा होगी क्या? तो बोहर ने उस समय क्या कहा था, बोहर के अनुसार क्या था, बोहर के अनुसार किसी कक्ष का कोणीय संवेग या कहूं उसकी ऊर्जा एम वी आर बराबर क्या होता है, N H upon two pi के बराबर होता है। इस वैल्यू को आप समीकरण एक में रिप्रेजेंट करने के लिए क्या करेंगे, इसके पास क्या है, v है, आप v का मान निकाल लो, v बराबर क्या लिखेंगे बेटे, N H upon two pi गुणा m इंटू are. Clear? ये मान हम कहाँ लिख सकते हैं बेटा, समीकरण है एक में लिख सकते हैं। लिख सकते हैं कि नहीं, जल्दी बताओ फटाफट, फटाफट बताएंगे जल्दी से। हो गया जी क्लियर? हाँ जी हाँ, बिल्कुल क्लियर है। अब चलते हैं आगे। अगर हमें ये मान, कौन सा मान, v बराबर टू, सॉरी v बराबर क्या, v बराबर एन एच, v बराबर N H upon two pi गुणा एम आर, इस वैल्यू को अगर हम लिखें समीकरण एक में, तो समीकरण एक क्या है बेटा, जरा ध्यान देना। समीकरण एक थी बच्चों क्या, Z E square upon R बराबर एम इंटू we का स्क्वायर। अगर v की जगह मान रखें तो Z E square upon R is equal to M गुणा क्या, N H upon two pi M R, इन सबको क्या कर दो, होल स्क्वायर। क्यों किया है? क्योंकि v का मान क्या है, स्क्वायर में है। यहां तक क्लियर? बिल्कुल जी बिल्कुल। तो बच्चों Z E square upon R square बराबर, सॉरी आर बराबर क्या हो गया, हटा दो भाई, फिर से तुम कंफ्यूज हो जाओगे, कह दोगे दीदी ये क्या है। नहीं जी नहीं, बिल्कुल नहीं, मेरे बच्चे कंफ्यूज नहीं हो। एम गुना स्क्वायर सबका है, N square H square upon four pi square M square R square, right. यहां तक किसी को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अगर आपने यहां देखा तो देखो बेटा, एम ऊपर है, एम नीचे, एक से एक एम कट गया, एक आर एक आर से कट गया, फिर बाकी कुछ भी नहीं, बाकी जो है वो लिखना पड़ेगा। तो अपने पास यहाँ पर आर बचा है और अपने को त्रिज्या ही निकालनी है, तो इस आर को आप इधर ले लें, आर बराबर, तो क्या होगा जरा ध्यान से देखो, इस आर को उधर ले गए, इधर ले गए, तो ये सब चीजें इधर आ जाएंगी। तो कैसे होगा आर की वैल्यू, जरा ध्यान देंगे, N square H square upon क्या बेटे, फोर पाई स्क्वायर गुणा एम गुणा जेड ई स्क्वायर। फटाफट बताएंगे यस और नो, बात समझ में आई या नहीं। यानी कि किसी भी कक्ष में, किसी भी परमाणु के कक्ष में चक्कर लगाते हुए इलेक्ट्रॉन की नाभिक से दूरी या कहूं नाभिक से बाह्यतम कक्ष की त्रिज्या का सूत्र होता है R is equal to N square H square upon four pi square M Z E square, right. Clear हो गई होगी बात। तो ये है आपका फॉर्मूला जिसे किसने निकाल कर बताया था, बोहर ने, और ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन भी आता है। बच्चों यहाँ पर क्या क्या है मैं जरा बात बता देती हूँ। एन क्या है बेटा, इलेक्ट्रॉन की संख्या है। अब यहाँ पर एच क्या है अपना, एच जो है वो है प्लांक नियतांक, जिसकी वैल्यू क्या है बच्चों, 6.6 into ten to the power minus thirty four joule second. Clear. उसके बाद क्या है बेटा, पाई का मान आप सब जानते हैं 3.14 या बाईस बटा सात भी लिख सकते हैं। एम क्या है बेटा, इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान, ठीक है, कितना होता है इलेक्ट्रॉन का द्रव्यमान? 9.1। वहीं पर बात करें तो Z क्या है? परमाणु संख्या। क्लियर? ई क्या है बेटा? ई है इलेक्ट्रॉन का क्या? आवेश। बात समझ में आ गई होगी। आवेश कितना होता है? फटाफट कमेंट में लिखो। अब मैं नहीं बताऊंगी, द्रव्यमान मैंने गलती से बता दिया क्योंकि ये मैंने पहले बताया हुआ है। जल्दी से जल्दी कमेंट में लिखो फटाफट, ये आपके लिए ही क्वेश्चन है। टक खुद लिखेंगे। आवेश सबको पता होना चाहिए भाई, ये तो इतना तो पता हो ही सबको। चलें आगे, बात समझ में आ गई है। तो ये हो गया आपकी त्रिज्या निकालने का फॉर्मूला। क्लियर? अब चलते हैं हम आगे। ये कक्ष की त्रिज्या हो गई। जब कक्ष की त्रिज्या होने के बाद ये सब जब क्लियर हो गया तो अब आया कि कोई भी कक्ष में, या यूं कहूं परमाणु के कक्ष में इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है, ठीक बात है। जब वो चक्कर लगाता है तो वो कण रूप में होता है कि तरंग? तो बोहर के साथ में एक वैज्ञानिक आया, मैक्सवेल। उसने कहा कि चलो रिसर्च करते हैं। उन्होंने रिसर्च किया और कहा कि नहीं, ये तरंग के रूप में भी हो सकता है, कण के रूप में भी हो सकता है। तो उन्होंने पहले रिसर्च किया तरंग के ऊपर। तो तरंग पर जब रिसर्च किया तो उन्होंने कहा कि ये तरंगें जो हैं, ये जो विकिरणों के रूप में ऊर्जा उत्सर्जित अवशोषित होती है, या फिर जो इलेक्ट्रॉन है, ये जो आवेशित कण है, इनके ऊपर अगर आप कोई क्षेत्र आरोपित कर दें तो हम इसे देख सकते हैं। और नाम दिया उन विकिरणों को उन्होंने रिसर्च करके विद्युत चुंबकीय तरंगे। क्या नाम दिया? विद्युत चुंबकीय तरंगे। बात समझ में आई? किसने दिया था सबसे पहले? मैक्सवेल ने। क्लियर? उन्होंने कहा कि मैक्सवेल ने क्या कहा कि कोई भी, कोई भी परमाणु का नाभिक के चारों तरफ जब इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहे हैं तो चक्कर लगाते वक्त ये जो इलेक्ट्रॉन होते हैं ये दो रूप में गति करते हैं। और रूप में जब गति करते हैं तो क्या वो कण हो सकते हैं, क्या वो तरंग हो सकती है? तो कहा कि ये जो विकिरण है, इस विकिरण पर रिसर्च करें तो ये दिखती हैं तरंग। और तरंगे भी कब दिखती हैं? जिस पर क्या हो, दो क्षेत्र आरोपित हो, विद्युत क्षेत्र और बेटा चुंबकीय क्षेत्र। दो क्षेत्र आरोपित करने पर ही ये तरंगे दिखाई देती है। बात समझ में आई? यानी जब किसी आवेशित पिंड पर यानी कण पर, कण कहूं या इलेक्ट्रॉनों को जब क्या किया जाता है, एक स्थान से दूसरे स्थान पर गुजारा जाता है, तो उस बीच यदि उन पर विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र आप आरोपित कर दें तो वो इलेक्ट्रॉन जो हैं वो आपको तरंगों के रूप में गति करते हुए नजर आएंगे और ये तरंगे जब बनेंगी तो दोनों क्षेत्र परस्पर लंबवत दिखाई देते हैं, जिसे अपन इस प्रकार देख सकते हैं। आपको स्क्रीन पर एक क्या दिखाई दे रहा है बेटा? आपको स्क्रीन पर एक डायग्राम दिखाई दे रहा है, दे रहा है ना? तो ये डायग्राम जो है आपको ये कह रहा है कि यहाँ पर अपने पास क्या है, अपने पास अपने पास एक दो स्तर दिखाई दे रहे हैं, या फिर यूं कहूं कि दो स्तर में क्या दिखाई दे रहे हैं, एक ऊपर इस तरह से सीधा खड़ा हुआ और एक इस तरह से आपको दिखाई दे रहा है। एक तो ये दिखाई दे रहा है, ध्यान से देखो ताकि बात क्लियर हो जाए। अब ये चलते हुए नजर आए तो ज्यादा अच्छा लगेगा, है ना। अपन यूं कह दें कि ये चलता हुआ नजर आ जाए तो अपने को ये ज्यादा समझ में आएगा, लेकिन ये चल क्यों नहीं रहा है भाई, ये चल नहीं रहा है, कोई बात नहीं, बिना चले ही दिखा देते हैं। तो यहाँ पर देखो, एक तो ये क्षेत्र नजर आ रहा है बच्चों, और यहाँ पर एक क्षेत्र ये नजर आ रहा है। जरा ध्यान दो बेटा, ये क्षेत्र और ये क्षेत्र परस्पर लंबवत दिखाई नहीं दे रहे हैं क्या? दे रहे हैं कि नहीं दे रहे हैं? बिल्कुल दे रहे हैं, दे रहे हैं ना। हाँ, तो लंबवत दिखाई दे रहे हैं, तो यहाँ पर ये भी लंबवत दिखाई दे रही है ना, ये इस तरफ जा रही है, ये इस तरफ जा रही है। तो कहा कि जब विद्युत क्षेत्र और चुंबकीय क्षेत्र आरोपित होता है तो ये किरणें जब गमन करती है इस तरह से, और गमन करते हुए एक दूसरे के क्या हो जाती हैं, लंबवत हो जाती हैं। जरा ध्यान देंगे, ये और ये एक दूसरे के क्या है बच्चों, लंबवत हैं। क्या है, लंबवत हो जाती हैं। तो यानी प्रकाश जब, सॉरी यूं कहूं, इलेक्ट्रॉन जब गमन कर रहा है तो विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र तरंगों के रूप में दिखाई देंगे और वो परस्पर सदैव क्या होंगे, लंबवत दिखाई देते हैं। तो बात क्लियर हो गई, बात समझ में भी आ गई होगी। डन, क्लियर। तो हम इस प्रकार से इस चित्र के माध्यम से ये समझ सकते हैं कि ये आपस में क्या होते हैं, एक दूसरे के लंबवत होते हैं। क्लियर। चलें आगे, तो डन जी डन, आगे चलते हैं। अब हम चलते हैं आगे, अब देखते हैं कि इनके जो गुण होते हैं वो कौन-कौन से होते हैं। बच्चों आप जरा ध्यान से देखो, अभी आपने क्या देखा था वहां पर, आपने देखा कि दो तरंगे जो हैं, जब क्षेत्र में जो भी इलेक्ट्रॉन है वो गमन करता है तो वो तरंगे क्या हो जाती हैं, परस्पर लंबवत हो जाती हैं। तो इस प्रकार जब ये गमन हो रहा है, वो लंबवत हो रही है, तो कौन कौन से क्या गुण प्रदर्शित करते हैं, नाम तो पता चले गया, विद्युत चुंबकीय तरंगे। क्लियर। अब चलते हैं आगे। तो अब इन्होंने कहा सबसे पहले ही क्या होते हैं, त्वरित आवेशों से उत्पन्न होती है। आवेश इलेक्ट्रॉन, बात क्लियर है। और जब त्वरित होती हैं, जब गमन करती हैं, तो वो क्या हो जाती हैं, परस्पर क्या हो जाते हैं, जल्दी से आवेश लंबवत जाकर एक दूसरे के क्या हो जाते हैं, परपेंडिकुलर हो जाते हैं, लंबवत हो जाते हैं। क्लियर। अब चलते हैं आगे। ये तरंगे अनुप्रस्थ तरंगे होती हैं, इनमें परावर्तन, अपवर्तन, व्यतिकरण, विवर्तन और ध्रुवण जैसे गुण पाए जाते हैं। बच्चों, आपने देखा होगा कि कोई भी प्रकाश की किरण जब आपतित की जाती है किसी सरफेस पर, या कहूँ कि कांच की, कांच की स्लाइड पर, तो हम देखते हैं कि वहां पर क्या हो जाता है, कांच की स्लाइड पर वो जाते हैं तो वहां से उसी क्षेत्र में से वापस अपनी ही माध्यम में लौट जाते हैं। प्रकाश की ये घटना क्या कहलाती है, प्रकाश का परावर्तन। जल्दी बताओ। अब अपवर्तन किसे कहते हैं, फटाफट आप कमेंट में बताएंगे मुझे अपवर्तन क्या होता है। आप सबको पता है ना क्या होता है, जब प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने पथ से विचलित हो जाती है, उसे प्रकाश की इस घटना को प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। व्यतिकरण विवर्तन को डिटेल में थोड़ा सा आगे डिस्कस करेंगे, उससे पहले ये जरा देख लें। उसके बाद आगे पढ़ लेते हैं। ये परावर्तित अपवर्तित होती हैं, ये तरंगे भिन्न भिन्न प्रकार की होती है। बेटा जब अपन कोई भी तरंग ले रहे हैं, यानी कि कोई कण ले रहे हैं जिसमें विद्युत और चुंबकीय क्षेत्र आरोपित होने से वो तरंग दिख रही है, तो ये जब तरंग दिख रही है तो ये तरंग बहुत सारी तरंगों का समूह है। क्या है? समूह है। तो ये अलग-अलग प्रकार की तरंगें होंगी, बहुत सारी तरंगें हैं ना इसमें, तो अलग-अलग तरंगें होंगी, तो वो तरंगें जो हैं जब आपस में मिल जाती हैं तो उस मिलने के बाद हमें जो प्राप्त होती है, जो हमें कहते हैं तस्वीर सामने नजर आती है, उसे हम क्या नाम देते हैं, स्पेक्ट्रम नाम देते हैं। बात क्लियर हो गई होगी कि स्पेक्ट्रम क्या होता है। तो ये हो गया क्लियर। उसके बाद में स्पेक्ट्रम बात समझ में आई, बहुत सारी तरंगों का समूह क्या कहलाता है, स्पेक्ट्रम कहलाता है। उसके बाद ये जो तरंगें होती हैं इनको हम लोग किसमें मापते हैं बेटा, हम मापते हैं उसको आवृत्ति और तरंग दैर्ध्य। आवृत्ति क्या होती है, तरंग दैर्ध्य क्या होती है, तरंग संख्या क्या होती है, ये सब भी मैं अभी समझाऊंगी। तो फटाफट जल्दी से फटाफट उतारो, चलते हैं आगे। क्लियर? ओके जी, डन। अब अभी शब्द जो समझाया था मैंने स्पेक्ट्रम, वो कुछ इस प्रकार का दिखाई दिखाई दे रहा है ना, बहुत सारी किरणों का समूह, तरंगों का समूह, विकिरणों का समूह दिखाई दे रहा है ना। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि ये जो आवृत्ति होती है इसकी, जिसे हम हर्ट्ज में भी मापते हैं, तो जो आवृत्ति होती है वो आवृत्ति बेटा कहाँ से शुरू होती है, दस की घात चौबीस से लेकर दस की घात जीरो तक आ जाती है। इसे हम हर्ट्ज में मापते हैं। साथ ही अपन इसकी आवृत्ति को यानी फ्रिक्वेंसी को देखें तो वो कहाँ तक मापी जाती है, दस की घात आठ से दस की घात माइनस सोलह तक, यानी कितनी माइनॉरिटी से किसी किरण की फ्रिक्वेंसी को देखा जा रहा है। जरा ध्यान से देखो, स्पेक्ट्रम दिखाई दे रहा है, इसको बहुत सारी किरणें हैं, जैसे अपने पास एक्सरे है, अल्ट्रावायलेट है, इंफ्रारेड है, विजिबल रेज है, बहुत सारी है, लेकिन इनमें से कोई भी दिखाई नहीं देती है, हम देख नहीं सकते हैं। बस किसको छोड़कर, दृश्य प्रकाश क्षेत्र को छोड़कर, उसमें जो किरणें हैं वो विजिबल रेज होती हैं। जैसे आपने रेनबो देखा है ना, तो रेनबो में बहुत सारी किरणें हैं ना, बहुत सारे कलर दिखाई देते हैं, तो वो विजिबल क्षेत्र होता है, केवल वही हमें दिखाई देता है। और वो स्पेक्ट्रम जो होता है वो कैसा होता है जरा देखेंगे। तो ये रेनबो के कलर्स होते हैं विजिबल रेज में। तो यहाँ पर अपन देखते हैं ना विबग्योर है ना, विबग्योर भी कहते हैं कई जगह, जो आपको ठीक लगे वो कहो, बस आपको तो याद होना चाहिए। तो विबग्योर के कलर्स आपको दिखाई दे रहे हैं। अब यहाँ पर एक चीज आती है कि स्पेक्ट्रम जो होते हैं वो कई प्रकार के हैं, इसको डिटेल में तो हम आगे पढ़ेंगे, लेकिन फिर भी एक चीज यहाँ पर आ गई है तो बताना बनता है। बेटा यहाँ पर पता नहीं चल रहा है कौन सा कलर खत्म कहाँ पर हो रहा है और कौन सा शुरू हो रहा है। तो इस प्रकार जब भी कोई स्थिति आपके समक्ष हो और आपसे पूछा जाए कि ऐसे स्पेक्ट्रम क्या कहलाते हैं, तो हम हमेशा कहेंगे को क्या कहलाते हैं बेटा, सतत स्पेक्ट्रम कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? सतत स्पेक्ट्रम कहलाते हैं, जहां पर कौन सी किरण या कौन सा रंग कहाँ खत्म हो रहा है और कहाँ शुरू हो रहा है हमें पता नहीं है। डन, बात क्लियर हो गई होगी। तो स्पेक्ट्रम की बात समझ में आ गई। अब थोड़ा सा हम आगे बढ़ते हैं और अपने विद्युत चुंबकीय जो तरंगे हैं उसी कॉन्सेप्ट में अपने पढ़ा था कि इनके गुणों में व्यतिकरण और विवर्तन। तो सबसे पहले देखेंगे कि अपने पास व्यतिकरण विवर्तन से पहले, अच्छा ओके ओके ओके, अच्छा ये बताएं आपको पहले, ओके अच्छा स्क्रीन भी चाहती है कि पहले वो से पहले ये तो बताओ, अभी वेवलेंथ पढ़ाया आपने, वो होती क्या है, हमारे बच्चों को पता ही नहीं है। ठीक है ठीक है, बुरा नहीं मानो, वही बता रही हूँ, उसके बाद व्यतिकरण विवर्तन पढ़ा दूंगी, बुरा नहीं मानना बेटा। चलें, ओके जी आइए चलते हैं। तरंग दैर्ध्य क्या होती है, जरा ध्यान देंगे कि अपन देखते हैं कि कोई भी तरंग। तरंग तो समझ में आती है ना, अब ऐसा तो नहीं है कि तरंग को आप समझ नहीं पा रहे। अब तो पता है ना तरंग क्या होती है। इलेक्ट्रॉन जब गमन कर रहे हैं तो विद्युत चुंबकीय क्षेत्र की वजह से जो विकिरण चल रही है वो तरंग हो जाती है। तरंग का मतलब होता है ऊपर नीचे वेव, राइट? जी बिल्कुल, सीधी स्ट्रेट नहीं होती है कभी भी, वो ऊपर नीचे चलती है, ठीक है, उसे तरंग कहते हैं। तो तरंग में कहा कि दो उच्चिष्टों और या कहूं दो निम्निष्टों के बीच की दूरी। उच्चिष्ट और निम्निष्ट क्या बेटा? देखो जरा ध्यान देना कि अपने पास क्या होता है कि अपन जब भी यूं कह दें या फिर अपने पास ये लो, एक बात मैं समझाना चाहती हूँ, ध्यान देना कि अगर मैं कोई तरंग को इस तरह से ला रही हूँ तो वो तरंग क्या है कि ऊपर भी जाएगी और नीचे भी जाएगी, जितनी ऊपर उतनी ही नीचे, फिर ऊपर फिर नीचे, लहरें तरंगे। समुद्र बीच गए होंगे ना आप लोग सब घूमने के लिए, है ना, तो वहां पर आपने देखी होगी पानी इस तरह से लहरें चलती है, तो जितना ऊपर उतना नीचे, जितना ऊपर उतना नीचे। तो ऊपर को हम कहते हैं क्या? उच्चिष्ट, नीचे को कहते हैं निम्निष्ट। ऊपर को कहते हैं क्या? उच्चिष्ट, और यहाँ निम्निष्ट, राइट। तो ये क्या है आपका उच्चिष्ट, ये क्या है निम्निष्ट। आगे बात समझ में। तो दो उच्चिष्टों के बीच की दूरी या निम्निष्टों के बीच की दूरी क्या कहलाती है? तरंग दैर्ध्य कहलाती है, जिसे हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं बेटा? हम उसे लैम्डा से रिप्रेजेंट करते हैं। ये लैम्डा है आपका, लैम्डा, इसे लैम्डा कहते हैं। ओके डन। अब चलते हैं, दूसरा कहता है कि क्या आता है अपने पास, आवृत्ति क्या होती है। बेटा ध्यान देना, आवृत्ति क्या होती है? तो अपन देखते हैं कि कोई भी किरण जो है वो एक बिंदु से जब गुजरती है तो वो उसकी क्या कहलाती है? आवृत्ति कहलाती है। क्या कहलाती है? आवृत्ति। अभी मैं इसका डायग्राम बना के आगे समझाऊंगी, थोड़ा ध्यान से। तो यहाँ पर बस इतना ध्यान दे देना इस फॉर्मूले में, या यूं कहूँ इस चित्र में, कि अपने पास जो उच्चिष्ट होता है उसके ऊपर का हिस्सा, या फिर यूं कहूँ गर्त में जाए तो उसके नीचे की गहराई क्या कहलाती है? आयाम कहलाती है। क्या कहलाती है बेटा? आयाम कहलाती है, ठीक है। और फिर आता है तरंग संख्या और प्रकाश की गति। तो आयाम समझ में आ गया। तरंग संख्या एक सेंटीमीटर लंबाई में जितनी संख्या में तरंग निकलती है वो तरंग संख्या कहलाती है। तो अभी मैं इसको बनाकर आपको दिखा देती हूँ ताकि आप कंफ्यूज ना हो, ठीक है। अच्छा, अपने पास तरंग दैर्ध्य समझ में आ गई, आयाम समझ में आ गया। अब आता है आवृत्ति, थोड़ा ध्यान देंगे, आवृत्ति। उसके बाद आती है तरंग संख्या और उसके बाद आता है प्रकाश का वेग।
ठीक, बात समझ में आई। आवृत्ति क्या होती है? जैसे एक तरंग है, ठीक है, ऐसे जा रही है, तो वो एक बिंदु से कितनी तरंगे जा रही है, एक बिंदु से बार बार कितनी रिपीट हो रही, जितनी बार एक ही बिंदु से वो गमन करेगी तरंग, वो उस तरंग की क्या कहलाएगी? आवृत्ति, फ्रीक्वेंसी होती है ना। जैसे कई बच्चे, छोटे बच्चे क्या करते हैं पता है, गेट के सामने बीच में खड़े हो जाते हैं, आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे, उसमें से बार बार आना जाना आना, फिर मम्मी गुस्सा करती कितनी बार आएगा, ऐसा होता है ना। तो वो उस बच्चे की क्या है, आवृत्ति है कि वो एक ही जगह से कितनी बार गुजर रहा है, वो उसकी फ्रिक्वेंसी कहलाती है। क्लियर। अब आती है तरंग संख्या। तरंग संख्या क्या होती है बेटा? तरंग संख्या का मतलब होता है कि अपने पास एक सेंटीमीटर की ये लंबाई है तरंग की, ठीक है, इसमें कितनी तरंगे हैं, तरंगों की संख्या। एक सेंटीमीटर लंबाई को कितनी तरंगे एक साथ तय कर रही है, वही उन तरंगों की क्या कहलाती है, तरंग संख्या कहलाती है, जिसे हम लोग म्यू बार से रिप्रेजेंट करते हैं। एक सेंटीमीटर लंबाई को जितनी तरंगे क्या करती है एक साथ क्या करती है बेटा, गुजरती है उसमें से, तो वहां पर वो कहलाती है उसकी तरंग संख्या। अब आता है प्रकाश का वेग, जिसे अपन सी से डिनोट करते हैं कि सी म्यू और लैम्डा है ना। तो अपन देखते हैं कि कोई भी प्रकाश जो होता है वो क्या होता है, आवृत्ति और तरंग दैर्ध्य का गुणनफल होता है। तो आवृत्ति बराबर क्या हो जाएगा, सी अपॉन लैम्डा। बेटा तरंग संख्या जो म्यू बार होती है वो तरंग दैर्ध्य का व्युत्क्रम भी होती है, जरा ध्यान देना। किसका, तरंग दैर्ध्य के व्युत्क्रम को क्या कह देते हैं आप, तरंग संख्या भी कह सकते हैं। तो आप यहाँ पर म्यू बराबर यानी जिसे अपन आवृत्ति कहते हैं, ये आपकी आवृत्ति है, और उसके बाद c गुणा वन अपॉन लैम्डा भी लिख सकते हैं। तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं म्यू बराबर क्या, c गुणा वन अपॉन लैम्डा। अगर आप c को क्या कर लें, इकाई मान लें, एक मान लें, तो म्यू बराबर क्या हो गया, म्यू बार। यस और नो, बात क्लियर हो गई होगी, समझ में आ गई, ये टॉपिक क्लियर हो गया, वेरी गुड। जल्दी से इसको उतारेंगे और कमेंट में लिखेंगे यस मैम, ओके जी ओके, बात क्लियर हो गई। अब जब प्रकाश की तरंग की बात हो गई, ये भी क्लियर हो गया कि हमें ये बात समझ में आ चुकी है, तो अब आते हैं हम अपने अगले गुण पर, जो है क्या, विवर्तन, सॉरी व्यतिकरण। प्रकाश के तरंगों का व्यतिकरण। व्यतिकरण मतलब क्या होता है, जब दो तरंगें समान आवृत्ति की एक साथ गुजारी जाती है तो वो आपस में मिलकर उच्चिष्ट निम्निष्ट बनाती हैं। जब वो एक साथ दो तरंगे उच्चिष्ट बना रही है तब तो वहां डार्क एरिया दिखता है। जब एक उच्चिष्ट एक निम्निष्ट बना रही है तो वहां दिखता है क्या, हल्की लाइट कलर की हम विजिबिलिटी होती है, तो उसे अपन कहते हैं क्या, वहां पर आ गया आपका निम्निष्ट का एरिया। ठीक बात है। तो व्यतिकरण जो पढ़ाया जा रहा है उसमें इसी तरह की स्थितियां आपको नजर आएंगी। तो जब किसी समान आवृत्ति की तरंगों को गुजारा जाता है तो उस घटना को हम क्या कहते हैं, उसका परिणामी जो मान होता है उस घटना को हम कहते हैं व्यतिकरण, जिसकी परिभाषा आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार है। देखो, तरंगें किसी माध्यम में एक ही दिशा में गमन करती हैं पर आवृत्ति क्या हो उनकी समान हो, तो उनके अध्यारोपण के फलस्वरूप प्रकाश की तीव्रता में परिवर्तन हो जाता है और व्यतिकरण कहलाता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल यदि मैं बात करूं तो जैसे अपने पास दो तरंगे हैं, एक और ये हो गई दूसरी, ठीक है। अब आपने देखा कि आपने इन दोनों को इस तरह से जो छिद्रों में से गुजारा, जैसे ही आपने गुजारा तो आप देखेंगे कि तरंगें जो हैं वो इस तरह से अपने ऊपर नीचे साथ जा रही है, लेकिन एक बार ऐसा हुआ कि एक ऊपर चली गई और एक नीचे चली गई। तो जब दोनों एक साथ ऊपर आई तो वहां देखेगा क्या आपको डार्क और यहां पर दिखेगा लाइट, ब्राइट चीजें दिखाई देगी। बात समझ में आई? तो जब कोई गहरा अपने को इमेज दिखाई दे रही है प्रकाश की घटना में ही, जब प्रकाश की किरणें जा रही है तो वहां पर कभी वो डार्क है कभी लाइट है, तो वहां पर वो कौन सी घटना विजिबल हो रही है मेरे प्यारे बच्चों, वो हो रही है व्यतिकरण, जिसे आप क्या कर सकते हैं इस प्रकार से देख सकते हैं। आप देखो, जल्दी से देखें, फटाफट देखो, बात समझ में आई कि नहीं। यहाँ देखो जी, देखो क्लियर करो फटाफट कि ये क्या कह रहा है। देखो यहाँ क्या है लाइट, यहाँ क्या है डार्क है कि नहीं। तो यहाँ पर क्या है, एक किरण ऊपर है और एक किरण है नीचे है यहाँ पर तो, और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर क्या है भाई, एक के ऊपर दूसरी किरण अध्यारोपित हो रही है। घटना क्या है, वीवर सॉरी व्यतिकरण। क्लियर, बात समझ में आ गई। तो अब देखो इसके प्रकार, इसमें प्रकार है दो, एक रचनात्मक और एक विनाशी। रचनात्मक और विनाशी में क्या फर्क होता है? जब रचनात्मक यानी कि नई किरण का निर्माण करती है, जब दो किरणें एक ही डायरेक्शन में हो, डायरेक्शन भी नहीं बदले, तो वहां पर क्या होगा डार्क। जब डायरेक्शन विपरीत हो तो वहां क्या होगा लाइट। बात समझ में आ गई। व्यतिकरण के दो भाग भी होते हैं। क्लियर हो गया प्यारे बच्चों, फटाफट उतारेंगे व्यतिकरण। और अब चलते हैं विवर्तन पर।
विवर्तन क्या होता है? तो विवर्तन कहा कुछ नहीं, जब किसी भी तरंग को किसी भी छिद्र में से गुजारते हैं तो वो वहीं पर ही मुड़ जाती है, उसके किनारों पर ही मुड़ जाती है। अर्थात प्रकाश का किसी छिद्र में से गुजरने पर उसके मुड़ने की घटना ही क्या कहलाती है, या यूं कहूं प्रकाश के किरणों के मुड़ने की घटना ही क्या कहलाती है, प्रकाश का विवर्तन कहलाती है। तो इसकी परिभाषा आपकी स्क्रीन पर कुछ इस प्रकार नजर आ रही है। प्रकाश मुड़ने की घटना विवर्तन कहते हैं। ऐसा पाया गया कि कि लघु आकार के अवरोधों से टकराने के बाद क्या हो जाता है, लघु आकार मुड़ जाती है तथा जब लघु आकार के छिद्रों से होकर तरंग गुजरती है तो वो फैल जाती है। इस प्रकार की तरंगों का विवर्तन होता है और ध्वनि, जल, विद्युत चुंबकीय तरंगे, ये सब घटनाएं इन्हीं में देखने को मिलती है। किनमें? ध्वनि, जल और विद्युत चुंबकीय तरंगे। तो पता है ना विद्युत चुंबकीय तरंगे कौन सी होती है? यस, फटाफट लिखेंगे, जल्दी से उतारेंगे। अब आपको स्क्रीन पर एक डायग्राम नजर आ रहा है, आ रहा है ना? ये डायग्राम कह रहा है कि एक छिद्र में से गुजारा, गुजारते ही मुड़ गई, यहाँ पर गुजारा फिर मुड़ गई। तो ये मुड़ने की जो घटना है इसे ही क्या कहते हैं? इसे कहते हैं हम क्या बेटा? विवर्तन। और घटना जब घटित होकर के जब आपको कोई स्पेक्ट्रम या पर्दे पर या चमकीली और लाइट क्या कहें तरंगे दिखाई दे, या यूं कहें कोई स्पेक्ट्रम नजर आए, तो हम उसे कहते हैं व्यतिकरण। बात क्लियर हो गई, बात समझ में आ गई तो फटाफट जल्दी से लाइक करेंगे और कमेंट लिखेंगे यस मैम। ओके जी ओके। अब चलते हैं अपने अगले टॉपिक की ओर। प्रकाश का विवर्तन हो गया, व्यतिकरण हो गया, प्रकाश के बारे में भी पता चल गया और प्रकाश से पहले विकिरण के गुण के बारे में भी मालूम चल गया। ठीक है, अब बढ़ते हैं अपन अगले टॉपिक की ओर। और अगला टॉपिक है अपना क्या? मैक्स प्लांक का क्वांटम सिद्धांत। आपने क्या पढ़ा? आपने बोहर पढ़ा। बोहर ने अभिग्रहित करके रदरफोर्ड की कमियों को दूर किया। उसके बाद उसके साथ कौन जुड़ा? उसके साथ मैक्सवेल जुड़ा, जिसने कहा कि ये जो इलेक्ट्रॉन है जब गति कर रहे हैं तो किस रूप में करते हैं? विकिरण के रूप में। तो विकिरण किस प्रकृति की होती है, तरंग या कण? तो उन्होंने कहा तरंग, और तरंग को विद्युत चुंबकीय तरंगे कहा। डन। उसके बाद कहा कि यार कण भी तो हो सकता है, क्या विचार किया जाए? तो साइंटिस्ट आया, कौन? मैक्स प्लांक। उसने कहा कि जो विकिरण है वो कणीय प्रवृत्ति की भी होती है और तरंग भी होती है। अब हम करेंगे रिसर्च किस पर? कण पर। तो उन्होंने क्या कहा कि कण रूप में जब तरंगें होती हैं तो वो कण रूप में किस तरह से चलती हैं, उनकी ऊर्जा कैसी होती है, वो ऊर्जा किस रूप में व्यक्त की जाती है, वो सब उन्होंने यहाँ पर डिस्क्राइब किया। तो फटाफट शुरू करते हैं, बात समझ में आ रही है ना, अपन एक के साथ एक जुड़ते हुए चले जा रहे हैं। तो सबसे पहले विकिरण ऊर्जा का क्वांटम सिद्धांत प्लांक ने दिया, जिसे मुख्य बिंदु निम्न प्रकार है। किसी धातु के द्वारा विकिरण ऊर्जा का अवशोषण, ये तो हम सब जानते हैं, इलेक्ट्रॉन जब एक कक्ष से दूसरे में आता है तो अवशोषण करता है और दूसरे से यानी उच्च से निम्न में आता है तो क्या करता है, उत्सर्जन करता है। जब ऊर्जा करता है तो क्लासिकल फिजिक्स के अनुसार यह सतत माना जाता है। सतत का मीनिंग मैंने बताया हुआ है, जहां पर एकदम मिक्सिंग होता है, किसी को सेपरेट करना पॉसिबल नहीं होता है। ऊर्जा का अवशोषण अथवा उत्सर्जन निश्चित ऊर्जा के पैकेट्स के रूप में होता है, यानी कण के रूप में होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, फोटोन या फिर क्वांटा कहते हैं। राइट, बात समझ में आ गई है तो फटाफट उतारेंगे। ये बात क्लियर हुई ना कि प्लांक ने क्या कहा। प्लांक ने कहा कि कण है और कण जो है वो कणों के रूप में ऊर्जा का उत्सर्जन भी होता है, अवशोषण भी होता है। वो जो ऊर्जा है जिसका वो अवशोषण और उत्सर्जन कर रही हैं, उन्हें क्या कहा जाता है, क्वांटा या फोटोन कहा जाता है, क्योंकि वो कणों के रूप में कार्य कर रही है। राइट, तो जैसे ही उसने इस चीज को बताया तो उन्होंने कहा कि प्लांक ने कहा कि कोई भी कण जब गति कर रहा है तो उस दौरान उसके ऊपर एक क्या करता है, अपने अपन यूं कह दें कि अपने पास कोई भी कण है तो अपन कहते हैं कि प्लांक ने कहा कि ये जो इलेक्ट्रॉन है जब चल रहा है तो वहां पर तरंग भी चल रही है, तरंग के रूप में भी है और वो कण के रूप में भी है। तो वो कण क्या हुआ आपका, फोटोन हुआ। क्या हुआ बच्चों, फोटोन हुआ। और फोटोन की जब आप बात करते हैं तो फोटोन में जो ऊर्जा होती है वो ऊर्जा उन्होंने बताई किसके बराबर, एच म्यू के बराबर। एच म्यू यानी कि जो भी ऊर्जा है, कोई भी ऊर्जा की यदि आप बात करते हैं तो वो किसके बराबर चलती है, वो ऊर्जा क्या होती है, उसमें एक ऊर्जा का पैकेट निहित होता है और वो होता है क्या, एच म्यू के बराबर। बात समझ में आई? तो प्लांक ने इस प्रकार रिसर्च करके कुछ महत्वपूर्ण बिंदु भी बताए जिसके ऊपर उन्होंने गणितीय रूप दिया। वो गणितीय रूप क्या है, आपको कुछ इस प्रकार दिखाई दे रहा है कि गणितीय रूप जो है आपका इस प्रकार है। उन्होंने कहा एक क्वांटा की ऊर्जा ई, अभी मैंने बताया एच म्यू के बराबर होती है, म्यू जो है वो आवर्ती है, क्वांटा जो है उसकी ऊर्जा एच म्यू के बराबर होती है। और आप सबको मैं पीछे बता कर आई हूँ कि एच म्यू जो होता है उसमें अपन म्यू के बराबर क्या लिख सकते हैं बेटा, सी अपॉन लैम्डा लिख सकते हैं, यानी एच गुणा सी अपॉन लैम्डा। यस और नो, बात समझ में आ गई। एच क्या है राजा बच्चों? प्लांक नियतांक, स्थिरांक नहीं बोलेंगे क्योंकि इसकी वैल्यू जो है वो फिक्स है। प्रकाश का वेग तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड, लैम्डा तरंग दैर्ध्य है और म्यू जो है इसे आप v या फिर इस तरह भी नोट कर सकते हैं। क्लियर? जल्दी से फटाफट उतारेंगे बिना टाइम को कंज्यूम किए। डन जी डन, ओके। चलते हैं आगे, अब बढ़ते हैं। किसी वस्तु द्वारा उत्सर्जित मात्रा क्वांटा के रूप में होती है जिसका मान जो है वो क्या होता है, H mu, two H mu, three H mu एक सरल गुणज के रूप में होता है। चलते हैं आगे, अब आता है अपना अगला टॉपिक जो है वो है क्या आपका प्रकाश विद्युत प्रभाव। क्या है? प्लांक ने बताया ये, ये घटना जो प्रकाश की उन्होंने बताई, ये प्लांक ने बताया। ये उन्होंने क्या कहा? उन्होंने कहा कि जब कोई इलेक्ट्रॉन गति करता है तो ऊर्जा का अवशोषण उत्सर्जन होता है, it's a normal thing. तो वो ऊर्जा का पैकेट क्वांटा होता है। तो अगर वो ऊर्जा का अवशोषण या उत्सर्जन कर रहा है तो वो कब करेगा, ऐसा कब होगा? किसी धातु की प्लेट पर प्रकाश डालें तो वहां पर होगा, कैसे होगा? तो प्लांक ने कहा don't worry, एक प्रयोग करते हैं और प्रयोग करके बताएंगे कि ये क्या कहना चाहता है। उसने प्रयोग किया और उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि एक धातु की प्लेट लो, प्रकाश विद्युत प्रभाव को समझाया उन्होंने बिल्कुल क्लियरली। तो वो समझाते हुए उन्होंने कहा, वो बिंदु हम बाद में पढ़ेंगे लेकिन पहले मैं जो समझा रही हूँ ध्यान से सुनना, ये प्रश्न क्वेश्चन आता है। उन्होंने कहा कि जब कोई भी धातु है, उसकी प्लेट है, उस पर प्रकाश की किरण आप डालते हैं तो जैसे ही डालते हो तो वहां से किरणें क्या होती है, वहां से इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन शुरू हो जाता है। तो वो जो प्रकाश की किरण आई तो उसमें जो कण थे वो फोटोन थे, ऊर्जा के पैकेट्स थे। उन्होंने वो ऊर्जा उस धातु की प्लेट में उपस्थित इलेक्ट्रॉन को दी। इलेक्ट्रॉन क्या हुआ, एक्टिव हुआ और तुरंत वहां से अपना जगह छोड़कर निकल गया। कहते हैं ज्यादा जोश में जो लोग होते हैं ना वो होश खो बैठते हैं और अपनी जगह को छोड़ देते हैं। ऐसा कभी नहीं करना चाहिए, जोश में होश कभी नहीं खोना चाहिए। तो इसलिए इलेक्ट्रॉन बेचारा खो दिया और ये प्रभाव बन गया क्या, प्रकाश विद्युत प्रभाव, राइट। तो प्रकाश विद्युत प्रभाव की खोज जो है वो किसने की थी? सबसे पहले हेनरी ने की थी। और उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा कि जब किसी धातु की सतह पर विद्युत चुंबकीय विकिरणें गिरती है, विद्युत चुंबकीय विकिरणें आप सब जानते हैं, पराबैंगनी किरणें, दृश्य किरणें, और उनकी सतह पर इलेक्ट्रॉन निकलने लगते हैं, इस घटना को प्रकाश विद्युत प्रभाव कहा जाता है।
प्रकाश इलेक्ट्रॉन भी कह सकते हैं क्योंकि इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन होता है। दृश्य प्रकाश का उपयोग केवल क्षारीय धातु पर ही होता है। क्षारीय धातु ज़्यादा सक्रिय होती है बेटा, इसलिए आप यदि पर को गर्म करेंगे या फिर उन पर कोई प्रकाश डालेंगे तो वो जल्दी से जल्दी एक्टिवेट हो जाएंगी और अपने में से इलेक्ट्रॉन डोनेट करना शुरू कर देती है। तो क्षारीय धातुओं में सबसे ज़्यादा गुण पाया जाता है क्योंकि वो सबसे ज़्यादा सक्रिय प्रवृत्ति की होती है। जबकि एक्स किरण का जब उपयोग किया जाता है तो वो सभी धातुएं प्रकाश विद्युत प्रभाव दिखाती हैं। क्लियर? डन। चलते हैं आगे। अब आपके सामने स्क्रीन पर एक डायग्राम नजर आ रहा है जिसमें कह रहा है कि फोटोन युक्त कोई एनर्जी युक्त प्रकाश की किरण आती है और आकर के क्या कर जाती है, आकर के इलेक्ट्रॉन को उत्सर्जित कर देती है। और जब इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित करता है तो वो तुरंत होता है, जैसे ही गिरी तुरंत। अब यहाँ पर कुछ फैक्ट है, कुछ क्वेश्चंस आए, जैसे कहा कि यदि प्रकाश की किरण आ रही है और इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो रहा है तो इस बीच कोई समय लगता है क्या? आई, गिरी, बैठी, चाय पानी पिया, फिर जाती है क्या? कहा नहीं, तुरंत। तो कैसे बताया? उसके बाद कहा कि जो ऊर्जा होती है वो तो उन्होंने पहले ही बता दिया, वो तो एच म्यू के बराबर होनी चाहिए। क्या इससे कम हुई तो या इससे ज्यादा हुई तो? रुको, धैर्य रखो, सब बताएंगे, सब बताएंगे। ये क्वेश्चन उठाए गए जैसे हम पढ़ते वक्त, इसीलिए तो हम टीचर्स कहते हैं कि जब हम पढ़ा रहे हैं तो आपके माइंड में क्वेश्चन आना चाहिए। क्वेश्चन आया इसका मतलब आपको समझ में आ रहा है, राइट। तो क्वेश्चन आया ना प्रकाश विद्युत प्रभाव, तो ठीक है कि प्लेट के ऊपर आपने किसी धातु की प्लेट पर प्रकाश डाला, इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो गया, क्या तुरंत हुआ या रुक कर हुआ? अगर हुआ तो क्या वो तुरंत निकल के चला गया या ऊर्जा दी आपने तो वो ऊर्जा आप तो एच म्यू बता रहे हैं, अगर हम इसे ज़्यादा दे देते तो, कम दे देता हूँ तो क्या होगा? तो इन सब के क्वेश्चन जो है उन्होंने दिए आंसर। किसने? प्लांक ने। क्या कहा देखो, उन्होंने कहा कुछ समक्ष उन्होंने इसके उदाहरण रखे। उन्होंने कहा कि धातु की सतह से प्रकाश पुंज से टकराता है तो इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होने लगते हैं और इस बीच समय अंतराल बिल्कुल भी नहीं होता है। जैसे ही गिरी तुरंत गया, फिर गिरी फिर इलेक्ट्रॉन गया, फिर गिरा फिर इलेक्ट्रॉन गया, रुकते नहीं है। और इलेक्ट्रॉन की संख्या प्रकाश की तीव्रता के समानुपाती होती है। तीव्रता जितनी ज्यादा तेजी से आई उतनी तेजी से वो निकलेगा। अगर आप धीरे धीरे तो वहां पर जितना जितनी तीव्रता होगी उतनी उतना ही कार्य किया जाएगा। फिर आगे आता है कि कहा कि जब ऊर्जा आपने दी है क्या वही ऊर्जा चाहिए, अगर उससे कम ज्यादा हो गई तो उन्होंने कहा वो जो ऊर्जा हमने बताई है वो दहली आवृत्ति की ऊर्जा है, अगर वहां तक है, अगर आपने जो ऊर्जा दी है अगर दहली आवृत्ति के बराबर है तब तो इलेक्ट्रॉन रिलीज होगा धातु की प्लेट से। अगर ऐसा नहीं है तो अपन देखेंगे कि वहां पर अपन देखते हैं कि एच म्यू के बराबर यदि एनर्जी नहीं है, उससे कम है, तो आपका इलेक्ट्रॉन सतह से नहीं जाएगा। वहीं पर यदि क्या हो, अगर उससे ज्यादा है तो वो दहली ऊर्जा लेकर इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित हो जाएगा और बाकी जो ऊर्जा शेष रही है वो गतिज ऊर्जा के बराबर हो जाता है। बात समझ में आ गई होगी, क्लियर। उसके बाद ये कहता है कि दहली आवृत्ति के नीचे की आवृत्ति प्रकाश प्रभाव उत्पन्न नहीं कर सकती। अभी बताया ना कि एच म्यू के बराबर यदि नहीं है तो वहां पर इलेक्ट्रॉन का उत्सर्जन भी संभव नहीं है। लास्ट में ये कहता है कि आवृत्ति को बढ़ाते हैं तो उत्सर्जित इलेक्ट्रॉनों की गतिज ऊर्जा बढ़ती है, यानी ये दहली ऊर्जा से ज्यादा ऊर्जा होगी, दहली ऊर्जा से ज्यादा ऊर्जा होगी, यानी अधिकतम ऊर्जा जो है वो गतिज ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट हो जाती है और इलेक्ट्रॉन ज्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं। वहीं पर उत्पन्न प्रकाश विद्युत प्रभाव की विकिरण की तीव्रता पर निर्भर करता है। उत्पन्न प्रकाश कि आप कितना तेजी से इलेक्ट्रॉन दे रहे हैं, फ्रिक्वेंसी नहीं बेटा, तेजी यानी रफ्तार कितनी है, तो ज्यादा शाइनिंग आएगी, फटाफट इलेक्ट्रॉन निकलते चले जाएंगे, क्योंकि वो जो एनर्जी या ऊर्जा आप दे रहे हैं वो दहली आवृत्ति के बराबर है। वह निश्चित न्यूनतम आवृत्ति जो इलेक्ट्रॉन को सतह से निकालने के लिए आवश्यक हो, दहली आवृत्ति कहलाती है। दहली आवृत्ति का परिभाषा समझ में आई? रह गया था ना, मैंने बताया नहीं, आप सोचेंगे मैम दहली आवृत्ति क्या होती है। वह निश्चित न्यूनतम आवृत्ति जो क्या होती है बेटा, क्या करते हैं अपन, किसी भी धातु की प्लेट से इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए संभव होती है। तो इस प्रकार आपका प्रकाश विद्युत प्रभाव का कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हो गया होगा, अच्छे से आपको ये बात समझ में आ गई होगी, हाँ या ना? जल्दी से कमेंट में बताओ फटाफट, जल्दी से जल्दी, और लाइक कर दो। बच्चों आज जो हमने पढ़ा है वो टॉपिक जो है बहुत इंपॉर्टेंट है, इसीलिए इतना डिस्क्राइब करके मैंने पढ़ाया है। अब प्रकाश विद्युत प्रभाव की घटना तक क्लियर हो गया है, उसके बाद अब हम जो है वो बोहर का जो परमाणु मॉडल है उसके कुछ मुख्य बिंदु हैं, उनके बारे में अगले में डिस्कस करेंगे। साथ में जो ऊर्जाएं होती है वो ऊर्जा कितनी होती है किसी भी कण के पास, उनमें अंतर कितना होता है, इसका गणितीय रूप हम अगली कक्षा में डिस्कस करेंगे। तब तक आपको जो मैंने आज पढ़ाया है वो पढ़ना है, नोट्स बनाने हैं। ओके बच्चों, हम केमिस्ट्री में अपना कौन सा चैप्टर, सेकंड चैप्टर पढ़ने जा रहे हैं। अपन ने उसके कुछ टॉपिक्स पढ़ लिए हैं और कुछ टॉपिक आज डिस्कस करेंगे, तो फटाफट, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, जल्दी से क्लास को जितना हो सके बेटा शेयर करो, राइट, फटाफट फटाफट फटाफट। और कुछ क्वेश्चंस जो आपने पूछे हैं उनके आंसर्स भी मैं अभी करूंगी। उससे पहले आप फटाफट सभी बच्चे जुड़ जाएं ताकि जिसने भी वो क्वेश्चन पूछा है उसको उसका आंसर मिल जाए। जरूरी है ना। आप सोचते होंगे कि मैम कमेंट नहीं देख रहे हैं, मैं देखती हूँ बेटा, कमेंट हम देख रहे हैं, हम उनके आंसर्स भी आपको बता रहे हैं, है ना। लेकिन कहते हैं ना, वही मैं आपको सिखा रही हूँ जो मैं खुद कर रही हूँ, कि जब हम पढ़ रहे होते हैं तो फोकस केवल स्टडी पर हो, क्योंकि बाद में तो हम चीज़ों को पढ़ ही रहे हैं ना, हम देख रहे हैं, हमें पता है कि बच्चों को कहाँ डाउट है, राइट। तो बेटा जल्दी से जल्दी शेयर करो, फटाफट लाइक कर दो, जल्दी जल्दी जल्दी, और लास्ट तक मेरे साथ बने रहना क्योंकि आज का टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। साथ में हम जो पढ़ेंगे उसके क्वेश्चन आंसर भी आज हम करेंगे, ओके। तो हमने पीछे क्या पढ़ा हुआ है उसका क्विक रिवीजन लेते हुए आगे बढ़ते हैं। बेटा हमने पीछे परमाणु परमाणु की संरचनाएं क्या होती है, जैसे उसमें उपस्थित अपरमाणविक कण इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के बारे में रिसर्च किया, पढ़ा। उसके बाद उनकी खोज किसने की थी, वैज्ञानिकों ने, उनके नाम देखे, साथ ही प्रयोग करके क्या रिजल्ट मिला, क्या कमियां रही, उन पर भी डिस्कस किया, राइट। उसके बाद में जहां से क्वेश्चन आता है वो है आपका सम परमाणु क्रमांक, परमाणु भार, और क्या परमाणु भार को द्रव्यमान संख्या भी कहते हैं, सम इलेक्ट्रॉनिक, सम न्यूट्रॉनिक, समस्थानिक, समभारिक, राइट। मैंने कोशिश की थी कि जितना हम शॉर्ट में कर सकें, लेकिन जो चीज एग्जाम में आनी है उसको वैसे ही पढ़ा जाए, राइट। एक बच्चे ने पूछा था कि परमाणु क्रमांक जो है उसे जेड से ही रिप्रेजेंट क्यों करते हैं, क्यों करते हैं भाई जेड से ही क्यों नहीं करते, ए से बी से क्यों नहीं करते हैं? तो एक जर्मन शब्द परमाणु क्रमांक के बारे में वैज्ञानिक ने बताया था कि ये जर्मन शब्द से लिया गया है जो था जहल, जेड ए एच एल, जहल, वहां से लिया गया था, जिसका अर्थ होती है गिनती, संख्या। इसीलिए किसी परमाणु की संख्या को हम क्या कहते हैं, परमाणु संख्या, और इसे हम किससे रिप्रेजेंट करते हैं, जेड से। ओके, आंसर मिल गया। चलो जी चलो आगे चलते हैं। अब अब अपन देखते हैं सेकंड बात। कई बच्चे कह रहे हैं कि कंटिन्यू क्लास हो रही है, बस आप ही ज्वाइन नहीं कर पा रहे हैं। कंटिन्यू क्लास आपको मिल रही है तो जल्दी से जल्दी ज़्यादा शेयर किया करो ताकि सबके पास ये क्लास पहुंच सके। ओके, और एक बात सबसे इंपॉर्टेंट, लास्ट तक मेरे साथ जुड़े रहा करो, तभी जाके चीजें समझ में आएगी, तभी क्लियर होगा कि टॉपिक क्या है। ठीक है, तो बाकी समझ में आ गया। परमाणु क्रमांक, परमाणु भार हो गया, समस्थानिक सम समस्थानिक, समभारिक, सम न्यूट्रॉनिक, सम इलेक्ट्रॉनिक, ये सब हमने पढ़ लिया था। उसके बाद हमने बोहर मॉडल को पढ़ा था, जहां से उसने शुरुआत की। उसके बाद में इसका सेकंड पार्ट है जो आज हम पढ़ेंगे। उसने शुरुआत की थी, उसने कहा कि कोई भी कण है, रदरफोर्ड की जो कमियां हैं उसने उससे शुरुआत की, कमियों को दूर करते हुए अभिग्रहित लिखे। उसके बाद में उसके साथ मैक्सवेल जुड़ा, प्लांक जुड़ा, और प्लांक जुड़ने के बाद में प्लांक ने प्रकाश विद्युत प्रभाव की घटना को समझाया। वही बात खत्म नहीं होती है। प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या होता है ये हमने देखा, लेकिन उसकी व्याख्या क्या है वो हम आज डिस्कस करेंगे। यानी आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम पढ़ेंगे प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या। बोहर ने जो मॉडल दिया था, उसकी जो उपलब्धियां हैं, उसने जो भी बातें कही थी, वो कौन से तथ्य थे जो अपने सामने रखे वो पढ़ेंगे। उसकी कमियां रही वो भी हम पढ़ेंगे। उसके बाद उन कमियों को दूर करते हुए हम बढ़ेंगे आगे हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम पर। स्पेक्ट्रम क्या होता है वो देखेंगे, किस तरह से बनाया जाता है, साथ ही इससे आने वाले क्वेश्चन कौन से हैं वो हम आज सब डिस्कस करेंगे। तो बच्चों लास्ट तक क्लास रहना, जुड़े रहना, ताकि आपको टॉपिक समझ में आ जाए। ओके, मैंने कोशिश की है कि बहुत अच्छे से क्लियर हो जाए, लेकिन उसके लिए आपका साथ जरूरी है। क्लियर? तो चलते हैं, शुरू करते हैं अपन आज का टॉपिक। अपना टॉपिक क्या है? प्रकाश विद्युत प्रभाव की क्या व्याख्या। बेटा प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या क्या है? आप सबको पता है कि प्रकाश विद्युत प्रभाव क्या होता है। जब भी किसी धातु की प्लेट पर कोई भी प्रकाश की किरण आपतित होती है तो वहां से क्या हो जाता है, इलेक्ट्रॉनों का उत्सर्जन होना शुरू हो जाता है। क्लियर? इलेक्ट्रॉनों का जब उत्सर्जन होता है तो वहां पर क्या वो तुरंत हो जाता है? क्या अगर ज्यादा ऊर्जा दी गई तो क्या होता है, वो जो बची हुई ऊर्जा किसमें कन्वर्ट होती है, वो सब भी समझाया गया था। वो क्या था, जरा एक बार गौर करते हैं, नजर डालते हैं उन तथ्यों पर। सबसे पहले देखेंगे आइंस्टीन प्लांक के क्वांटम सिद्धांत का उपयोग करके फोटो इलेक्ट्रिक प्रभाव के विभिन्न बिंदुओं की व्याख्या करने में सक्षम हुए। फोटो इलेक्ट्रिक यानी प्रकाश विद्युत प्रभाव की व्याख्या। जैसे पहला बिंदु था, फोटो इलेक्ट्रॉन केवल तभी उत्सर्जित होते हैं जब आपतित प्रकाश एक निश्चित न्यूनतम आवृत्ति, जिसे हम दहली आवृत्ति कहते हैं, वह वह न्यूनतम आवृत्ति जिसको यदि किसी भी प्रकाश में यदि वो मौजूद है और वही उसी ऊर्जा के साथ वो किसी धातु की प्लेट पर आपतित हुई है, तो वहां से जब वो निकलती है, जैसे ये धातु की प्लेट है और यहाँ पर कोई प्रकाश की किरण आ रही है, तो इसकी ऊर्जा न्यूनतम इतनी हो कि यहाँ से इलेक्ट्रॉन रिमूव हो सके, तो वो ऊर्जा किसके बराबर होनी चाहिए? उन्होंने कहा दहली आवृत्ति के बराबर होनी चाहिए, जिसे इन्होंने मानक माना और लिखा म्यू नोट। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। अगर आपतित प्रकाश की आवृत्ति v, जिसे थ्रेशोल्ड आवृत्ति V नोट से अधिक है, यानी ये जो प्रकाश आ रहा है बेटा, इसकी एनर्जी h mu है, लेकिन इलेक्ट्रॉन को केवल h mu नोड ही चाहिए, राइट? क्यों? क्योंकि वो दहली ऊर्जा है, इतनी ही चाहिए। तो बताओ भाई, शेष तो रह गई ना, इसमें से इसको घटाना पड़ेगा। जो शेष बची वो किस रूप में बदल जाती है बेटे? वो बदल जाती है गतिज ऊर्जा के रूप में। गतिज ऊर्जा में वो बदल जाती है। बात समझ में आ गई होगी। चलते हैं आगे, अगला पॉइंट देखते हैं कि प्रकाश की तीव्रता बढ़ने पर अधिक इलेक्ट्रॉन उत्सर्जित होते हैं। तीव्रता, जैसे मैं चल रही हूँ, तेजी से चल रही हूँ, है ना, तो तीव्रता बढ़ रही है, यानी कि अगर मैं तेज चलूंगी तो पीछे मेरे पीछे आने वाले भी और तेजी से चलेंगे, राइट? यानी कि एक समय में अधिक दूरी को तय करेंगे हम। लेकिन फ्रीक्वेंसी एक बिंदु से बार बार गुजरना वो नहीं है यहाँ पर, यानी आवृत्ति पर निर्भर नहीं करता है, वो तीव्रता पर निर्भर करता है, संख्या बढ़ जाती है। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। लेकिन इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा में कोई परिवर्तन ऐसा नहीं है कि ज्यादा एक्साइटेड हो जाएंगे, जो ऊर्जा चाहिए उतनी ही लेकर आएंगे, राइट? इसे ऐसे समझ सकते हैं कि अपन यदि कोई मॉलिक्यूल लेते हैं, उसकी एनर्जी जो है वो ई है, ठीक है, लेकिन ई एनर्जी वाले 10 हैं, 10 ऐसे मॉलिक्यूल्स हैं। अगर आपने 10 में से 5 मॉलिक्यूल निकाले और फिर आपने बढ़ा दी रफ्तार, वो मतलब कि अणुओं को निकालने की, तो वो 10 के 10 निकल गए। अब पहले कितने निकल रहे थे? 5। अब तीव्रता बढ़ाई तो 10 के 10 निकल गए, राइट? तो ऊर्जा तो ई ही रही, लेकिन संख्या में क्या हो गया? परिवर्तन हो गया। तो इसे कहा गया कि आपकी जो ऊर्जा है उसमें कोई परिवर्तन नहीं, तीव्रता में परिवर्तन होता है, इलेक्ट्रॉन के संख्या में परिवर्तन होता है, जिसे इन्होंने एक सूत्र के द्वारा प्रदर्शित किया और कहा कि दहली आवृत्ति जो है वो अधिकतम आवृत्ति से घटाने पर जो शेष बची ऊर्जा है वो किस रूप में आती है? गतिज ऊर्जा के रूप में आती है। किस रूप में बेटा? गतिज ऊर्जा के रूप में, जिसका फॉर्मूला होता है एक बटा दो एम we square. Clear? बात समझ में आ गई होगी, सभी बच्चों को आ गई। चलते हैं आगे। अब अपन देखते हैं अपना प्रकाश विद्युत प्रभाव जैसे ही खत्म हुआ तो बोहर ने अपने मॉडल के बारे में बताकर उसे लास्ट पड़ाव की ओर ले जाना शुरू कर दिया। यानी बोहर मॉडल क्या था वो तो हम पीछे पढ़कर आए ही हैं, वो तथ्य कौन से हैं एक बार देख लेते हैं, उसके बाद में उसकी कमियां और उपलब्धियां भी चेक कर लेंगे, राइट। तो फटाफट देखते हैं। पहला, सबसे पहले क्या बता रहा है कि नील्स बोर ने प्लांक के क्वांटम सिद्धांत के आधार पर परमाणु का एक नया मॉडल प्रस्तुत किया। इसमें कोई शक नहीं है क्योंकि प्लांक उसके साथ जुड़ा था तभी तो उसने कण और तरंग दोनों की व्याख्या की, वरना वो नहीं कर सकता था। अगर मैक्सवेल नहीं आता तो प्रकाश विद्युत चुंबकीय तरंगें होती है ये कभी मालूम ही नहीं चलता, राइट, क्योंकि ये रिसर्च उन वैज्ञानिकों ने ही किया था। तो सबसे पहले कह रहा है बोर की परमाणु गोलाकार आकार का होता है जिसका आकार क्रम 10 की घात माइनस दस मीटर। ये परमाणु की त्रिज्या है बेटे, किसकी त्रिज्या है? परमाणु त्रिज्या। क्या है राजा? परमाणु त्रिज्या है। सेकंड, संपूर्ण द्रव्यमान केंद्र में केंद्रित होता है जिसे नाभिक कहा जाता है, जिसकी त्रिज्या 10 की घात माइनस पंद्रह मीटर होती है। ये 10 की घात माइनस दस मीटर है परमाणु की त्रिज्या और नाभिक। क्वेश्चन आता है, परमाणु की त्रिज्या होती है 10 की घात माइनस दस मीटर, 10 की घात माइनस पंद्रह मीटर, 10 की घात माइनस बीस मीटर और इनमें से कोई नहीं। परमाणु की त्रिज्या 10 की घात माइनस दस, नाभिक की त्रिज्या 10 की घात माइनस पंद्रह। छोटा है ना नाभिक, तो त्रिज्या भी कम है, राइट। चलें आगे। ओके जी ओके। आप देखो अगला पॉइंट कह रहा है कि इलेक्ट्रॉन नाभिक के चारों ओर बेशक चक्कर लगाते पर सीमित वर्ताकार पथ में, याद है मैंने बताया था, रदरफोर्ड ने कहा था कि बताओ भाई कौन से, किसने, रदरफोर्ड ने कहा था कि कोई भी कक्ष में इलेक्ट्रॉन चक्कर तो लगाता है, लेकिन बोहर ने पूछा कौन से कक्ष में, क्या उसकी ऊर्जा निश्चित है या नहीं, तो कहा बोहर ने ही बताया कि हाँ है, उसको एक न्यूनतम ऊर्जा चाहिए, कितनी, N H upon two pi के बराबर चाहिए, राइट। एक अनुमानित पथों में अपनी क्रांति के दौरान ऊर्जा उत्सर्जित नहीं करता है। ये भी तो कहा था बोहर ने कि रदरफोर्ड कहता है कि इलेक्ट्रॉन जब चलते हैं तो ऊर्जा उत्सर्जित करते हैं और एक समय में नाभिक में गिर जाते हैं। नो, एक कक्ष से दूसरे कक्ष में जब जाते हैं तब ऊर्जा का उत्सर्जन है होता है, राइट। उन्हीं कक्षाओं में अनुमानित उसकी कोणीय संवेग एम वी आर कितना गुणज होता है? N H upon two pi के। एम वी आर जहां एन क्या है? कक्षकों की संख्या, वन टू थ्री फोर, कुछ भी हो सकता है, कितने भी हो सकते हैं। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। अब तो आवाज सुनाई दे रही है ना? कई बच्चे कहते हैं मैम आप बहुत धीरे बोलते हो। अरे नहीं भाई, तुम कानों को खुला रखो राजा, तभी आवाज आएगी। हम बहुत तेज बोल रहे हैं, राइट? फटाफट ध्यान लगा के सुनो। अगला कह रहे हैं जब इलेक्ट्रॉन ऊर्जा को अवशोषित करता है तो वह ऊंची कक्षा में चला जाता है, वहीं वह उत्सर्जित करता है तो वह अभिधारणा स्पेक्ट्रम की व्याख्या करती है। बच्चों कैसे? देखो ये आपके कक्ष हैं जिसमें ये N1, ये N2 और ये N3 है। ऊर्जा कक्षक हो गए। यहां पर बेटा इलेक्ट्रॉन है, अगर इलेक्ट्रॉन यहाँ है, यहां से यहाँ है, यहाँ आ गया इलेक्ट्रॉन। अब तो ये इस समय तो क्या कर रहा है, ऊर्जा का अवशोषण कर रहा है। क्या कर रहा है बेटा? अवशोषण कर रहा है। वहीं पर यदि यही इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, यहां से यहां आ रहा है, तो क्या हो रहा है, ऊर्जा का उत्सर्जन हो रहा है। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। डन। यहां तक टॉपिक क्लियर हो गया है। यानी बोहर ने जो कुछ भी अवधारणाएं प्रस्तुत की हैं वो उसने जस्टिफाई कर दी, लेकिन कुछ बातें हैं जो वो नहीं बता पाया था, वो हम आगे डिस्कस करेंगे, वो उसकी सीमाएं होंगी। अब कुछ उपलब्धियों के बारे में बात कर लेते हैं कि बोहर की उपलब्धियां कौन सी है। पहली, बोहर ने परमाणु की स्थिरता को समझाया। बिल्कुल बेशक कोई इसमें डाउट नहीं है कि उन्होंने स्थिरता को बताया। उसने कहा ना कि अगर इलेक्ट्रॉन नाभिक में गिर जाएगा तो फिर तो वह अस्थायी हो गया, लेकिन ऐसा नहीं है, वो तो एक कक्ष से दूसरे कक्ष में जाता है तब ऊर्जा अवशोषण या उत्सर्जन करता है, तो वो क्या है, वो स्थायी है। सही बात है, बिल्कुल तथ्य क्लियर है। बोहर ने कहा कि हाइड्रोजन परमाणु और एक इलेक्ट्रॉन प्रजाति के इलेक्ट्रॉन की ऊर्जा की गणना करने में भी सक्षम रहा। कहा ना कि एक इलेक्ट्रॉन जिसके पास होता है तो एक कक्ष से दूसरे कक्ष में जा रहा है, कक्षकों में चक्कर लगा रहा है, तो इसकी व्याख्या वो कर सका। उसने स्पेक्ट्रम के बारे में बताया, लेकिन पूरी तरह से क्लियर नहीं कर पाया था। हाइड्रोजन परमाणु के परमाणु स्पेक्ट्रम की भी व्याख्या उसने की थी। किसने? बोहर ने। राइट, चलते हैं आगे। उसके बाद कुछ सीमाएं हैं जिसके बारे में अपन बात कर लें जरा सी। क्या सीमाएं हैं भाई?
एक से अधिक इलेक्ट्रॉन आ जाए तो क्या होगा? उसने तो एक ही इलेक्ट्रॉन की बात की, केवल हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम को ही समझा पाया, वो हम आगे बताएंगे। लेकिन अगर एक से ज्यादा इलेक्ट्रॉन हो तो बोहर को कहा बताओ फिर, फिर स्पेक्ट्रम क्या है? तो बेचारा चुप हो गया कि मैंने इस पर रिसर्च ही नहीं किया आगे। तो खुश हो गया कि एक इलेक्ट्रॉन आ रहा तो सबका ऐसा ही आएगा, पर सबका ऐसा नहीं आया, तो थोड़ा दुखी हो गया। कोई बात नहीं, दुख की बात नहीं, आगे रिसर्च हो रहा है अभी, प्लांक फिर से रिसर्च मारेगा। चले उसके बाद उसने कहा कि बोहर सिद्धांत वर्णक्रमिकीय रेखाओं की बारीक संरचना की व्याख्या करने में भी विफल रहा। ये तो हमने देखा कि एक प्रकाश की बहुत सारी किरणें जो होती है एक साथ मिलती हैं, अल्ट्रावायलेट है, दृश्य क्षेत्र है, बहुत सारी किरणें हैं, आईआर है, अवरक्त किरणें हैं, इंफ्रारेड है। ये किरणें जब आपस में फैल जाती तो दिखाई क्यों नहीं देती? इनका स्पेक्ट्रम क्या है? ये रंगीन है या रंगीन नहीं है, क्या है क्या? तो कहा, फिर वो चुप हो गया कि हाँ सही बात है, ये भी मैं नहीं समझा पाया, तो इसकी व्याख्या भी हम आगे पढ़ेंगे। ओके, जैसे पूरी तरह से किस चीज को क्लियर नहीं कर पाया था बोहर, तो आगे अपन इस चीज को देखेंगे। उसके बाद कुछ रासायनिक बंधों के निर्माण में अणु बनने की परमाणुओं की क्षमता की व्याख्या करने में भी क्या रहा, विफल रहा। विफल रहा मतलब कैसे? बोहर का सिद्धांत रासायनिक बंध द्वारा निर्मित अणु बनाने की परमाणुओं की क्षमता में भी, परमाणु से अणु कैसे बनता है भाई, ये भी नहीं बता पाया, ये भी वो नहीं समझा पाया। तो उसके लिए भी आगे हम पढ़ेंगे, इन कमियों को हम सबको देखेंगे कि कहां पर क्या सीमा को रिसर्च किया गया, ठीक है। उसके बाद ये हाइजेनबर्ग की अनिश्चितता सिद्धांत को भी नहीं समझा पाया, यानी कोई भी कण गति करता है, उसका वेग है, उसका द्रव्यमान है, क्या एक समय में हम ज्ञात कर सकते हैं? नहीं कर सकते, या कर सकते हैं तो भी बोहर इसके बारे में नहीं समझा पाया। तो ये क्या है, इसके बारे में हाइजेन नामक वैज्ञानिक ने इसको क्लियर बताया था। तो अब सबसे पहले कमी कहाँ आई थी बोहर की? स्पेक्ट्रम पर। तो स्पेक्ट्रम क्या है बच्चों? एक कोई भी किरण है, प्रकाश की किरण आप सबने देखी है, देखी हुई है ना? बिल्कुल देखी हुई है, सबकी देखी हुई है। अगर उसे प्रिज्म में गिराते हैं तो वो तुरंत क्या हो जाती है, फैल जाती है और सात रंगों में विभक्त हो जाती है। तो स्पेक्ट्रम होता क्या है, जरा ध्यान देंगे। परिणामीकरण के लिए सबसे सम्मोहक साक्ष्य स्पेक्ट्रोस्कोपी से मिलता है। स्पेक्ट्रोस्कोपी पता है क्या होती है बेटा? एक ऐसा यंत्र है जिसमें यदि आप किसी पदार्थ को या प्रकाश की किरण को डालते हैं तो वो उन किरणों के बारे में बता देती है कि ये कौन कौन सी किरणों का समूह है।
एक प्रकाश में कौन कौन सी किरणें, या अलग आप कोई भी एक इंडिविजुअल किरण भी ले लें तो भी वह उसको बिखेर कर बता देगा कि इसमें कौन कौन सी तरंगे सम्मिलित है। उसे हम कहते हैं स्पेक्ट्रोमापी। क्लियर? स्पेक्ट्रम शब्द लेटिन शब्द है जिसका अर्थ होता है उपस्थित आवृत्ति या तरंग दैर्ध्य के फलन के रूप में किसी अणु द्वारा प्रेषित या बिखरी हुई तीव्रता के रिकॉर्ड को उसका स्पेक्ट्रम कहा जाता है। जब वो फैल जाती है आवृत्ति और तरंग दैर्ध्य के अनुसार, उसे हम स्पेक्ट्रम कह देते हैं, राइट। ये वैसे तो मैंने पीछे की क्लास में भी आपको स्पेक्ट्रम दिखाया था, आज फिर डिस्कस करेंगे। बहुत सारी किरणें हैं, गामा, एक्स किरणें, पराबैंगनी, दृश्य किरणें, इनमें से केवल दिखती कौन सी है? दृश्य किरणें। यस और नो फटाफट कमेंट में लिखेंगे जल्दी से बच्चों, बातें नहीं करो भाई, जब बातें करने लग गए तो, तो ऐसे नहीं करते, बातें करो, समझो चीजों को क्या कहना चाहता है। यहाँ से क्वेश्चन आते हैं। देखो सामने स्पेक्ट्रम दिखाई दे रहा है, बहुत सारी किरणें, लेकिन बेटा ये सब किरणें एक दूसरे में मिक्स होती जा रही है, हो रही है ना, पता ही नहीं चल रहा है कहाँ ग्रीन खत्म हो रहा है, कहाँ शुरू हो रहा है, कहाँ ऑरेंज खत्म हो रहा है और कहाँ शुरू हो रहा है, नहीं आइडिया चल रहा है, नहीं चल रहा है ना, क्योंकि ऐसे स्पेक्ट्रम जो होते हैं वो सतत होते हैं, कंटिन्यूअस, जो बिना रुके कोई भी ग्राफ नजर आता है। वहीं पर यदि आप किसी प्रकाश की किरण को किसी प्रिज्म पर डालें और उसमें क्या हो, आपके सामने ऐसे ब्लैक वाइट ब्लैक वाइट पट्टियां नजर आए, तो वो होता है असतत। क्या होता है बेटा? असतत, जिसमें चमकीली और काली पट्टियां नजर आती हैं। अब वो चमकीली क्यों और काली क्यों, उसका मैं आगे डिस्कस करूंगी तब पता चलेगा। लेकिन सतत और असतत समझ में आया, इसमें कोई पट्टियां नहीं नजर आ रही है, इसलिए कंटिन्यूअस है, यहाँ रुक रुक के आ रहा है, तो ये क्या है? असतत है। क्लियर? बात समझ में आ गई तो फटाफट उतारेंगे, जल्दी से देखिए आगे चलते हैं। श्वेत प्रकाश दृश्यमान सीमा में किसी तरंग दैर्ध्य की तरंगे शामिल होती है, पता है ये बात तो। श्वेत प्रकाश किसी प्रिज्म से होकर जब गुजरता है तो रंगीन बैंड की एक श्रृंखला दिखाई देती है, इसे स्पेक्ट्रम कहा जाता है। और ये 7.5 की power into ten to the power 14 hertz लाल से 4 गुणा 10 की घात 14 हर्ट्ज तक होता है। हर्ट्ज आवृत्ति के लिए आइए बेटा, और एंगस्ट्रॉम तरंग दैर्ध्य के लिए, लैम्डा तरंग दैर्ध्य के लिए। ओके, बात समझ में आ गई होगी। जल्दी से चलते हैं आगे।
चूंकि एक रंग दूसरे में मिल जाता है तो वहां पर स्पेक्ट्रम क्या हो जाते हैं बेटे, सतत हो जाते हैं। और यदि वो एक दूसरे में नहीं मिलते हैं तो वो हो जाते हैं असतत। क्लियर? यही लिखा गया है, जरा फटाफट उतारेंगे ताकि आपको ये नोट्स बनाने में इजी हो जाए। क्लियर बेटा? चलते हैं आगे। आपके सामने एक त्रिभुज नजर आ रहा है, ये प्रिज्म है, राइट। अब इस प्रिज्म की यदि मैं बात करूं तो प्रिज्म ये कहता है कि यहां पर क्या चल रहा है, क्या होता है कि ये कोई भी आपके पास एक प्रिज्म में आप प्रकाश की किरण क्या करोगे, आपतित करते हो। जब भी आप आपतित करते हो तो उस दौरान क्या होता है कि किरणें यहां से निकल करके सात रंगों में विभक्त हो जाती हैं। क्या हो जाती हैं? सात रंगों में विभक्त हो जाती हैं। हो रही है क्या? देखो आपको दिखाई दे रहा है ना, सात रंगों में विभक्त हो जाती हैं। तो ये जो रंगीन है, ये जो रंग बिखरेंगे उसे हम लोग क्या कहते हैं? यहां पर ये चलना नहीं चाहिए क्या बच्चों? ये मैं रोज सोचती हूँ कि ये क्यों नहीं चल रहे हैं, क्यों नहीं चल रहे हैं, पर नहीं चलते हैं भाई। अब देखो, अब चलेगा, ठीक है। चलो देखें, ये देखो यहां से एक प्रकाश की किरण आई। चलो भाई मेरे बच्चों को देखना है। अच्छा चलता ही नहीं है, अब क्या कर सकते हैं, चल नहीं रहा है, चलो कोई बात नहीं, ठीक है, अपन ने तो वैसे भी देख ही लिया, ठीक है। तो यहाँ पर आपको ये सात रंग दिखाई दे ही दिए हैं कि ये किस तरह से काम कर रहा है। क्लियर? चलो जी चलो, कोई बात नहीं, नहीं चला तो नहीं सही। अपन यहाँ पर रंगीन अपन तो देख ही लिया। ये प्रिज्म पर एक वाइट श्वेत प्रकाश आया और ये क्या हो गई, श्वेत प्रकाश आते ही ये क्या हो गई, सीधी की सीधी सात रंगों में विभक्त हो गई, जिसे हम विबग्योर कहते हैं। तो प्रिज्म का डायग्राम क्लियर हो गया, बात समझ में आ गई। अब अपन देखते हैं कि जब ये सात रंग आए तो स्पेक्ट्रम बना कैसे, के कैसे सात रंग आए, क्लियर। तो चलते हैं, कहा कि सामान्य अवस्था में लौटने के लिए विकिरण उत्सर्जित करने की आवश्यकता होती है, उत्सर्जन अवशोषण किया जाता है इलेक्ट्रॉन के द्वारा, तो हम उसे कहते हैं क्या बेटा, कौन सा स्पेक्ट्रम कहते हैं? उसे हम कहते हैं अवशोषण और उत्सर्जन स्पेक्ट्रम। इसमें अवशोषण और उत्सर्जन स्पेक्ट्रम क्या होता है बेटे, जरा ध्यान दो। मैं यहाँ एक डायग्राम बना रही हूँ, सब बच्चे ध्यान दें। बेटा हमने क्या किया, एक प्रकाश की किरण डाली, किसके ऊपर? एक प्रिज्म के ऊपर डाल दी, ये प्रिज्म है, ठीक। अब इस प्रिज्म पर डाली तो सात रंगें आई, किरणें बिखरी, और हमने इसको एक पर्दे पर लिया तो पर्दे पर हमने देखा कि इस तरह लाइनें बन जाती हैं। ठीक है बेटा, जरा ध्यान देना। जो किरणें आई पर्दे ने सारी अवशोषित तो नहीं की, जो अवशोषित हुई वहां पर तो बन गया ब्लैक पट्टी, और जो उत्सर्जित हो गई वहां बन गई श्वेत या चमकीली पट्टी। यस और नो, बात समझ में आई? तो कहा कि जब किसी भी प्लेट पर या कोई प्रकाश की किरण प्रिज्म पर डाली जाती है तो वहां पर सारी किरणें उत्सर्जित नहीं होती और सारी किरणें अवशोषित भी नहीं होती। कुछ किरणें अवशोषित हो जाती हैं, वहां ब्लैक पट्टी आ जाती है, और कुछ किरणें उत्सर्जित हो जाती हैं तो वहां चमकीली पट्टियां नजर आती हैं। जब चमकीली पट्टियां नजर आ रही है या ये, तो वो सब जो स्पेक्ट्रम बन रहे हैं सारे असतत हैं। वहीं पर यदि आपने पीछे अभी देखा तो वहां पर सब कलर मिक्स हो रहे थे, तो वो हो जाते हैं बेटा क्या, सतत, जबकि ये क्या है सब असतत। क्लियर हो गई बात, समझ में आ गई बात। तो अब देख लेते हैं थोड़ी परिभाषा किनकी बेटे, अपन देख लेते हैं परिभाषा उत्सर्जन और अवशोषण स्पेक्ट्रम की। कहा कि पदार्थ द्वारा उत्सर्जित विकिरणों का स्पेक्ट्रम जिसे ऊर्जा अवशोषित की जाती है, जिन परमाणुओं, अणुओं या आयनों के विकिरण को अवशोषित कर लिया जाता है उन्हें उत्तेजित कहा जाता है या अवशोषण स्पेक्ट्रम कहा जाता है। उत्सर्जन स्पेक्ट्रम किसे कहते हैं? जब किरणें उत्सर्जित होती है। अवशोषण स्पेक्ट्रम किसे कहा जाता है? जिसमें क्या होता है बेटा, जिसमें विकिरणों का अवशोषण होता है। आपने एक नाम सुना होगा कृष्णिका, है ना, ब्लैक बॉडी क्या होती है, कृष्णिका क्या होती है, इसी में से निकल कर आई है कि जब भी कोई पदार्थ सभी किरणों को अवशोषित कर लेता है, या कहें कि ऐसा पिंड जो सभी किरणों को अवशोषित कर लेता है तो वो ब्लैक बॉडी कहलाता है, जिसे कृष्णिका कहा गया। राइट, बात समझ में आ गई तो फटाफट यस मैम लिखेंगे और जल्दी से चलते हैं हम आगे। फटाफट उतारो, फटाफट। ओके जी, ओके। स्पेक्ट्रम समझ में आया? अनेक किरणों का समूह है, स्पेक्ट्रम कहलाता है। स्पेक्ट्रम यदि रेखाओं में विभक्त हो जाता है तो सतत और असतत हो जाता है। सतत कब होता है? जब किरणें बिखरती नहीं है, एक के बाद एक कंटिन्यू चलती है। जब पट्टियां बन जाती है तो असतत हो जाता है। असतत भी कब होता है? जब अवशोषण और उत्सर्जन स्पेक्ट्रम होता है। क्लियर? स्पेक्ट्रम का टॉपिक समझ में आ गया है। तो अब चलते हैं आप अपने अगले टॉपिक पर, जिसका नाम है हाइड्रोजन परमाणु का लाइन यानी रेखीय स्पेक्ट्रम। जैसे असतत होता है ना, वैसे ही ये भी असतत ही है, लेकिन ये लाइन है। तो हाइड्रोजन का स्पेक्ट्रम बताया और बताया कि ये किस प्रकार प्राप्त होता है। बेटा इसके लाइन स्पेक्ट्रम के लिए अलग-अलग वैज्ञानिकों ने रिसर्च किया, जिसमें से पांच वैज्ञानिक आए। सबसे पहले लाइमन, बामर, ब्रैकेट, हुंड और फुंड नामक वैज्ञानिकों ने इस पर रिसर्च किया और अलग-अलग इनके कक्षकों में किरणों के बारे में बताया। तो वो किरणें कौन-कौन सी है उसके बारे में देख लेते हैं थोड़ा सा, और इन्होंने किस तरह बताया उसको देख लेते हैं। इलेक्ट्रिक डिस्चार्ज को कम दबाव के तहत डिस्चार्ज ट्यूब में संलग्न हाइड्रोजन गैस के माध्यम से पारित किया और उत्सर्जित प्रकाश का स्पेक्ट्रोस्कोप द्वारा विश्लेषण किया। तो स्पेक्ट्रम में बड़ी संख्या में रेखाएं होती है जिन्हें विभिन्न श्रृंखलाओं में समूहित किया जाता है। संपूर्ण स्पेक्ट्रम को हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के रूप में जाना जाता है। प्रायोगिक अवलोकन के आधार पर जोहान्स रिडबर्ग ने कहा, सबसे पहले किसने बताया? जॉन्स रिडबर्ग ने कहा कि हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम में रेखाओं की सभी श्रृंखलाओं को निम्नलिखित अभिव्यक्ति द्वारा व्यक्त किया जा सकता है। क्लियर? चलते हैं आगे। ये कहता है रिडबर्ग ने एक वैल्यू प्रस्तुत की जो ये थी वन अपॉन लैम्डा बराबर आर, जिसे रिडबर्ग कांस्टेंट कहते हैं, वन अपॉन एन वन का स्क्वायर बटा एन टू का स्क्वायर। ये क्या है? कक्षकों का, कक्षकों की संख्या। ये सबसे पहले रिडबर्ग ने बताया कि हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम किस तरह बनता है और उसके लिए सूत्र दिया। ये क्वेश्चन को इंपॉर्टेंट लगाओ, सॉरी सूत्र को यहां से न्यूमेरिकल में आगे करवाऊंगी और यहां से एग्जाम में क्वेश्चन कंफर्म आता है। राइट, उतार लिया? जल्दी से उतारो, अगर नहीं उतारा तो फटाफट फटाफट चलते हैं फिर हम आगे।
चले, ये रिडबर्ग कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू कितनी होती है? One zero nine six seven eight. Clear बच्चों, बात समझ आई या नहीं? जल्दी जल्दी बताएंगे, फटाफट बोलेंगे। बोलो जी बोलो। चले, ओके, चलते हैं आगे। आपको स्क्रीन पर डायग्राम दिखा नजर आ रहा है, ये क्या है अभी देखो मैं समझाती हूँ, सब ध्यान से देखेंगे। हाइड्रोजन स्पेक्ट्रम के बारे में बहुत बार पूछा जाता है। सबसे पहले तो ये पता हो, लाइमन, बामर, पाश्चन, ब्रैकेट, फुंड, ठीक है। यहां से ऊर्जा का स्तर बढ़ता जाता है, ठीक, ऊर्जा बढ़ती जाएगी। तो कक्षक N one, N two, N three, N four, N five, N six, N seven और एन अनंत कितने भी कक्षक हो सकते हैं, ठीक। सबसे पहली बात, हमेशा अनंत से कौन से कक्षक में आ रही है? अनंत से प्रथम में आ रही है, तो बताया था लाइमर, तो इसे लाइमन श्रेणी कहा गया। कौन सी श्रेणी? लाइमन श्रेणी। अगर आपको कोई भी कह दे लाइमन श्रेणी के लिए निकालना है तो आपके पास क्या होगा? एन वन से क्या होगा? एन अनंत। एन वन एन टू लिखना है ना, एन टू क्या होगा? N one N, N one का मतलब एक, एन टू का मतलब अनंत। क्लियर? सेकंड, बामर। बामर ने किसके लिए बताया? दो के लिए। दो से तीन चार पांच अनंत तक जा सकता है, कोई से भी क्लास देख सकते हो ना आप, देख सकते हैं। दो से देखो अनंत, दो से सात, दो से छह, दो से पांच, दो से चार, दो से तीन। क्लियर? बात समझ में आई? हाँ या ना? जल्दी बताएंगे, ध्यान दो, अगर नहीं समझ आया ना फिर बता रही हूँ कि ये यूं कह रहे हैं कि आपके एक नंबर कक्ष में आनी चाहिए क्या रेखा, कोई प्रकाश की किरण है वो अनंत से पहले में आनी चाहिए, सात रेखाओं का समूह है। तो कहा कि पहली जो कक्ष में आएगी वो अनंत से हो सकती है, सात से हो सकती है, छह से हो सकती है, पांच से हो सकती है, चार से हो सकती है, तीन से हो सकती है और दो से हो सकती है। तो यहाँ पर एन वन एन टू लिख सकते हैं, यानी कि जो आपके पास वन अपॉन लैम्डा था बराबर आर वन एन वन का square minus one N two का स्क्वायर। हाँ या ना? बात समझ में आ रही है? यस और नो? अरे था ना भाई, पीछे नहीं था, ये रहा एन वन का स्क्वायर, ये रहा, यही तो यहाँ समझाया जा रहा है। क्लियर हो गई बात। तो यहाँ पर एन वन की जगह क्या लिखोगे? एक बट्टा एक का स्क्वायर, माइनस एक बट्टा, अगर दो से आ रही है तो दो का स्क्वायर, अगर यहाँ से दो से यहाँ आ रही है तो दो वन और टू लिखोगे, तीन से आ रही है तो यहाँ तीन लिखोगे, चार से आ रही है चार, कुछ भी लिखा जा सकता है, सो ऑन। देखो लिखा है ना, एन वन की वैल्यू एक रहेगी हमेशा लाइमन के लिए, और दो तीन चार कुछ भी हो सकती है। बामर के लिए दो फिक्स है, तीन चार के बाद में कुछ भी हो सकती है। पाश्चन के लिए तीन है, चार पांच कुछ भी हो सकती है। बात समझ में आई? कई बच्चे बीच बीच में बोलते रहते हैं ना यूं कि हमें समझ नहीं आया, ये नहीं हुआ। बेटा तो ध्यान दो तब समझ में आएगा। आप लोग बीच में बातें करते रहते हैं, बातें मत करो बेटा, मैं बार बार कह रही हूँ, नहीं करोगे तो पक्का समझ में आएगा। और जो बातें करने के लिए आ रहे हैं उन पे ध्यान मत दो, अभी केवल पढ़ाई पे ध्यान दो। मेरी क्लास ऑफ होने के बाद में अपन पांच मिनट जरूर बातें करके जाएंगे, ओके, प्रॉमिस है। लेकिन अभी पढ़ो फटाफट, सब आ जाओ। चले तो इस प्रकार फिर पाश्चन आया तो पाश्चन के लिए पहली श्रेणी क्या होगी, एन वन का मान हमेशा क्या होगा, तीन। इसके लिए एन वन का मान हमेशा क्या होगा, चार। इसके लिए एन वन का मान हमेशा क्या होगा, पांच। इसके लिए एन वन का मान हमेशा क्या होगा, छह। इसके लिए एन वन का मान हमेशा क्या होगा, सात। बात समझ में आ गई होगी। लाइमन, बामर, ब्रैकेट, फुंड और पांच श्रेणियां दी जिसके लिए अपन को अलग अलग बात बताई गई। क्लियर, बात समझ में आ गई। फटाफट इसको उतारेंगे ताकि इससे आने वाला न्यूमेरिकल आप सभी हल कर सकें। ओके जी बेटा, पक्का जी पक्का। फटाफट चलते हैं आगे। पहला क्वेश्चन कह रहा है हाइड्रोजन, पढ़ो जल्दी पढ़ो और बताओ क्या कह रहा है। परमाणु में एक इलेक्ट्रॉन ऊर्जा स्तर N4 से N2 तक संक्रमित होता है, यानी N1, N2, N3, N4। N4 से कहां आ रहा है बेटे? N2 तक। हाँ या ना, जल्दी बताओ, यस और नो। N4 से N2 तक आ रहा है, आ रहा है ना, तो इसका मतलब अब अपन क्या देखेंगे कि अपने पास N4 से आ रहा है, तो N4 के लिए N4 से आ रहा है ना, तो N1 शुरुआत जहां से हुई 4 और N2 कहां रुका, दो पर। क्लियर? ये रहा। अब N1 4, N2 2, value लिख दी, चार का स्क्वायर बताओ आंसर समझ आया या नहीं? फटाफट बताएंगे सभी बच्चे जल्दी से, क्लियर हुआ या नहीं? उतारो, ये क्वेश्चन आएगा एग्जाम में कंफर्म, पर उसके लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा। ध्यान करो भाई, ध्यान करो। बात समझ में आ गई राजा बच्चों? तो फटाफट लाइक कर दें और कमेंट में लिख दें यस मैम। चलते हैं आगे। अब आता है जीनोम प्रभाव। ये क्या आ गया मैडम, ये क्या पढ़ा रही हैं? अरे कुछ नहीं, उन्होंने क्या कहा बोहर ने कि किरणें फैल जाती है, ठीक है। पहली बात तो वो फैलती क्यों है, इसे कहते क्या है उसने नहीं बताया, स्पेक्ट्रम के बारे में नहीं बताया। फिर कहा कि ये फैल जाती है तो किस वजह से फैल रही है, कोई क्षेत्र लग रहा है क्या? क्या हो गया, आंसर नहीं है उसके पास। तो कहा कि ये दो इफेक्ट होते हैं, जीनोम और स्टॉक इफेक्ट, उसकी वजह से किरणें बिखरती है। तो सबसे पहले जीनोम इफेक्ट क्या होता है इसके बारे में बोहर नहीं बता पाया था, अब हम जो वैज्ञानिकों ने रिसर्च किया उसके बाद बताया। वर्ण रेखीय रेखाओं का चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो वो अनेक रेखाओं में विभक्त हो जाती हैं। हुई थी ना रेखाएं तो विभक्त थी, पर किस वजह से थी ये पता नहीं था। किस वजह से थी? जीनोम चुंबकीय क्षेत्र में। वहीं पर दूसरा आता है कौन सा प्रभाव? स्टॉक प्रभाव। ये क्या है? अगर रेखाएं किस क्षेत्र में रखी जाए, विद्युत क्षेत्र में, तो क्या हो जाता है? क्या हो जाता है? रेखाएं बिखर जाती है और उसे हम कहते हैं कौन सा प्रभाव? स्टॉक प्रभाव। एक नंबर का क्वेश्चन पूछते हैं डायरेक्ट, जीनोम और स्टॉक प्रभाव क्या है? जब रेखाएं विद्युत क्षेत्र में रखी हो तो स्टॉक प्रभाव, जब चुंबकीय क्षेत्र में रखी हो तो जीनोम प्रभाव कहा। क्लियर? चलते हैं आगे। अब आते हैं अपने अगले टॉपिक पर, पदार्थ का दोहरा व्यवहार। यानी कि कोई भी पदार्थ है, द्रव्य जो है वो दो कणों की तरह व्यवहार करता है, कण और तरंग। सही है। कण प्लांक ने बताया, वहीं तरंग आइंस्टीन ने बताया और कहा कि कोई भी पदार्थ जो है दो तरह की प्रकृति को प्रदर्शित करता है, कण और तरंग। चलें तो कण और तरंग की प्रकृति को समझाने के लिए कहा कि डी ब्रोगली नामक वैज्ञानिक ने इसके लिए समीकरण प्रस्तुत की, जिसे डी ब्रोगली समीकरण कहते हैं। ये दो नंबर का क्वेश्चन डायरेक्ट आता है, टू मार्क्स।
कंफर्म कंफर्म आता है, कंफर्म आता ही है, इसीलिए मैं कहती हूँ लास्ट तक जुड़े रहो, बीच बीच में क्वेश्चन भी बताए जाएंगे, इसलिए फटाफट देखो क्या कह रहा है। डी ब्रोगली ने प्रस्तुत किया कि किरण की तरह पदार्थ को भी दोहरा व्यवहार होता है, यानी कण जैसे भी व्यवहार करती है और तरंग के जैसे भी। फोटोन की तरह इलेक्ट्रॉन में भी गति के साथ साथ तरंग दैर्ध्य भी होता है। प्रकाश में तरंग प्रकृति है तो इसकी ऊर्जा प्लांक के सिद्धांत द्वारा दी जानी चाहिए। यानी कि प्लांक ने सबसे पहले तरंग और कण के रूप में बताया, तो जिसमें कण की व्याख्या प्लांक ने दी थी और उसने कहा क्या E बराबर एच म्यू होता है। क्लियर? और इसी को यदि हम आइंस्टीन के रूप में, संबंध के रूप में बताना चाहें तो हम क्या बोलेंगे? तो हम बोलेंगे E बराबर एच म्यू, वहीं पर E बराबर एम सी स्क्वायर। समीकरण एक व दो। तरंग और कण की प्रवृत्ति कैसी है वो इसी से अभी निकलेगी। देखो जरा, अगर क्या बाएं पक्ष बराबर हो दाएं भी बराबर, तो हम लिख देंगे M C square is equal to H mu. समीकरण एक व दो से। क्लियर? तो यहां आप लिखेंगे बेटा m गुणा c गुणा c बराबर, बताओ आवृत्ति बराबर क्या होता है? C अपॉन लैम्डा होता है, पीछे बताया था, यस और नो। क्या होती है किसी की आवृत्ति? C अपॉन लैम्डा का अनुपात होता है प्रकाश का वेग और लैम्डा के इक्वल। तो h गुणा c अपॉन लैम्डा, यहां से c को यदि इस तरफ ले जाएं, m गुणा c बराबर h गुणा c अपॉन लैम्डा गुणा c नीचे आ गया, c से c कैंसिल, m गुणा c। प्रकाश के वेग को v से भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, तो h गुणा क्या आ गया, सीधा लैम्डा ही लिख दो ना, गुणा क्यों लिखना है भाई, ठीक है। यस और नो जल्दी बताओ, आ गया। अच्छा बच्चों, द्रव्यमान और वेग, प्रकाश का वेग का गुणा क्या होता है, किसके बराबर होता है? संवेग के। तो हम यहाँ क्या लिख सकते हैं, P बराबर h अपॉन लैम्डा। H क्या है बेटा? प्लांक स्थिरांक या नियतांक? नियतांक, जिसकी वैल्यू क्या होती है, फटाफट लिख के बताओ कमेंट में, जल्दी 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 लिखो फटाफट। यहां तक बात क्लियर हो गई है, है ना। तो अपने पास क्या आया भाई, तो संवेग बराबर होता है क्या, वन अपॉन लैम्डा, एक स्थिरांक है ना। यस और नो, क्लियर हो गई बात। यानी कि जो आपका संवेग है वो तरंग दैर्ध्य के व्युत्क्रमानुपाती होता है। लंबाई जितनी ज्यादा द्रव्यमान उतना और वेग उतना ही कम होता है, संवेग उतना ही कम होता है। यानी कि कोई भी तरंग कण की तरह भी व्यवहार कर सकती है, तरंग की तरह व्यवहार कर सकती है, और संवेग तो कणों का ही होता है, किसी पिंड का ही होता है, तो वो संवेग इनके बीच में संबंध कैसा आया? व्युत्क्रमानुपाती। अर्थात कोई भी कण तरंग की तरह भी व्यवहार कर सकता है और तरंग कण की तरह भी व्यवहार कर सकती है। ये किसने बताया? डी ब्रॉगली ने। क्लियर? ये क्वेश्चन आता है भाई दो नंबर का, डायरेक्ट आपको निकालना आना चाहिए, तो ये आप करेंगे। ओके, अब चलते हैं हम आगे। अच्छा उतारना है, अच्छा उतारो उतारो उतारो, एक सेकंड दे रही हूं बस, जल्दी से उतार लो। उतार लिए, चलो आगे चलते हैं। अब आता है अपना टॉपिक हाइजेनबर्ग की अनिश्चितता का सिद्धांत। ये सिद्धांत क्या है? हाइजेनबर्ग की अनिश्चितता का सिद्धांत क्या है? हाइजेनबर्ग ने कहा कि कोई भी कण है, तरंग है, जब चलती है तो उसका एक समय में उसके वेग का और स्थिति का सही सही निर्धारण नहीं किया जा सकता। यानी एक समय में यदि आप कण का वेग बता रहे हैं तो उसकी स्थिति बदल जा रही है, और उसकी स्थिति बता रहे हैं तो उसका वेग में परिवर्तन, संवेग में परिवर्तन आ रहा है, राइट। तो इसे कहा, हाइजेनबर्ग ने कहा कि एक समय में एक कण की स्थिति और संवेग का सही सही निर्धारण नहीं किया जा सकता, और नाम दिया हाइजेनबर्ग की अनिश्चितता का सिद्धांत। तो क्या कह रहा है सिद्धांत? इसने कहा कि सूक्ष्म कण की सटीक स्थिति और गति को एक साथ मापना संभव नहीं है। यदि स्थिति में अनिश्चितता है तो संवेग में क्या हो जाएगी? स्थिति में अनिश्चितता डेल एक्स और संवेग में अनिश्चितता डेल पी है, तो दोनों को एक साथ मापा जाता है। तो इस सिद्धांत के अनुसार del x dot del P क्या ज्यादा या बराबर होंगे एच अपॉन फोर पाई के। यानी कि अगर आप डेल एक्स और डेल पी का गुणनफल देखें तो उनका मान बराबर होगा एच अपॉन फोर पाई के, या फिर उनका गुणनफल ज्यादा होगा एच अपॉन फोर पाई के। यानी कि कभी भी आप एक साथ एक ही समय में इन सब का निर्धारण नहीं कर सकते हैं। बात समझ में आई या नहीं? जल्दी से बताओ, हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता सिद्धांत किसे कहते हैं? किसी भी सूक्ष्म कण का एक ही समय में स्थिति और संवेग का सही सही निर्धारण नहीं किया जा सकता। इसे ही कहते हैं हाइजेनबर्ग का अनिश्चितता सिद्धांत। क्लियर हो गई बात? तो टॉपिक समझ में आ गया होगा। अब हम कर लेते हैं कुछ क्वेश्चंस इससे रिलेटेड ताकि आपको बात समझ में आ जाए। तो आपके सामने पहले क्वेश्चन दिया है कि अगर कोई भी किरण अंतिम बोहर कक्ष में श्रृंखला के लिए P2 और N क्या है, अनंत है, P बराबर 2 N बराबर अनंत है, यानी कि आपके पास N1 की वैल्यू 2 है और N2 की वैल्यू क्या है बेटे, अनंत है, राइट। ये तो N1 हो गया और ये N2 हो गया, लिख दिया। तो बताओ कि किसका मान, तरंग दैर्ध्य का मान क्या होगा। तो वैल्यू लिख दी चार बटा आर. आर की वैल्यू आपको पता है राजा क्या होती है, 10967 रिडबर्ग कांस्टेंट की, राइट। अब ये कह रहे हैं कि अंतिम लाइन लाइमन श्रृंखला के लिए, ओहो दो दे दिए क्या, किसके लिए, बामर और लाइमन, N1 N2, ठीक, दोनों का कंपैरिजन करो, बामर के लिए लाइमन के लिए, एल ही तो है ये, तो बी अपॉन एल हो गया, ये हो गया बी अपॉन एल, आर से आर कट हो गया, आंसर आ गया 4। यस और नो, बात क्लियर हो गई होगी। ये क्या कहना चाह रहा है, ये कहना चाह रहा है कि आपके पास यदि एक स्पेक्ट्रम है जिसमें लाइमन, सबसे पहले बामर फिर लाइमन, तो कहा कि अगर लाइमन के लिए बामर के लिए ये क्या हो सकता है। देखो बामर के लिए लाइमन के लिए एक, फिर बामर के लिए दो, राइट। ये कह रहा है कि श्रेणियां अगर आप चाहें तो मैं यह दिखा देती हूँ ताकि बात क्लियर हो जाए। अब ये कह रहा है कि लाइमन एन वन के लिए एक और यानी कोई किरण यहां आ रही है और यहां आ रही है, राइट, ये सब अनंत से ही आ रही है, आ रही है। तो एन वन की वैल्यू कितनी हो गई एक, और एन टू की वैल्यू कितनी हो गई, यहां पर तो हो गई एन वन की वैल्यू एक और एन टू की वैल्यू अनंत तो दोनों के लिए, और यहां पर भी एन वन के लिए हो गई दो और एन टू के लिए हो गई अनंत, राइट। तो बताओ क्या करना है, दोनों का कंपैरिजन करके बताओ कि अपने पास दोनों की तरंग दैर्ध्य कितनी होगी, इनका अनुपात क्या रहेगा। तो कहा कि आपके पास लाइमन बामर का अनुपात निकालेंगे तो क्या रहेगा आपके पास, वन अपॉन क्या? एन वन का स्क्वायर माइनस एन अनंत आ गया, वहीं पर एक बट्टा दो का स्क्वायर और वन अनंत आ गया। अनंत का किसी में भी कोई भी कंपैरिजन लो, यहाँ पे लिख दिया। तो यहाँ पर क्या आया भाई बच्चों, यहाँ पर आया चार बटा आर और यहाँ पर आया एक बटा आर, ये तो जीरो हो गया, हाँ या ना। तो यहाँ पर बात क्लियर हो गई, आंसर आ गया चार। क्लियर क्वेश्चन आ, मैंने समझा दिया है एकदम अच्छे से, आपको क्लियर हो जाना चाहिए। चलते हैं आगे। बोहर मॉडल के अनुसार द्विआयनित लिथियम परमाणु जिसमें Z की वैल्यू तीन है, तो मूल अवस्था से एक इलेक्ट्रॉन को निकालने के लिए आवश्यक न्यूनतम ऊर्जा बताओ। बोहर के लिए भाई ऊर्जा का मान बोहर मॉडल के अनुसार क्या होता है, जल्दी कमेंट में बताओ फटाफट। बोहर के लिए ऊर्जा का मान बताया हुआ है मैंने, बोहर के लिए ऊर्जा का मान बताओ भाई, इनमें से कौन सा आंसर सही होगा, फॉर्मूला लगाकर मुझे बताओ। मैंने पीछे वाले वीडियो में ऊर्जा निकालने का बताया हुआ है सूत्र, तो जल्दी से जाकर देखना और वहां से इसकी वैल्यू अगली क्लास में मैं इसका आंसर बताऊंगी, राइट। जब तक इसका आंसर करेंगे डिस्क्रिप्शन में जाकर होमवर्क जरूर ले लेंगे और अच्छे से पढ़ाई करो ताकि बात क्लियर हो जाए। जितना मैंने पढ़ाया है उतना सब समझ में आया। क्वेश्चन फटाफट उतारो ताकि ये आंसर आप मुझे करके सेंड कर सकेंगे, इसका आंसर क्या होगा, निकालना है आंसर, ओके। ऐसे नहीं कॉपी पेस्ट मार दिया कहीं से, नो। बच्चों आप सब ठीक है ना? तो अगर है तो फटाफट कमेंट में लिख दो जल्दी से, और क्लास को ज्यादा से ज्यादा शेयर करो ताकि बेटा आपकी तरह सभी बच्चे पढ़ सके, राइट। फटाफट जल्दी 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 शेयर करो, फटाफट करो देखिए जल्दी, ताकि हम आगे बढ़ सके। बेटा कई बच्चे क्वेश्चंस पूछते हैं, कमेंट में लिखकर जाते हैं ना, तो ऐसा नहीं कि हम पढ़ते नहीं हैं, हम आपकी बातों को बिल्कुल अच्छे से सीरियसली उनको देखते हैं कि भाई हमारा बच्चा क्या चाहता है। आप लोग कह रहे हैं, कई बच्चे पूछ रहे हैं कि मैम सिलेबस कब तक हो जाएगा, आप ऑफलाइन, हम लोग ऑफलाइन नहीं पढ़ते हैं, हम ऑनलाइन ही पढ़ते हैं, आप ही के भरोसे हैं। तो मैं ये कहना चाहती हूँ आप सबको कि हमारे भरोसे ही रहना है और कहीं जाना भी नहीं है। जहां आपका सिलेबस पूरा कराने की पूरी जिम्मेदारी हमारी है, हम कराएंगे, आपका सिलेबस भी कराएंगे, टॉपिक भी एनसीईआरटी में जो कुछ भी दिए गए हैं, जितने भी हैं, वो सब भी हम कराएंगे। ओके, तो डोंट वरी अबाउट दिस कि हम लोग क्या हम लोग नहीं करें, हम लोगों का होगा कि नहीं। हम कह रहे हैं होगा ही, विश्वास रखो बस। बाकी जितना मैं नोट्स में करवा रही हूँ, आपको पढ़ा रही हूँ, वो सब जितने भी टॉपिक्स मैंने कराए हैं वो सब नोट्स में बनाओ, अच्छे से उनको पढ़ो। मैं कहूँ उससे बाहर आपको एक क्वेश्चन नहीं मिलेगा बेटे। ओके, तो ज्यादा टेंशन मत लो, क्या है क्या नहीं है। सिलेबस आपका दिसंबर तक कराने की पूरी कोशिश है, क्योंकि उसके बाद में आपके हम लोग थोड़े बहुत क्या है कि आपका रिवीजन वगैरह भी कराएंगे, तो आप टेंशन मत लो, आराम से पढ़ाई करो बस, ठीक है। ओके, तो अब जुड़ गए फटाफट सब। ओके ओके, आ जाओ आ जाओ आ जाओ आ जाओ जल्दी, और शेयर कर दीजिए बच्चों जल्दी से जल्दी, और लाइक कर दो भाई, क्लास को लाइक तो बनता ही है बिल्कुल। तो चलिए जी, चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। नहीं ऐस कैसे मैडम, आप तो नया टॉपिक शुरू करने लग गए। नहीं भाई, पहले पीछे का रिवीजन कराऊंगी, विद इन टू सेकंड में बोल सकती हूँ, है ना, क्योंकि अब तो आपकी भी रफ्तार हो चुकी है, मेरी तो है ही, चलो कोई नहीं, पर आपकी भी हो चुकी है मेरे साथ साथ। तो फटाफट जल्दी से मेरे साथ साथ सभी बच्चे कमेंट में लिखेंगे कि कौन कौन से टॉपिक हो चुके हैं। हमने कहा शुरुआत की थी परमाणु संरचना, राइट। परमाणु के बारे में डाल्टन ने बताया, उसके बाद में अलग अलग वैज्ञानिक आए, उन्होंने उनके उपकरणों के बारे में बताया, रिसर्च किया और उनके द्रव्यमान आवेश के बारे में बताया। साथ ही परमाणु मॉडल्स थॉम्सन, रदरफोर्ड, बोहर ने दिए, और बोहर के जो मॉडल्स थे उनमें जो कमियां थी, रदरफोर्ड की जो कमियां थी उनको बोहर ने दूर किया, और जो बोहर की कमियां थी उनको आगे अलग-अलग वैज्ञानिकों के द्वारा उनको सही किया गया और नए अभिग्रहित आपके सामने प्रस्तुत किए गए। जिसके दौरान हमने क्या किया था, बोहर कक्ष में बोहर ने जो त्रिज्या, किसी भी कक्ष जो इलेक्ट्रॉन किसी कक्ष में चक्कर लगा रहा है उसमें जो त्रिज्याएं बताई गई है उनके बारे में अपने फॉर्मूला निकाला, कुल ऊर्जा का फॉर्मूला निकाला, साथ ही हमने स्पेक्ट्रम के बारे में पढ़ा और जीनॉन और स्टॉक प्रभाव जो है उसके बारे में हमने डिस्कस कर लिया था, राइट। अब अपन आ चुके हैं अपने टॉपिक के या यूं कहूं चैप्टर के अंतिम पड़ाव पर, यानी आज अपना चैप्टर खत्म होने वाला है। तो खुश हो जाओ फटाफट फटाफट जल्दी से, और लाइक कर दो और शेयर कर दो भाई, जल्दी करो। और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट कर लो, ताकि आपको सारे नोटिफिकेशंस क्लास के एक साथ जब होगी क्लास उसी समय आपको अवेलेबल हो जाए, राइट। तो अपना हित है, आपका खुद का हित है बेटा, कभी-कभी स्वार्थी भी हो जाओ, ओके। तो जल्दी से जल्दी चीजों को शेयर करो, जल्दी जल्दी जल्दी, ओके। पर बातें नहीं करेंगे, ओके डन। चलिए जी शुरुआत करते हैं। आज अपन क्या पढ़ने वाले हैं जरा एक नजर उस पर डाल देते हैं। बच्चों आज हम पढ़ेंगे आज का सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक, या यूं कहूं जो एग्जाम की दृष्टि से वेरी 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 इंपॉर्टेंट है, वो है आपकी क्वांटम संख्याएं। क्वांटम संख्याएं क्या होती है उनके बारे में अपन यहाँ डिस्कस करेंगे, और इसमें जो क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं वो किस तरह के आते हैं वो भी आज अपन यहाँ प्रैक्टिस करेंगे। ओके डन। अब चलते हैं हम आगे, दूसरा टॉपिक पढ़ेंगे इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। क्लियर। और फिर लास्ट जो होगा वो होगा ऑफ वो सिद्धांत, जिसमें कई नियम दिए गए हैं। वो नियम कौन-कौन से हैं, उनके आधार पर हम इलेक्ट्रॉनों को कैसे व्यवस्थित करते हैं वो सब हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ओके जी, ओके डन। चलते हैं आगे, फटाफट कॉपी पेन को उठा लो और शुरू हो जाओ पढ़ने के लिए। कानों को खुला रखना है और माइंड को एकदम सेंटर में रखते हुए क्लास को पूरा एंड तक मेरे साथ जुड़े रहना है। क्लियर बच्चों? चलो जी शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक। पहला है क्वांटम संख्याएं। बच्चों क्वांटम संख्याएं क्या होती है, इसके ऊपर चर्चा करने से पहले मैं कुछ बातें आपको बताना चाहूंगी ताकि आप इन चीजों को अच्छे से समझ सकें। बेटा हमेशा ध्यान रखो कि कोई भी इलेक्ट्रॉन, ये तो आप सबने देखा है, इलेक्ट्रॉन जो होता है वो कक्ष में चक्कर लगाता है, और कक्ष भी कहाँ, नाभिक के चारों तरफ के कक्ष होते हैं, या इन्हें हम ऊर्जा स्तर भी कहते हैं, राइट। जैसे चंद्रयान थ्री लॉन्च किया गया था तो वो एक कक्ष से दूसरे कक्ष में जा रहा था, तो वो एक ऊर्जा का लेवल पार कर रहा है, राइट। और वो पार करते करते चंद्रमा के नजदीक आ चुका है। वैसे ही इलेक्ट्रॉन्स हैं जो नाभिक के चारों ओर कक्षों में चक्कर लगाते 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 क्या करते हैं, बिल्कुल अपनी एनर्जी को एक कक्ष से दूसरे के लिए स्टोर करते हैं। जब वो एक कक्ष से दूसरे कक्ष में जाते हैं तो वहां एनर्जी का उत्सर्जन या अवशोषण हो जाता है, राइट। अब कहा कि जब आप इलेक्ट्रॉन को किसी कक्ष में देख रहे हैं तो वो क्या है, तो कहा गया बेटा कक्ष और उसके बाद में या यूं कहूं कोश, और उसके बाद आता है उपकोश। ये ठीक वैसे ही है जैसे एक इलेवेंथ क्लास है, राइट। इलेवेंथ क्लास में इलेवेंथ आर्ट्स भी होता है, इलेवेंथ कॉमर्स भी होता है, इलेवेंथ साइंस भी होता है, होता है ना। तो वहां सेक्शन बन जाते हैं ए, बी और सी, लेकिन इलेवेंथ तो इलेवेंथ है, ग्यारहवीं कक्षा तो ग्यारहवीं है, लेकिन उसके अंदर कौन से कोश हैं, उपकोश हैं, तो वो कहलाते हैं आपके उसके ही अंदर पाए जाने वाले कक्ष, यानी कक्ष का पुनः वर्गीकरण वो उपकोश कहलाता है, राइट। वैसे ही हमारे यहाँ पर कक्ष जो होते हैं बेटा, आपने नाइन्थ में भी पढ़ा था, के, एल, एम और एन, इसके आगे सो ऑन। और जब आप के की बात करते हैं तो उसमें जो उपकोश आ जाते हैं, उन उपकोशों को इलेक्ट्रॉन जिस कक्ष में गति करता है उसी आधार पर बताया, और बताया एस, पी, डी और एफ। एस पी डी एफ कहाँ से आया, हम इनको एस पी डी एफ ही क्यों कहते हैं, ये सब हमारा जो अगला चैप्टर होगा तत्वों का वर्गीकरण, वहां मैं डिटेल में समझाऊंगी। लेकिन यहाँ पर ये चीज जरूरी थी जानना कि कक्ष और उपकोश क्या होते हैं या कोश और उपकोश क्या होते हैं, तो मैंने यहाँ पर आपको इस चीज को पहले ही क्लियर कर दिया है, राइट। अगर आप देखें तो के, एल, एम और एन की मैं बात करूं तो बेटा हमेशा के प्रथम कक्ष होता है, एल द्वितीय, एम तृतीय और एन चतुर्थ कोश होता है। बेटा के की वैल्यू अगर आप बात करें एन बराबर एक होता है तो के में एक ही उपकोश होगा एस। अगर एल में दो कक्षक है, दो, दो नंबर पर है एल, तो उसमें दो उपकोश होंगे एस और पी। अगर एम में अपन कहें तीन है तो तीन उपकोश होंगे एस, पी, डी, एफ। और एन की बात करूं बेटा चार, तो वहां उपकोश होंगे एस, पी, डी और एफ। बच्चों एस, पी हमेशा क्यों लिए जा रहे हैं? इसलिए क्योंकि इलेक्ट्रॉन नाभिक से ही डिस्टेंस तय करता है और अन्य अधिक ऊर्जा वाले कक्ष में जाता है। तो ऐसा तो नहीं है कि वो डायरेक्ट छलांग लगा के चतुर्थ कक्ष में चला जाएगा, ऐसा पॉसिबल नहीं होता है। अपन पहली कक्षा में पढ़ के ही तो बारहवीं में आए हैं, ऐसा तो नहीं है कि आप जैसे ही पैदा हुए और होते से ही बारहवीं कक्षा में एडमिशन ले लिया, पॉसिबल नहीं है ना। वैसे ही इलेक्ट्रॉन का डायरेक्ट उच्चतम कक्षाओं में जाना पॉसिबल नहीं है, वो निम्नतम ऊर्जा कक्षों को पार करते हुए उच्चतम ऊर्जा कक्षों में जाते हैं। तो कहा गया कि यहाँ पर यदि आप के की बात करें तो एक ही उपकोश होगा, दूसरा यदि आप दो एल की बात करें तो दो उपकोश होंगे, पी तो हो जाएगा नया लेकिन एस तो रहेगा, फिर एस पी डी और एस पी डी एफ।
यहां तक एक जनरल हिंट में देना चाहती थी ताकि क्वांटम संख्याएं प्रॉपरली समझ में आ जाए। बात समझ में आ गई तो कोई दिक्कत नहीं है, तो फटाफट लाइक कर दो और फटाफट इसको आप उतारेंगे। अब अपन देखते हैं कि अपने पास जो क्वांटम संख्या है वो क्या कहना चाहती है। क्वांटम संख्याएं वह संख्याएं हैं, या यूं कहूं ऐसी चार संख्याओं का समूह जो एक इलेक्ट्रॉन का पूर्ण परिचय देती है। क्या करती है राजा बच्चों? पूर्ण परिचय देती है। यदि आप किसी कक्ष की बात करें बेटा, इलेक्ट्रॉन की जगह किसकी बात करें बेटा, किसी कक्ष की या कक्षा की बात करें तो वहां पर तीन क्वांटम संख्याएं ही ली जाएगी। पहली कौन सी? मुख्य क्वांटम संख्या, दिग्वंशी क्वांटम संख्या, चक्रण क्वांटम संख्या, चुंबकीय क्वांटम संख्या। ऐसा क्यों मैडम? भाई तीन ही क्यों? अच्छा सुनो जरा ध्यान से। आपके पास एक कक्ष है, वो कक्ष कैसा है? पहला है, दूसरा है, तीसरा है। फर्स्ट, वो कक्ष किस प्रकार का है, उसका आकृति कैसी है, फिर वो कक्ष कैसे अभिविन्यासित है। कक्ष कभी चक्कर नहीं लगाते, कक्ष में उपस्थित इलेक्ट्रॉन चक्कर लगाते हैं, राइट। तो चक्रण क्वांटम संख्या में इलेक्ट्रॉन जब होगा तभी चौथी क्वांटम संख्या नेसेसरी होगी। अगर केवल कक्ष है और उसका व्यवहार जानना है तो तीन क्वांटम संख्याएं सफिशिएंट है। बात समझ में आ गई, टॉपिक क्लियर हो गया। तो अब परिभाषा की ओर बढ़ते हैं कि इसकी परिभाषा क्या होगी। तो आपको पता है कि क्वांटम संख्याएं क्या होती है बेटा? क्वांटम संख्याएं वह होती हैं या ऐसी चार संख्याओं का समूह है जो क्या करता है, एक इलेक्ट्रॉन का पूर्ण परिचय देता है। परिभाषा आपकी स्क्रीन पर है, तो एक नजर डालें। चलिए जी, चार क्वांटम संख्याओं का एक सेट है जो कक्षक की ऊर्जा, आकार और आकृति तथा अभिविन्यास को निर्दिष्ट करता है। एक कक्षक को निर्दिष्ट करने के लिए केवल तीन क्वांटम संख्याएं चाहिए, लेकिन इलेक्ट्रॉन का पूर्ण परिचय देने के लिए चारों क्वांटम संख्याएं चाहिए। बात समझ में आ गई? कोई डाउट नहीं तो फटाफट यस मैम लिख दें। ओके बच्चों, तो अपन चारों क्वांटम संख्याओं को डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो पहली संख्या है आपकी कौन सी? मुख्य क्वांटम संख्या, दूसरी दिग्वंशी क्वांटम संख्या, तीसरी कक्षीय चुंबकीय क्वांटम संख्या और चौथी है चक्रण क्वांटम संख्या। राइट, बात समझ में आ गई? तो फटाफट उतारेंगे, जल्दी से आगे बढ़ते हैं और टॉपिक पे आते हैं। अपना पहला क्वांटम नंबर्स में अपने पास और चारों क्वांटम संख्याएं हैं, जिनमें अपन कैसे देखते हैं वो मैंने बता दिया है, फिर भी एक बार डायग्राम से और समझ लेते हैं। मुख्य क्वांटम संख्या में एक इलेक्ट्रॉन है और वो इलेक्ट्रॉन बच्चों क्या कहना चाहता है कि वो कौन से कक्ष में है, यानी इलेक्ट्रॉन पहले कक्ष में है, दूसरे में है या तीसरे में है। तो हमेशा इसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं? एन से। सेकंड, दिग्वंशी क्वांटम संख्या, इसकी आकृति कैसी है? गोलाकार, डमलाकार, द्विडमलाकार या फिर जटिल आकृति है, तो वो देखेंगे। उसके बाद चुंबकीय, चुंबकीय क्वांटम संख्या ये कहती है, क्यों कहती है ऐसा? चुंबकीय क्वांटम संख्या चुंबक है, किस चीज की चुंबक को अट्रैक्ट करता है, तो वो उसको एक तरफ से शेप दे देता है, यानी वो किस तरह से अभिविन्यासित है, राइट। तो अभिविन्यास को बताने के लिए चक्रण सॉरी चुंबकीय क्वांटम संख्या, और जब इलेक्ट्रॉन किसी कक्ष के आकार को निर्धारित करके उसके अभिविन्यास को प्रदर्शित करके जब आगे बढ़ता है तो हम ये देखते हैं कि एक इलेक्ट्रॉन किसी कक्ष में कैसे चक्कर लगा रहा है, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी। डन, सभी बच्चों का क्लियर? तो फटाफट उतारेंगे। अब चलते हैं आगे। पहली क्वांटम संख्या कौन सी है बेटे? मुख्य क्वांटम संख्या। मुख्य क्वांटम संख्याएं वे संख्याएं होती है जो इलेक्ट्रॉन किस कक्षक में उपस्थित है उस कक्षक को हमें ज्ञात करा देती है या उसका ज्ञान करा देती है कि वो पहले कक्ष में है, दूसरे में है, तीसरे में है, कौन से में है। और जैसे ही वो कक्ष के बारे में पता चलता है तो हम उसे रिप्रेजेंट करते हैं एन से, और यहाँ एन की वैल्यू हो जाती है एक दो तीन चार कुछ भी। ओके डन, चलते हैं आगे। परिभाषा देखेंगे जरा। मुख्य क्वांटम संख्या इलेक्ट्रॉन की कक्ष और ऊर्जा स्तर को दर्शाती है। कोई बात नहीं, बात तो क्लियर है, ये समझ में आई हुई है। इसके द्वारा यह भी पता चल जाता है कि इलेक्ट्रॉन नाभिक से कितनी दूरी पर है। अगर वो पहली कक्षा में है तो नाभिक के बिल्कुल नजदीक है, अगर वो दूसरी कक्षा में है तो वो नाभिक से थोड़ा दूर है। जैसे आपके पास ये नाभिक है, ये प्रथम कक्षक, ये द्वितीय और ये तृतीय, तो n बराबर वन, n बराबर टू, n बराबर थ्री, राइट। बात समझ में आ गई तो फटाफट समझा दो जल्दी से। यस मैम। चलिए जी, तो इनका इलेक्ट्रॉन की पहली कक्षा को के से प्रदर्शित करते हैं, दूसरी को एल से, तीसरी को एम से, सो ऑन। क्लियर बेटा, बात समझ में आ गई होगी। चलते हैं आगे। इसके अंदर अपन देखते हैं कि कक्ष और एन का मान कैसे कोरिलेट करता है। तो आप देख रहे हैं कि अपने पास क्या है।
अपने पास है क्या? K का मान n के लिए एक, n का मान दो तो L, तीन तो M, चार तो N, पांच तो O और छह तो P। क्लियर? यस और नो? यानी यदि n का मान पता है तो हम ये बता सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन कौन से कक्ष में उपस्थित है। अगर हमें ये कह दिया जाए कि n बराबर n बराबर टू है तो बताइए इलेक्ट्रॉन कौन सी कक्ष में है, तो हम कहेंगे इलेक्ट्रॉन एल कक्षक में मौजूद है जो नाभिक से थोड़ी दूरी पर स्थित है। क्लियर प्यारे बच्चों? फटाफट समझेंगे। अगर समझ में आ गया तो यस मैम लिखेंगे। चलते हैं आगे। सेकंड, दिग्वंशी क्वांटम संख्या क्या होती है, जल्दी बताओ। यदि कक्ष मालूम चल गया तो कक्ष की आकृति भी मालूम चले, हाँ या ना? यस। तो दिग्वंशी क्वांटम संख्या क्या करती है? इसे हमेशा किससे रिप्रेजेंट करते हैं? एल से रिप्रेजेंट करते हैं, और एल से रिप्रेजेंट करके हम उसके आकार को पता कर लेते हैं कि इलेक्ट्रॉन जिस कक्ष में है उसकी आकृति कैसी है। बट ध्यान रहे, आकृति हमेशा उपकोषों की होती है, कोश की नहीं। कोश होते हैं क्या बेटा? के, एल, एम और एन, और इनके अंदर उपस्थित होते हैं उपकोश। तो उन उपकोशों की आकृति यदि अपने को पता चल जाए तो हम ये बता सकते हैं कि इलेक्ट्रॉन गोलाकार कक्ष में चक्कर लगा रहा है, डमलाकार कक्ष में चक्कर लगा रहा है या द्विडमलाकार कक्ष में चक्कर लगा रहा है। क्लियर? बात समझ में आ गई? तो फटाफट चलते हैं आगे। अब अपन इसकी परिभाषा को जरा देख लेते हैं। परिभाषा कह रही है दिग्वंशी क्वांटम संख्या उप ऊर्जा स्तर या उपकोश तथा इलेक्ट्रॉन के कोणीय संवेग को प्रदर्शित करता है। कोणीय संवेग जानते हैं ना, नाभिक इलेक्ट्रॉन के चारों तरफ इलेक्ट्रॉन जो है वो नाभिक के चारों तरफ चक्कर लगा रहा है इस तरह से, हाँ या ना? तो जब वो इलेक्ट्रॉन चक्कर लगा रहा है तो उसका कोई ना कोई त्रिज्या होगी, उसका कोई ना कोई वेग होगा और इस इलेक्ट्रॉन का कोई ना कोई द्रव्यमान भी होगा। और इन तीनों को मिलाकर ये कहा जाता है कि इलेक्ट्रॉन सदैव उन्हीं कक्षाओं में चक्कर लगाता है जिनकी ऊर्जा N H upon two pi के बराबर होती है। तो उन्होंने ऊर्जा बताई और ये कह रहे हैं कि कोणीय संवेग को प्रदर्शित करने के लिए इलेक्ट्रॉन कक्षक की आकृति को प्रदर्शित करता है, इसे एल से प्रदर्शित किया जाता है। इस क्वांटम संख्या द्वारा किसी कक्षा में उपस्थित उपकोशों की संख्या को प्रदर्शित किया जाता है। जैसे वन टू थ्री आदि या उपकोष क्या है बेटा? एस पी डी एफ द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। दिग्वंशी क्वांटम संख्या एन के किसी मान के लिए एल का मान जीरो से शुरू होकर एन माइनस एल तक जाता है। जीरो से शुरू होगा और एन माइनस वन तक जाएगा। क्लियर? बात समझ में आ गई है? ओके, परमाणु का आकार उतना अधिक, देखो एल का मान जितना अधिक होता है परमाणु का आकार उतना ही अधिक होता है। सही है? कैसे? एल का मान बढ़ा तो उससे पहले के एन का मान बढ़ गया, हाँ या ना? कैसे भाई? मैं यहाँ समझा देती हूँ, जरा ध्यान देना। अपने पास सपोज एल तक कक्षक है तो के तो पहले ही आ गया, तो हमें तो दो ही कक्ष दिखाई दे रहे हैं, लेकिन एक्चुअल में क्या है, इसका एक और इसके दो कक्षक। अगर एल का मान बढ़ रहा है तो एल का मान बढ़ रहा है यानी उपकोष बढ़ रहे हैं, एस पी डी और एफ, यस और नो, उपकोष बढ़ रहे हैं, उपकोष बढ़ रहे हैं तो पहले कोश बढ़ेंगे तभी तो उपकोष बढ़ेंगे, यस। तो जितना मान अधिक होता है आकार बढ़ता गया, जैसे ही बढ़ता गया तो नाभिक से दूरी भी अधिक होती गई और नाभिक से दूरी अधिक, नाभिकीय बल उतना ही कम होता है। यस और नो बताओ, नाभिकीय बल कम होता है कि नहीं होता है? होता है, क्योंकि डिस्टेंस बढ़ेगी तो अट्रैक्शन कम होगा, हम इलेक्ट्रॉन को खींच नहीं पाएंगे तो हम कहेंगे वहां नाभिकीय बल क्या हो जाता है बच्चों, वहां नाभिकीय बल कम हो जाता है। बात समझ में आ गई तो फटाफट यस मैम लिख दें। अब चलते हैं एक नजर इसकी सारणी पर कि किस तरह निकाला जाता है। मुख्य क्वांटम संख्या बेटा एन है, है ना एन? एन की वैल्यू आपके पास क्या क्या दी गई है? वन टू थ्री, ठीक ठीक है। अब एल का मान, एल का मान क्या होता है? एन माइनस वन। ओके, देखो जरा ध्यान देना, एन की वैल्यू एक तो उपकोष एक, एन की वैल्यू दो उपकोष दो, एन की वैल्यू तीन उपकोष तीन। हाँ या ना? कैसे मैडम? कोई बात नहीं, अभी चेक कर लेते हैं।
आपको पता होना चाहिए, नहीं पता है तो अभी देखो मैं बताती हूँ आपको, जरा ध्यान देना। N की वैल्यू एक, के एन की वैल्यू दो, कोश तो एल है पर इसके अंदर दो उपकोश आ जाएंगे, एस और पी, यस और नो। तो एन की वैल्यू दो तो उपकोश भी दो ही हुए ना, हाँ या ना? यहाँ बात समझ आई या नहीं, जल्दी बताओ, पर ध्यान देना। यहाँ बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि मैडम यहाँ ये कैसे आया, एन की वैल्यू दो तो उपकोश दो कैसे हुए ना, उपकोश दो। अगर उपकोश दो नहीं होते तो एल बराबर दो हो गए, तो एल बराबर दो का मतलब क्या, यानी एल एक कक्षक है जिसमें दो उपकोश है। क्लियर, बात समझ में आ गई। अब एन बराबर तीन, तो एन की वैल्यू तीन है, एक कक्ष है जिसके अंदर तीन उपकोश हैं, एस पी डी। अगर एन की वैल्यू चार होती, क्या होती, एन की वैल्यू चार होती तो यहां पर आता एक दो तीन और हम लिखते एस पी डी एफ। बोलो यस और नो, सॉरी जीरो जीरो जीरो। ओहो हो हो, ये क्या कर दी मैडम आपने, क्या कर रही है, समझ आया कि नहीं है? अच्छा चलो जी चलो, ओके ओके ओके, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ क्या लिख दिया, जीरो वन टू और थ्री, भूल गए ना, एल की वैल्यू जीरो से शुरू होती है, तो एस पी डी और एफ। बात समझ में आ गई। अब चलते हैं बेटा, तो एन माइनस वन, तो देखो वन माइनस वन, अब क्या कर लें भाई राजा बच्चों, पेन बार बार चेंज करना पड़ रहा है। एन माइनस एक माइनस एक, ये तो आज कह रहे हैं इतना लिखना पड़ रहा है ना मैडम, तो बोर्ड कह रहा है रुको बहुत दिन हो गए आपको। वन माइनस वन जीरो, फिर टू माइनस वन, ओके, एन की वैल्यू तो कितनी हुई, जीरो, यानी कि पहले तो वन माइनस वन करो, फिर टू माइनस वन करो, right, one minus one, two minus one, three minus one, okay okay, क्योंकि एन की वैल्यू एक दो और तीन यूं ही तो आई है, डायरेक्ट तो तीन आई नहीं ना। बात समझ में आ गई होगी, बात क्लियर हो गई, यस, सबको समझ आई, यस। चले आगे। अब देखो, अगर आपके पास क्या है, एस तो आकार गोलाकार, हमेशा एस का आकार गोल, पी का डंबलाकार, डी का द्विडंबलाकार, ये रहा द्विडंबलाकार। अब कहा कि इनमें इलेक्ट्रॉन की संख्या टू एन स्क्वायर के बराबर।
किसके बराबर भाई? टू एन स्क्वायर। तो कर लो जरा, दो गुणा एन की वैल्यू कितनी है? वन का स्क्वायर कितना हुआ? टू। दो गुणा दो का स्क्वायर, अच्छा अभी तो एक ही चल रहा है, जीरो है, हाँ है ना। एन की वैल्यू कितनी है? टू। दो दूनी चार, चार दूनी आठ, देखो दोनों को मिलाकर आठ है क्या? यस। आ जाओ, दो गुणा तीन का स्क्वायर कितना आया? एटीन। काउंट कर लो, दस और आठ कितना हुआ? अट्ठारह। बोलो बात समझ आई कि नहीं? जल्दी बता दो, जल्दी सभी बच्चे बता दो फटाफट, क्लियर हुआ या नहीं टॉपिक? दिग्वंशी क्वांटम संख्या समझ में? अरे इन सब के क्वेश्चन आते हैं, ये क्वेश्चन पूछेगा अभी, वहां बताना पड़ेगा। ठीक, चलो जी अब चलते हैं आगे। अगली क्वांटम संख्या चुंबकीय क्वांटम संख्या। चुंबकीय क्वांटम संख्या क्या होती है? आपने इलेक्ट्रॉन जिस कक्ष में चक्कर लगाता है वो, और कक्ष में भी कौन से उपकोष में चक्कर लगाता है वो पता चल गया, और एक उपकोष में अधिकतम इलेक्ट्रॉन कितने हो सकते हैं वो भी पता चल गया। ठीक है, ओके डन। अब क्या कह रहा है? अब ये कह रहा है कि अगर कक्ष की आकृति आपको पता चल गई है तो बताओ वो कक्ष कैसे अभिविन्यासित है। यानी आप यदि देखें, जरा ध्यान दो, अपने पास ऐसे एक्सिस है, अब ये एक्स, ये वाई और ये जेड। अब आप में से कोई ये तो मुझे नहीं कहेगा ना मैडम ये क्या है, इतनी गणित तो तुम सबने पढ़ी है। कभी भी ग्राफ बनाते हैं तो चार तीन एक्सिस होती है ना, एक्स, वाई और जेड। अब वो कौन से रूप में अभिविन्यासित है, ऐसे है, ऐसे है या फिर ऐसे है, किस तरह से अभिविन्यासित है, जरा ध्यान देना, जरा ध्यान देना। चलो मैं एक मैं अलग अलग कलर से बना दे रही हूं ताकि आपको कोई दिक्कत। इस रूप में विन्यासित है या फिर, ठीक है, बात समझ में आ गई। देखो ये कौन सी एक्सिस है, एक्स, ये तो नजर आ रहा है। ये कौन सी है, वाई, और ये कौन सी है, जेड। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं जी। चलो अब आओ, आपका कक्षक जिस तरह विन्यासित है उसमें दो चीजें दिख रही है कि इसके कक्ष में ऊपर तो प्लस, नीचे तो माइनस और बीच में तो जीरो। यानी आप जब भी चुंबकीय क्वांटम संख्या का मान लिखेंगे, जैसे हमने मुख्य क्वांटम संख्या में क्या किया, n बराबर वन लिखा तो l बराबर जीरो लिखा, पूर्णांक ही लिखा ना। लेकिन यहां पर क्या होगा, यहां कक्ष की अभिविन्यास को बताया जा रहा है, तो यहां पूर्णांक में अंक ना लिखकर यहां अंक कैसे आएंगे, प्लस जीरो माइनस, यानी अंक की जो गणना होगी वो माइनस एल से प्लस एल की तरफ जाएगी। बात समझ में आई या नहीं? यानी कोई भी कक्षक जिसकी आकृति डमलाकार है, द्विडमलाकार है, वो प्लस से होता हुआ कहाँ जाएगा, माइनस की ओर जाएगा। प्लस से होता हुआ माइनस की ओर जाएगा, तो वहां पर चुंबकीय क्वांटम संख्या की गणना की जाती है और वो किससे कोरिलेट होती है, एल से, दिग्वंशी क्वांटम संख्या से। अतः इसको एम एल से रिप्रेजेंट किया जाता है। बात समझ में आ गई, क्लियर हो गई बात? तो चलते हैं अब आगे। इसको फटाफट उतारो, जल्दी से उतारो ताकि बात क्लियर हो जाए। डन, ओके। चलो भाई परिभाषा की ओर एक नजर डाल देते हैं। कक्षीय चुंबकीय क्वांटम संख्या को एम एल से प्रदर्शित करते हैं। क्वांटम संख्या इलेक्ट्रॉन के अभिविन्यास को दर्शाता है, अर्थात इसके द्वारा हम ये जान सकते हैं कि कोई भी उपकोष कितने कक्षकों से मिलकर बना है। कक्षीय चुंबकीय क्वांटम संख्या कहलाता है, जिसका मान माइनस एल से प्लस एल तक होता है। एल का मान यदि दो है तो क्या होगा राजा बच्चों, जल्दी लिखकर बताओ। एल का मान यदि दो है तो वो एल कैसे जाएगा, minus L to plus L. तो आपके पास एल की वैल्यू कितनी है, टू, तो क्या लिखोगे, minus two minus one zero plus one plus two. Yes और नो, फटाफट लिखो, जल्दी फटाफट बताओ भाई। यस मैम। अब मुझे एक काम करके बताओ, यदि एल की वैल्यू तीन है तो मान बताओ एम एल का।
जो बच्चा मुझे लिखकर बता देगा इसका मतलब उसे ये बात समझ में आ गई है। फटाफट बच्चों, कई बच्चे बहुत जल्दी आंसर करते हैं, आपको देख के मुझ में तो और ही ज्यादा जोश आ जाता है कि मेरे बच्चे इतनी मेहनत कर रहे हैं मेरे साथ, तो मुझे उनसे भी ज्यादा मेहनत करनी है ताकि मेरे बच्चे, सब बच्चों में केमिस्ट्री में सौ में सौ अंक आएंगे और आएंगे ही, इसमें कोई दोहराई नहीं है। बस शर्त इतनी कि आप साथ साथ पढ़ते रहें। ओके, तो चलिए जल्दी, बात समझ में आई या नहीं? क्लियर हो गया? आंसर लिख दिया क्या? यस, ओके जी, ओके, वेरी गुड बच्चों, ऐसे ही पढ़ते रहो, भविष्य तो एकदम क्लियर है, क्रिस्टल क्लियर है। चलो जी चलो, इसका एक सारणी देख लें बेटा। उपकोष आ गए सीधा ही, ठीक है, यानी एन, ठीक, एन बराबर एक, दो, तीन और चार। कोई दिक्कत? नो। एल की वैल्यू एन माइनस वन तो जीरो, वन, टू और थ्री। यस और नो, जल्दी बता दो जल्दी। क्लियर है? हाँ जी हाँ, क्लियर है। अगर अपने पास एन की वैल्यू तीन है तो हम लिखते हैं जीरो, वन, टू। हाँ या ना? हाँ या ना? जल्दी बताओ, जल्दी जल्दी जल्दी। अब यहां पर एस, पी, डी और एफ लिख दिया क्या सबने? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी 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 जल्दी, सबने लिख लिया? यस। अब चलते हैं आगे, जरा देखें एम की वैल्यू मैंने बता दी है, माइनस एल से प्लस और जीरो तो जीरो एक ही होगी। अगर ध्यान देना, ध्यान देना, अगर एन की वैल्यू एक, एल की वैल्यू जीरो, तो जीरो को प्लस और माइनस में कभी भी व्यक्त नहीं किया जा सकता है। राइट? यस। एल की वैल्यू जीरो तो उपकोष हमेशा एक और एक उपकोष हमेशा एस होगा, आकृति गोलाकार होगी। क्लियर? बात समझ में आ गई। अगर एन बराबर दो तो एल की वैल्यू एक, एक तो इसका मतलब एस है, लेकिन एस तो जीरो पे होता है, एस के बाद में अगर एक है तो केवल एक ही लिखा गया है ना, दो नहीं लिखे गए ना, तो एक है तो एल की वैल्यू एक तो पी से रिप्रेजेंट किया जाएगा। और एन से एल की वैल्यू देखूं तो उपकोष दो, एस और पी, ध्यान दो।
अगर मैं एल की वैल्यू जीरो लिखती हूं तो डायरेक्ट एस, एल की वैल्यू एक लिखती हूं तो डायरेक्ट पी, दो तो डी। अगर मैं एन की वैल्यू से, एन की वैल्यू से उपकोष लिखती हूं, क्या लिखती हूं? उपकोष लिखती हूं, तो एन का मान एक तो एक उपकोष एस, एन का मान दो तो उपकोष दो, एस और पी, यस और नो। अगर तीन तो उपकोष तीन, एस पी डी, हाँ या ना। एल का मान नहीं बता रही हूं, उपकोष का मान बता रही हूं। क्लियर? बात समझ में आ गई होगी, सबको क्लियर हो गया होगा। डन। ये आया इनकी वैल्यू। अब उपकोष में कक्षक बताओ, तो बेटा ध्यान दो, अपने पास एल की वैल्यू दो गुणा जीरो प्लस वन कितना आया? एक। एस में एक ही कक्षक होता है। दो गुणा एक प्लस एक कितना आया? तीन। दो गुणा दो प्लस एक कितना आया? पांच। दो गुणा तीन प्लस एक कितना आया? सात। यानी कि कहने का तात्पर्य यह है कि एस, पी, डी और एफ की आप बात करते हैं तो एस में कक्षक एक, पी में कक्षक तीन, डी में कक्षक पांच और एफ में कक्षक सात होते। एक दो तीन चार पांच छह सात। क्लियर? यस और नो जल्दी बता दो बच्चों, बात समझ में आ गई। अब बताओ भाई बच्चों, अब इनमें इलेक्ट्रॉन की संख्या, तो इलेक्ट्रॉन की संख्या निकालने का सूत्र तो सबका सेम है, एन टू एन स्क्वायर। कितना आया भाई? अच्छा, इसने एक अलग है लिखी है, फोर एल प्लस टू या टू एन प्लस स्क्वायर देखें तो क्या होता है, जरा चेक कर लें एक बारी। टू एन स्क्वायर अगर आप करें तो अपने पास दो गुणा जीरो है तो जीरो इलेक्ट्रॉन तो नहीं हो सकता है ना। अच्छा एन एन है तो एक, एक बराबर दो इलेक्ट्रॉन, दो छह किसके लिए? अगर आपके पास कितना है, दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ इलेक्ट्रॉन चाहिए। अच्छा इंडिविजुअल बात कर रहा है, मैं बताती हूँ, सुनो ध्यान से।
अगर आपके पास टू एन स्क्वायर का फॉर्मूला यहाँ एग्जिस्ट नहीं करा रहा है ये, तो अपन देखते हैं कि यहाँ पर इसने एक फॉर्मूला दिया है, क्या भाई, फोर एल प्लस टू, ये इंडिविजुअल है और टू एन स्क्वायर जो है वो कोश के लिए है। के में कितने होंगे, के एल एम एन में कितने होंगे, इंडिविजुअल नहीं बताया, इंडिविजुअल ये बता रहा है। कैसे, four into zero plus two बराबर कितना आया, टू। एस में दो इलेक्ट्रॉन भरे जाते हैं अधिकतम, कितने इलेक्ट्रॉन, दो, इसमें छह, इसमें दस, इसमें चौदह। चेक कर लो, बात समझ में आ गई, फॉर्मूला लगा के मैंने दिखा दिया है। यहाँ तक तो क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ से क्वेश्चन नहीं आता, डायरेक्ट पूछता है वो मैं भी करवाऊंगी, बस इतना पता हो कि क्या कहना चाहता है। ठीक, चलूं आगे, इसका सार बताऊंगी आगे, धीरे धीरे चलो। अगली क्वांटम संख्या है चक्रण क्वांटम संख्या, इलेक्ट्रॉन कैसे चक्रण करता है, या तो प्लस में या फिर माइनस में। तो देखो परिभाषा कुछ इस प्रकार कह रही है कि अपने अक्ष पर चक्रण लगाते हैं, एस से प्रदर्शित करते हैं, इसे एस एम एस लिखते हैं। गुणों की व्याख्या करता है, किसी परमाणु में इलेक्ट्रॉन केवल नाभिक के चारों ओर ही चक्कर नहीं बल्कि अपनी अक्ष पे भी घूमता है। जब वो घूमता है तो निश्चित क्वांटम संख्याओं के लिए चक्रण क्वांटम संख्या का मान हमेशा दो होता है, प्लस एक बटा दो और माइनस एक बटा दो। क्लियर, बात समझ में आ गई। यानी एक इलेक्ट्रॉन जब चक्कर लगा रहा है तो वो या तो क्या घूम रहा है, क्लॉकवाइज, या फिर वो घूम रहा है एंटी क्लॉकवाइज। जब वो क्लॉकवाइज घूमता है तो उसे प्लस एक बटा दो लिखते हैं, जब वो एंटी क्लॉकवाइज लिखते हैं तो उसे माइनस एक बटा दो लिखा जाता है। ठीक, ओके। अब इन चारों का सार देखते हैं कैसे क्या है। अगर आपको n की वैल्यू दी गई है, जरा ध्यान से देखो, अब निकलेंगे आंसर्स। n की वैल्यू दी गई है एक दो तीन चार, तो अपने पास कक्ष K L M N, done. K, उसके बाद में दिग्वंशी क्वांटम संख्या के लिए क्या आएगा, n minus one zero, n minus one zero और n minus one one, two S one S. Yes और नो। यदि n की वैल्यू दो है तो वहां दो उपकोष होंगे s और p। n की वैल्यू तीन, s p d, n की वैल्यू चार, s p d f। ठीक, अब एक बात ध्यान देना सभी बच्चे, यहीं पर समझा रही हूं।
एल की वैल्यू जीरो डायरेक्ट लिखी गई है, एक, दो और तीन, सीधा तीन, सीधा दो, सीधा एक, सीधा जीरो। क्या करोगे उस दौरान? सीधा उपकोष लिखना, सारे उपकोष नहीं, जो पर्टिकुलर उपकोष का वैल्यू है वही लिखो। क्या एस, क्या पी, क्या डी, क्या एफ। यस और नो, हाँ या ना? जल्दी बताओ, जल्दी, हाँ या ना, जल्दी बता दो भाई। बात समझ में आ गई होगी। अब मैं इधर समझा देती हूँ इस बात को, ये तो क्लियर है। अब देखो बेटा, एक बात ध्यान से, अगर एल की वैल्यू जीरो है तो केवल क्या होगा, एस ही होगा। अगर एल की वैल्यू दो है तो पी, डी और एफ। ये तो यहां तक पहुंचने का रास्ता बताया है। क्लियर? अच्छा ये दिखेगा नहीं, वो हो हो, चलो जी चलो, अभी इरेज कर देते हैं, दूसरा कलर लेते हैं, वरना बच्चे कहेंगे मैडम क्या कर दिया। आ जाओ, एस की वैल्यू एक, जीरो एस, दो पी, तीन डी, चार एफ। ठीक, डायरेक्ट नहीं आ सकता इसलिए इसने खोल कर दिखाया है, लेकिन डायरेक्ट वैल्यू यही होती है। ओके, अब एल से एम की वैल्यू निकालो। अगर एल की वैल्यू जीरो तो एक जीरो ही आएगा। एल की वैल्यू क्या हो, वन, तो प्लस वन, अच्छा दो ही है तो पहले माइनस वन आएगा। एक तो ये इरेजर खा गए भाई साहब, ये लो, अच्छा दो है, ठीक, जीरो और वन, फिर जीरो में जीरो, अगर तीन है और पांच है, ठीक, जीरो। अब तो दिक्कत है ही नहीं, अब तो समझ में आ गया। एस की वैल्यू एक बटा दो सबके लिए सेम होगी, कोई दिक्कत नहीं। कुल इलेक्ट्रॉन की संख्या पता है, निकालना आता है, राइट। उपकोषों के लिए फॉर्मूला क्या होता है, फोर एल प्लस टू, और कोश में इलेक्ट्रॉन की संख्या के लिए कौन सा फॉर्मूला होता है, टू एन स्क्वायर, इलेक्ट्रॉन ज्ञात करने का। ठीक है जी, ठीक है, ओके जी, ओके, चले आगे, डन। चलते हैं अगले पड़ाव पर। क्वांटम संख्या को किससे रिप्रेजेंट किया जाता है, उनकी वैल्यू क्या क्या हो सकती है, और सिग्निफिकेंस यानी कि distance, shape, orientation of the orbital, orientation of the electron spin. Okay, उतार लो भाई जल्दी से, ये तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, तो पता है, मैंने पीछे बताया इसलिए मैं फटाफट कराई हूँ ये तो, ठीक है। ओके चलो आगे। अगर आपके पास एन है तो क्या एल निकल सकता है? यस।
एल है तो क्या एम निकल सकता है? यस। और एम है तो क्या एस निकल सकता है? यस। हाँ या ना? देखो अगर आपके पास एन है तो एन माइनस वन करके एल की वैल्यू आ गई और इसकी वैल्यू ट्वेल्व प्लस वन आ गई और यहाँ पर क्या आ गई? एस की वैल्यू। इसके लिए कोई फॉर्मूला नहीं, सीधा सीधा सा आंसर। बात समझ में आ गई? टू है तो जीरो वन, थ्री है तो और फोर है तो ठीक। यहाँ आ गए क्या, ए की वैल्यू होगी ना, ट्वेल्व प्लस वन से करोगे तो क्या आएगा? वन, और वन की वैल्यू क्या आएगी? कक्षक की वैल्यू जीरो ही तो आएगी। अगर टू आती तो क्या आता? अच्छा थ्री आती, थ्री तो हुई, क्या आया? दो दूनी, अगर आप एक के लिए लिखे टू इंटू वन प्लस क्या है भाई? तीन, एक तीन पाँच और सात, तीन तीन चार एक सात, तीन दो चार एक पाँच तीन। यस और नो? हाँ या ना? बात समझ में आ गई होगी सबको। चलते हैं आगे, ये तो कोई भी दिक्कत है ही नहीं, ये बातें सबको आनी चाहिए, सबको समझ आनी चाहिए ताकि बात क्लियर हो जाए। चले ओके डन, चलते हैं आगे। अगला ओके, पहला क्वेश्चन। चलो, एन का मान तीन है, कितना है? तो संभावित उपकोष क्या होंगे? किसकी बात पूछ रहा है? एन तीन दिए तो एल बताओ, एल का फॉर्मूला क्या होता है? एन बराबर तीन, तो संभावित उपकोष कितने होंगे? दो ही होंगे, हाँ या ना? जल्दी बताओ, एल की वैल्यू कितनी आएगी? दो ही आएगी। तो उपकोष संभावित क्या होंगे? एस और पी और डी, हाँ या ना? बताया गया है क्या मैंने? एल की वैल्यू कितनी आएगी? एल की वैल्यू आएगी क्या? दो। यस और नो, हाँ या ना? और एल का मान दो है तो एल का मान दो का मतलब क्या आया? एल का मान दो का मतलब आया जीरो, वन और टू, हाँ या ना? एस, पी और डी, जल्दी बताओ, यस और नो? यस, हाँ या ना?
यस, फटाफट देखो इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से देखो फटाफट आ जाओ भाई। एन की वैल्यू तीन, इसका मतलब एल का मान दो आया। दो के लिए जीरो वन टू, हाँ या ना? शुरुआत जीरो से ही होती है एल की, बताया था ना। यस, तो संभावित मान तीन, थ्री एस, थ्री पी और थ्री डी। आप चाहें तो डायरेक्ट भी लिख सकते हैं। एन की वैल्यू अगर तीन है तो एल की वैल्यू दो, और दो होती है तो डी, तो डी तक आने के लिए क्या क्या चलना पड़ेगा? एस, पी और डी। और आगे अंक कितना लिखा गया है? तीन, तो थ्री एस, थ्री पी और थ्री डी। ओके, यस और नो? चलें जल्दी। ओके बच्चों, चलते हैं आगे। दूसरा क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन भाई दिख नहीं रहा है मेरे बच्चों को, तो चलते हैं। सम, क्या है? फोर डी उपकोष में कितने कक्षक हैं? फोर डी, ठीक है, आ जाओ। फोर एन की वैल्यू फोर, एल की वैल्यू डी के लिए कितनी होती है? दो। यस और नो? जल्दी बताओ, यस और नो? तो उपकोष की संख्या निकालने का सूत्र होता है टू एल प्लस वन उपकोष के लिए, और उपकोष में इलेक्ट्रॉन के लिए होता है फोर एल प्लस टू। हाँ या ना? आ जाओ देख लेते हैं। अगर इसने क्या पूछा है, उपकोष में कितने कक्षक हैं? उपकोष में कक्षक, चलो भाई उपकोष में कक्षक लिखना है तो मैं वैसे ही लिख देती हूँ। डन। उपकोष में कक्षक, चलो आ जाओ। दो गुना दो प्लस वन, चार प्लस एक कितना? पांच। यस और नो? फोर गुना two plus two, eight plus two, D में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं अधिकतम? दस। हाँ या ना? तो क्या आया भाई? पांच। कितने कक्षक होंगे? उपकोष में कक्षक निकालने का सूत्र क्या होता है? Two S plus two L plus one. उपकोष में इलेक्ट्रॉन निकालने का सूत्र क्या होता है? Four L plus two. Yes और नो? कोश में इलेक्ट्रॉन निकालने का सूत्र क्या होता है? Two N square. Four उपकोष, कोश में संख्या किससे पता चलती है? एन से। ठीक, बात क्लियर हो गया? यस और नो? आ रहे हैं ना आंसर? यस। चलो अगला क्वेश्चन देखो फटाफट। अच्छा आंसर तो पता ही है।
डी उपकोष के लिए एम एल की वैल्यू बताओ। अच्छा, किसकी वैल्यू? एम एल, ठीक। सबसे पहले एल की निकालो, एल फिर निकलेगा एम एल, ठीक। और इसमें पहले आ जाओ भाई, एक चीज और लिख दें, आओ भाई राजा बच्चों, हाँ एन एल, ठीक, और फिर आता है एम एल। थोड़ा ध्यान से लिख लें ताकि बात क्लियर हो जाए। आओ जी आओ, ये हो गया एल। डी यहां पर एक दो तीन चार, ठीक। एल की वैल्यू जीरो एक दो तीन, एस पी डी एफ। यहां तक तो किसी को कोई डाउट नहीं है, नहीं है ना? जल्दी बताओ, यस मैम, ओके। तो अब एम एल की वैल्यू कितनी? अगर एल की वैल्यू जीरो, अगर एल की वैल्यू कितनी, एक, तो भी जीरो, ठीक, दो तो जीरो माइनस एक, तीन तो क्या लिखोगे, zero minus one zero plus one. Yes और नो? जल्दी बताओ, यस और नो, फटाफट बताओ, जल्दी बताओ, यस और नो बताओ। चले आगे। तो कहा कि यदि आपके पास एम एल की वैल्यू आपको निकालनी है तो आपके पास डी बराबर कितना आया, दो आया। तो दो आया तो अपन डायरेक्ट क्या लिख देंगे, इसको सीधा सीधा दो आया तो क्या लिख दोगे, एल की वैल्यू टू, क्योंकि आपने डी दिया हुआ है, तो एम की यदि आपको वैल्यू लिखनी है तो वो जाता है L minus two L plus. <coughs> सही है? तो कुछ भी नहीं, मैंने जो बताया उसको कंटिन्यू कर दो। Minus two minus one zero plus one plus two. Yes और नो? बात समझ में आ गई होगी सभी बच्चों को, क्लियर हो गया? यस और नो जल्दी बताओ भाई।
चलो जी, इसको इरेज करते हैं और देखते हैं इसका आंसर। ये रहा, आ गया आंसर। जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। क्लियर हुआ कि नहीं? सबको समझ आया कि नहीं? आ गया? ओके जी, ओके। चलो जी चलो, अब चलते दूसरे प्रश्न की ओर। क्वांटम संख्याएं किस कक्षक का प्रतिनिधित्व करती है? यदि कौन सा कक्षक है आप बताओ। n बराबर क्या लिखा? चार। इसका तो कोई नहीं, वो चार तो आगे लिखा जाएगा। L बराबर तीन, तीन किसके लिए होता है भाई? जीरो, एक, दो और तीन। S, P, D और F। सही है? हाँ या ना? फोर तो आगे लिखा जाएगा किसके? F के। तीन पर क्या है? L का मान तीन, तो कौन सा कक्षक? F कक्षक। और n की वैल्यू कितनी है? चार। तो कौन से कक्षक का प्रतिनिधित्व कर रहा है क्वांटम संख्या? फोर एफ का। यानी कि यहाँ पर फोर एफ कक्षक आएगा, जिससे पहले four S, four P, four D, the four F. Clear? अब आप सभी बच्चे मुझे कमेंट में लिखकर बताएंगे कि इसमें उपकोष कितने हैं और उसमें कक्षक कितने हैं और उनमें इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी है। It's a homework for you. Okay, जल्दी जल्दी बताएंगे, जल्दी जल्दी बताएंगे। चलते हैं जी आगे। अब अपना ये तो हो ही गया, फोर एफ कक्षक का प्रतिनिधित्व करते हैं। अब आते हैं बच्चों हम अपना अगला टॉपिक, क्वांटम संख्याएं समझ में आई, सबको क्लियर हो गई? कुछ नहीं है क्वांटम संख्या। क्वांटम संख्या को अगर मैं एक या यूं कहूं एक लाइन में समझाना चाहूं तो क्वांटम संख्या का मतलब होता है N L M L S, ठीक। एक दो तीन चार, जीरो वन टू थ्री, ठीक। इसका मान जीरो, इसका मान एक तो माइनस एक, जीरो प्लस एक, दो तो माइनस दो प्लस माइनस एक, जीरो प्लस एक प्लस दो, माइनस तीन माइनस दो माइनस एक, जीरो प्लस एक प्लस दो प्लस तीन, और एस तो सबके लिए हमेशा प्लस एक बटा दो और माइनस एक बटा दो ही होता है। ये है आपकी क्वांटम संख्याएं। ओके, बात समझ में आ गई? एस, पी, डी और एफ।
ध्यान में आई बात? एल का मान तीन आते ही कौन सा कक्षक हो जाएगा? एफ। कितना इजी है क्वांटम संख्याएं, हाँ या ना? चलो जी चलो, अब चलते हैं ऑल क्लियर। परमाणुओं कक्षकों का आकार। बेटा अपने पास कितने कक्षक हैं, उपकोष हैं? एस पी डी एफ, चार है, चारों की आकृति देखें। पहला है कौन सा? एस ऑर्बिटल, जिसके आकार हमेशा क्या होता है? राउंड शेप में होता है। वन एस इलेक्ट्रॉन की संभावना नाभिक के अधिकतम निकट पाई जाती है तथा नाभिक से दूरी बढ़ने के साथ घटती जाती है। इलेक्ट्रॉन का घनत्व एक पॉइंट है साई स्क्वायर, इसे क्या कहा जाता है? साई स्क्वायर का मान जितना ज्यादा इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना उतनी ही अधिक होती है, और ये जितनी कम इसकी वैल्यू इलेक्ट्रॉन के पाए जाने की संभावना उतनी ही कम होती है, राइट। तो इसका स्ट्रक्चर देखो जरा कैसा होता है, इस तरह का। इसमें कोई एक्सेस नहीं होती बेटा, कोई एक्सेस नहीं, क्योंकि यहाँ पर क्या है, ये गोल शेप में है, तो राउंड शेप में कभी भी इसकी स्ट्रक्चर क्लियर नहीं होती, कोई एक्सेस नहीं है, एक्स वाई जेड कहीं पर भी आप लिख सकते हैं। चलो आगे, डन, चलते हैं आगे। दूसरा पी ऑर्बिटल, जिसकी आकृति कैसी होती है? डंबलाकार। कैसी होती है भाई? डंबलाकार होती है। पी की आकृति कैसी होती है? पी ऑर्बिटल की आकृति क्या होती है? इसमें एल बराबर वन, एम एल में तीन संभावित मान होंगे, वो तो बता ही दिए मैंने, पी एक्स, पी वाई और पी जेड। ठीक है, अभिविन्यास तीन होगा, एक्स, वाई और जेड, जिसे हम निम्न प्रकार से प्रदर्शित कर सकते हैं। अगर आपको ये पता नहीं चल रहा है तो मैं थोड़ा सा करके दिखा देती हूँ। बेटा देखो, एक, दो, ध्यान देना, इधर बेटा एक्स है, इधर वाई है, चलो यही बना देती हूँ, और इधर बेटा क्या है, जेड है। ठीक, चलो पहला अक्ष X axis, Y axis, Z axis. ठीक है, तीनों कक्षक दिख रहे हैं, P X, P Y, P Z. देखो जरा, प्लस माइनस दो पालियां दिख रही है, दिख रही है, देखो, हाँ या ना, हाँ या ना, ये यूं है, पी एक्स, P Y P Z. Yes और नो? बात समझ में आ गई होगी। जो ऊपर वो प्लस में, जो नीचे वो माइनस में, हमेशा हमेशा। ओके, पी वाई इन्होंने इस तरफ लिखा है ना, पी वाई, तो यहाँ देखो ये पी वाई आपको यहाँ मैंने बनाया है, ऊपर प्लस में, इधर माइनस में, plus minus plus minus. Yes और नो जल्दी बताओ फटाफट। ओके जी ओके, चलते हैं आगे। चलिए जी चलिए, अब चलते हैं इस ओर। अच्छा जी चले, ओके डन। अब आओ जी आगे। डी ऑर्बिटल, डी ऑर्बिटल कितने प्रकार होते हैं? पांच। कौन कौन से होते हैं अभी देखते हैं, ठीक है। पहले परिभाषा, डी उपकोश में ऑर्बिटल में एल की वैल्यू टू, तो ये हो गया एम एल की वैल्यू, कोई दिक्कत नहीं है। D X D Y, D X Y, D Y Z, D Z X, D X square minus Y square, D Z square. Actually ये माइनस नहीं होता, डैश होता है। ओके, इसका एक गणितीय रूप में इसका मान निकाला गया था, इसलिए इसका रिप्रेजेंटेशन ऐसा। ओके, चलते हैं आगे। स्ट्रक्चर देख सकते हैं आप कैसी है। अब मैं आपको यहाँ पर एक एक दिखा रही हूं बनाकर। पहला डी एक्स वाई, आ जाओ सब बच्चे आ जाओ, एक्स और Y, D X Y, D Y Z, D Z X, तीन और दो अलग। बेटा ये तो होंगे अक्ष में और ये होंगे राजा अक्ष पर, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, नहीं। आ जाओ अक्ष पर, सही है। जल्दी बताओ यस और नो, बात समझ आई है नहीं, क्लियर हो गई? ठीक है। पहला देख सकते हो आप डी एक्स वाई, ये रहा डी एक्स वाई, ठीक है, उतार लिया। आओ दूसरा, दूसरा क्या है? डी एक्स वाई के बाद में वाई जेड, एक्स तो यही था, ये वाई है और ये जेड, एक्स पे ये रहा, वाई पे ये रहा। यस और नो? यस और नो? से यस मैम, जल्दी जल्दी जल्दी, बात समझ में आ गई? फटाफट बोलो। अगला अगला क्या है? जेड एक्स, जेड पे ये रहा X Y, Y Z, Z X, Z और ये रहा एक्स। हाँ या ना? बात समझ में आ गई होगी सबको? क्लियर? क्लियर। अब चलते हैं आगे। अब कौन सा पॉइंट, जरा ध्यान देना। अब जो बनाने जा रहे हैं वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि वो अक्ष में है। देखो बेटा, D X square Y square D Z square अक्ष में है, एक्स और वाई, वाई स्क्वायर, ठीक, ये जेड स्क्वायर। कैसे? एक्स के ऊपर एक्स, ठीक, और वाई के ऊपर Y, X square, X square Y square, ठीक। अब जेड, एक्स और वाई दोनों नहीं है, हमने इस एक्सिस को जेड माना, क्या माना? जेड। लिख दिया, जेड पे राउंड बना दिया, बना दिया। वापस जेड के ऊपर जेड तो दिखेगा ही नहीं, तो क्या दिखा दिया? क्लियर? बात समझ में आ गई। तो ये हुआ एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और Z square. Clear? Doubt clear हुआ? अक्ष एक्सिस बनाना आ गया, डन। जल्दी से उतारेंगे फटाफट। क्वेश्चन पूछते हैं, अक्ष में कौन से होते हैं, अक्ष पर कौन से होते हैं? D X Y, D Y Z, D Z X, अक्ष पर D X square Y square D Z square अक्ष में विन्यासित होते हैं। चलो आगे, अगला इलेक्ट्रॉनिक विन्यास। इसको सबसे पहले ऑफबो नामक वैज्ञानिक ने बताया कि इलेक्ट्रॉनों को जिन कक्षकों में भरा जाता है, जिस क्रम में भरा जाता है, वही उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। विभिन्न कक्षाओं में इलेक्ट्रॉनों के वितरण को इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहते हैं, जिसे निम्न नियमों का पालन करना पड़ता है। ऑफबो सिद्धांत, पाउली अपवर्जन का सिद्धांत, हुंड की बहुलकता का नियम। एक और नियम है बेटा, एन प्लस एल का नियम।
इन सब का पालन करते हुए ही हमें इलेक्ट्रॉनिक विन्यास भरना पड़ता है। ठीक है, चलो जी चलो। पहला पहला क्या है? ऑफबो सिद्धांत। फटाफट जल्दी से देखेंगे कि ऑफबो सिद्धांत क्या होता है। ऑफबो ने इलेक्ट्रॉन को भरने के क्रम में ही दिया था कि जिनकी ऊर्जाएं कम उनको पहले भरो, जिनकी ऊर्जाएं बाद में ज्यादा होती है उन्हें बाद में भरना चाहिए, राइट। तो इसी पे उन्होंने कुछ तथ्य दिए, वो देखते हैं कि सबसे कम ऊर्जा वाले कक्षक उच्च ऊर्जा कक्षक से पहले भरे जाते हैं, राइट। देखो जी देखो, ये क्रम तो आपने टेंथ में भी देखा है, इलेवेंथ के बच्चों देखा है कि नहीं? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ, जल्दी। देखा है कि नहीं? फटाफट बता दो जल्दी से। देखा है? हाँ, अगर देखा है तो फिर जरा ध्यान देंगे क्या देखा है। आओ, one S, two S, two P, three S, three P, four S, इस तरह से चलता रहता है, हाँ या ना? क्लियर? इलेक्ट्रॉन सबसे पहले वन एस में, फिर टू एस में, फिर टू पी में, फिर थ्री एस में। ठीक है, इस बात से तो समझ में आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। और इसका क्रम कुछ इस प्रकार होता है, one S, two S, two P, three S, इस तरह से लिखे जाते हैं सेवन पी तक। यहां तक तो कोई दिक्कत नहीं है किसी को भी, है क्या? होनी भी नहीं चाहिए। इलेक्ट्रॉनिक विन्यास तो सबको ही आता है, लिखना आता ही है। एस में अधिकतम दो इलेक्ट्रॉन, पी में छह, डी में दस और एफ में फोर्टीन होते हैं। कोई दिक्कत ना जी ना। अब चलते हैं पहला नियम, जब इलेक्ट्रॉन भरना ही है तो किस कक्षक में और किस प्रकार, वो बताइए आप। तो, तो सबसे पहले नियम आया था एन प्लस एल का नियम। इसने क्या कहा? इस नियम के अनुसार इलेक्ट्रॉन सबसे पहले उस कक्ष में भरा जाएगा जिसमें एन प्लस एल की वैल्यू कम हो, राइट। ध्यान देना, ध्यान से। जैसे अपने पास one S, two S, three S, four S, रुको रुको रुको, इसको ऐसे नहीं, यूं समझते हैं। अपने पास कक्षक है एन बराबर वन टू थ्री फोर, ठीक है, ठीक बात है, कोई दिक्कत नहीं है। वन एस होता है, टू एस भी होता है, टू पी भी होता है, ठीक। सिंपली थ्री एस होता है, थ्री पी होता है, थ्री डी भी होता है, फोर एस भी होता है, फोर पी भी होता है, फोर डी भी होता है और फोर एफ भी होता है। कोई बात नहीं।
अब कहा कि आपके पास वन एस है और टू एस टू पी है, ये तो दोनों एक ही स्थान पर है, दोनों एक ही स्थान पर है ना, एक ही जगह टू पर ही है, तो कौन से में पहले भरा जाएगा? इलेक्ट्रॉन दोनों में से किसमें पहले भरा जाएगा? तो कहा कि एस में भरा जाएगा कि एस की ऊर्जा कम होती है। ठीक बात, कैसे पता चला कम होती है? तो कहा कि आप यदि ये देखें कि n plus L को, तो n की वैल्यू दो, s के लिए जीरो, दो p के लिए एक, यहाँ आया दो, यहाँ आया तीन। N plus L की वैल्यू कितनी है? दो, जिसकी वैल्यू n plus L के लिए कम होती है उसकी ऊर्जा भी कम होती है। हाँ या ना? बात समझ में आ गई होगी, क्लियर? तो ये था आपका n plus L का नियम। ऐसे ही बच्चों जब आप इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखते हैं, जैसे one S two, two S two, two P six, three S two, three P six, फिर आता है थ्री डी फोर एस आता है ना। और हमने ये देखा है कि डी से पहले फोर एस में इलेक्ट्रॉन भर देते हैं। क्यों भाई? क्योंकि अगर इनमें n plus L का रूल लगाऊं तो यहां चेक करो जरा, तीन प्लस डी के लिए एल की वैल्यू कितनी होती है? दो। यहां आ जाओ, फोर प्लस जीरो, यहां कितने हैं? तीन दूनी तीन और दो पांच, और यहाँ कितने हैं? चार। इसीलिए इलेक्ट्रॉन थ्री डी से पहले किसमें भरे जाते हैं? फोर एस में भरे जाते हैं। बात समझ आई? टॉपिक क्लियर हुआ? हाँ जी हाँ, फटाफट उतारेंगे, चलते हैं आगे। दूसरा नियम पाउली अपवर्जन का नियम। इसने कहा कि इलेक्ट्रॉन जब कक्षकों में भरे जाते हैं तो पहले जब इलेक्ट्रॉन आप भर रहे हैं तो एक एक अयुग्मित इलेक्ट्रॉन भरो, उनका युग्मन संभव नहीं है। ठीक है, विपरीत चक्रण वाले एक ही जगह आएंगे। किन्हीं भी दो इलेक्ट्रॉनों का मान जब चारों क्वांटम संख्या को समान नहीं है तो उनके लिए इलेक्ट्रॉन जिनका चक्रण क्या हो, विपरीत हो, वही उस एक कक्ष में भरे जाएंगे। कैसे? आपके पास एक कक्षक है जिसके अंदर यूं दो इलेक्ट्रॉन भरते हैं, हम कभी भी ऐसे इलेक्ट्रॉन नहीं भरेंगे। विपरीत चक्रण वाले दो ही इलेक्ट्रॉन एक कक्ष में भरे जाएंगे, एक से दो से ज्यादा इलेक्ट्रॉन किसी भी कक्ष में नहीं रहेंगे। एक कक्ष में दो ही होंगे, तीन कक्ष में छह, पांच में दस, सात में चौदह टोटल इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं।
क्लियर? बात समझ में आ गई। चलते हैं अगला नियम। अगला है हुंड का बहुलकता का नियम कि इलेक्ट्रॉन जब आप भर रहे हैं, एक आपके पास सपोज तीन कक्षक हैं और आपके पास पांच इलेक्ट्रॉन हैं, तो कैसे भरना है? एक, दो, तीन, चार और पांच। गलत। कैसे भरना है? एक, दो, तीन, चार और पांच। अब आप सोचें इसमें इसमें क्या फर्क है? ठीक, कोई बात नहीं। तीन इलेक्ट्रॉन है, कितने हैं? तीन। एक, दो, तीन, एक, दो, तीन। कौन सा सही बताओ जल्दी, ए या बी? ए। ऐसे कभी भी बना नहीं। पहले सभी कक्षकों में अयुग्मित होंगे, उसके बाद ही वो युग्मित होना शुरू होते हैं। राइट, बात समझ में आ गई होगी। तो चलते हैं अब इसका नियम का अपने को पता चल ही गया है, तो वो हो गया कि इलेक्ट्रॉन एक उपकोष की कक्षा में बीच की तरह से वितरित किए जाते हैं। अयुग्मित इलेक्ट्रॉनों को अधिकतम संख्याओं तक रखना होता है, उसके बाद में ही वो युग्मित होते हैं। राइट, क्लियर। अब है ये इस क्रम से अपन क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन को भरते हैं। One S, two S, two P. Clear जी बच्चा, हाँ या ना? जल्दी। तो अपना टॉपिक खत्म हो चुका है। क्वांटम संख्या से क्वेश्चन कंफर्म आएगा। दो नंबर का क्वेश्चन आता है, पाउली अपवर्जन का नियम, हुंड की बहुलकता का नियम पूछ ही लेता है, एन प्लस एल का नियम या इलेक्ट्रॉनों का वितरण कैसे होता है पूछ लिया जाता है। तो ध्यान से अच्छे से मन लगाकर जितना मैंने पढ़ाया है सब पढ़ना है, नोट्स बनाने हैं। सेकंड चैप्टर अपना खत्म हो चुका है तो अच्छे से नोट्स बनाओ और पीडीएफ जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अच्छे से नोट्स बनाओ जल्दी जल्दी। ओके, अब जो भी चीज का डाउट है कमेंट में लिख देना ताकि बात क्लियर हो जाए। मैं नेक्स्ट क्लास में आपके डाउट क्लियर करके ही आगे टॉपिक पढ़ाऊंगी। ओके, तो मैं नेक्स्ट क्लास में नए चैप्टर के साथ आऊंगी। तब तक पढ़ते रहो, खुश रहो, मस्त रहो। Thank you.